हाँ जी, गुड इवनिंग। तो आज पहला दिन है MARATHON का। टारगेट वही होगा जो मैंने 1.5 डेज का स्ट्रेटजी आपको बताया है। अ, सर सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्या है? सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि टारगेट बेसिस पे चलेंगे। और टारगेट आज का क्या रहेगा? आज का टारगेट रहेगा हमारा, अ, पहला Portfolio Management ख़त्म करना है। दूसरा, आज मैक्सिमम कितना पढ़ सकते हो? 4 घंटे से ज़्यादा तो पढ़ेंगे नहीं हम। Portfolio Management ख़त्म करेंगे, MUTUAL FUND ख़त्म करेंगे, अगर टाइम मिला तो सिक्योरिटी एनालिसिस ख़त्म कर देंगे। मतलब 3 टॉपिक का टारगेट है। क्योंकि आप थके हुए हो तो ठीक है यार, 3 टॉपिक है, इजी है। इसके अलावा हम बहुत ज़्यादा ऐसा डिस्कशन नहीं करेंगे जिसमें यार जो हमको आता है उस पर रिवीजन की ज़रूरत नहीं है। खैर मेरे साथ साथ चलिए स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग। आज का टारगेट Portfolio Management और सिक्योरिटी एनालिसिस। तो पहला चैप्टर Portfolio Management। याद रखना कि इस चैप्टर से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आने के भी चांसेस है बहुत ज़्यादा है। 8 से 16 नंबर है, टारगेट है यार 2 से 2.5 घंटे में ख़त्म हो जाना चाहिए Portfolio Management। एक बार कोशिश करते हैं, कोशिश करने का तो टाइम ही नहीं क्योंकि एग्जाम है, पर हो जाएगा, 100% हो जाएगा। 2 घंटे सफिशियंट है Portfolio Management का। ओके सर, Portfolio Management ये मेरे ख्याल से आपके पास कॉपी होगी या नोट्स होगा, उससे कर लीजिए। एक तो यार पार्ट 1 Modern Portfolio Theory, और इसके अलावा Capital Asset Pricing, और इसके अलावा एपीटी में देखा जाए तो 3 ही क्वेश्चन है और तीनों क्वेश्चन करना पड़ेगा, तीनों क्वेश्चन देखना पड़ेगा भाई, 3 ही क्वेश्चन है, तीनों क्वेश्चन देखना पड़ेगा। पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग में 2 क्वेश्चन है, वो दोनों ही क्वेश्चन देखना पड़ेगा। एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस या एफिशिएंट मार्केट थियरी मैंने यहाँ नहीं करवाया हूँ, सिक्योरिटी एनालिसिस में है, पर टारगेट ये है कि सिक्योरिटी एनालिसिस भी यहीं खत्म हो जाएगा, हाँ आज ही खत्म हो जाएगा। शार्प ऑप्टिमाइजेशन मॉडल देखना है देखो, नहीं देखना है मत देखो, एक क्वेश्चन है पर मैं तो देखूँगा, मैं मान के चल रहा हूं कि मेरा एग्जाम है उस हिसाब से मैं रिवीजन करूंगा। तो स्टार्ट करते हैं Portfolio Management में पहला MPT। याद रखना कि मैं समझाने नहीं आया हूं, मैं रिवीजन करवाने आया हूं, और वो भी बहुत ही स्पीड से। ओके, उम्मीद करता हूं ये चार्ट आपके पास है। Modern Portfolio Theory जिसने ना लिखा है उसका नाम है मार्कोविट्स। मार्कोविट्स क्या कहता था, टारगेट क्या था, पहले मार्कोविट्स की बात कर लें। सर मार्कोविट्स ये कहता था, हम्म, जल्दी से, कि यार हमें ऐसा पोर्टफोलियो बनाना है जिससे रिस्क कम हो। रिटर्न तो ठीक है, जो कमा रहे कमा रहा है, या रिटर्न में बहुत ज्यादा चेंज ना हो। एक स्टॉक में पैसा लगाने की अपेक्षा यार हमें तो <clears throat> ज्यादा स्टॉक में पैसा लगाना पड़ेगा, पैसा लगाना चाहिए। <clears throat> और टारगेट ये है कि हमें एक स्टॉक में दो स्टॉक में पैसा लगाना है, तो ऐसा स्टॉक्स, ऐसे स्टॉक्स देखना है जिसमें कोरिलेशन क्या होना चाहिए, नेगेटिव। टारगेट वही है, नेगेटिव कोरिलेशन ढूंढना। तो यार हमें टारगेट क्या टारगेट है, दो ऐसे स्टॉक ढूंढना जिसमें कोरिलेशन नेगेटिव है और उसमें इस तरह से वेट किया जाए कि हमारा पोर्टफोलियो का, अ, डेविएशन, पोर्टफोलियो का रिस्क कम हो जाए, ठीक है। पर मैंने कहा इससे पहले हमें रिस्क समझना पड़ेगा ना यार, उसके लिए हमें बात किसकी हो रही थी, सिंगल स्टॉक। और सिंगल स्टॉक में सबसे पहले हमें एक्सपेक्टेड रिटर्न और स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना सीखना। टारगेट ये रहेगा कि पहले मैं सारी चीजें, अ, चार्ट से डिस्कस कर लूं और फिर हम क्वेश्चन या लगेगा तो एग्जांपल, एक आध एग्जांपल है वो करवाने की कोशिश करेंगे। अच्छा, तो यार पहले हम बात किसकी करें, सिंगल स्टॉक। अब सिंगल स्टॉक का एक्सपेक्टेड रिटर्न और स्टैंडर्ड डेविएशन का स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना आपको अच्छे से आता है, पर डिपेंड करता है कि आपको पास्ट डेटा दे रखा है जिसको आप बोलते हैं एक्सपोस्ट डेटा, या फिर प्रोबेबिलिटी दे रखा है, ठीक है। ओके सर, अगर पास्ट डेटा दे रखा है तो भाई एक्सपेक्टेड रिटर्न कुछ नहीं है, डिवाइडेड बाय एन कर देंगे और स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना आपको आता है। हालांकि मैं और कहाँ के सर ये फॉर्मूला हमें याद रखना है कि ये फॉर्मूले की जरूरत है नहीं। ऐसे ही है सर, अगर प्रोबेबिलिटी दिया तो भैया कुछ नहीं करना है सर, प्रोबेबिलिटी अगर दिया है तो जो रिटर्न दिया होगा प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करेंगे, टोटल करेंगे, दैट्स इट। और स्टैंडर्ड डेविएशन में भी डिवाइडेड बाय टू पी कर देंगे, मैं आपको समझा दूंगा। सर कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन कहाँ काम आएगा, सीवी। सीवी कहाँ काम आएगा सर ये बताओ। अ, वैसे तो हमें कौन से स्टॉक खरीदना चाहिए डिपेंड करता है कि आपको रिटर्न ज़्यादा चाहिए। मान लो ए और बी स्टॉक, दो स्टॉक हैं और हमें ऐसा लग रहा है कि यार हमें ज़्यादा रिटर्न चाहिए, तो भाई ए और बी में से जिसमें रिटर्न ज़्यादा है वो खरीद लेंगे। और अगर रिस्क के हिसाब से बात करूं तो जिसमें स्टैंडर्ड डेविएशन कम है ए और बी में वो खरीद लेंगे, दैट्स इट। पर अभी कभी-कभी क्वेश्चन बोलता है यार नहीं नहीं आप दोनों को कंसीडर करके बताइए, तो फिर हमें क्या देखना पड़ेगा, मान लो ए का एक्सपेक्टेड रिटर्न ज्यादा है पर बी का स्टैंडर्ड डेविएशन कम है, तो यार रिटर्न के हिसाब से ए और रिस्क के हिसाब से बी, तो फिर लगेगा हमें सीवी, फिर लगेगा। क्वेश्चन के साथ मैं समझाऊंगा। सीवी क्या बोलता, ऊपर लिखा है मैंने रिस्क और नीचे लिखा है रिटर्न, तो रिटर्न के पीछे रिस्क कितना और रिस्क जिसमें कम होगा वो हम खरीदेंगे। ये सीवी का फॉर्मूला बाद में देखिए। तो इस तरह से हम एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालेंगे, इस तरह से हम स्टैंडर्ड डेविएशन निकालेंगे, इस तरह से फिर सीवी निकालेंगे। एक बार सबका निकल गया, उसके बाद हमें क्या करना, अब हमें दो स्टॉक के बीच में क्या देखना पड़ेगा, कोरिलेशन।
दो स्टॉक खरीदना है यार, तो चलो कोई भी दो स्टॉक देखते हैं और उसका कोरिलेशन देखते हैं, और कोरिलेशन देखेंगे तो कोरिलेशन निकालना सीखना पड़ेगा और उसके लिए कोवेरियंस निकालना सीखना पड़ेगा। और कोवेरियंस का फॉर्मूला वही है कि पास्ट डेटा दिया है कि प्रोबेबिलिटी दिया है। एक्स का एक्स के साथ डेविएशन, जॉइंट डेविएशन करेंगे, उसका टोटल करेंगे, या तो डिवाइडेड बाय एन करेंगे या तो प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करेंगे। ये मैं क्वेश्चन के साथ में आपको बता दूँगा। और एक बार अगर कोवेरियंस निकल गया तो फिर हम कोरिलेशन निकालेंगे। This is most important, most important. और सर कोरिलेशन कैसे निकालेंगे? कोवेरियंस ऊपर आएगा डिवाइडेड बाय दोनों का standard deviation, standard deviation of X into standard deviation of Y. Sir logic, logic नहीं समझना है, आगे चलें, ठीक है, बाकी क्वेश्चन के साथ मैं समझाने वाला हूं। ओके सर, फाइनली हमने कोरिलेशन निकाल लिया, पूरा मार्कोविट्स को मैं यहाँ खत्म कर रहा हूँ। मान लो हमने कोरिलेशन निकाल लिया, आगे क्या होगा? अब यार कोरिलेशन का कॉन्सेप्ट क्या है? हम ढूंढेंगे कि दो स्टॉक के बीच में कोरिलेशन परफेक्ट पॉजिटिव है या परफेक्ट नेगेटिव। परफेक्ट पॉजिटिव मतलब प्लस वन, परफेक्ट नेगेटिव मतलब माइनस वन, या फिर ना तो परफेक्ट पॉजिटिव है ना तो परफेक्ट नेगेटिव। अगर परफेक्ट पॉजिटिव है तो भाई रिस्क नहीं कट सकता, पोर्टफोलियो का स्टैंडर्ड डेविएशन वेटेड एवरेज होगा, वेटेड एवरेज। अगर परफेक्ट नेगेटिव है तो रिस्क कट के जीरो हो सकता है, जिसको बोलते हैं हम जीरो रिस्क पोर्टफोलियो। लेकिन सिर्फ कोरिलेशन नेगेटिव होने से काम नहीं चलेगा, उसमें हमें पैसा कितना कितना लगाना है, वेट निकालना पड़ेगा। और वेट का फॉर्मूला है सर, थोड़ा याद रखना, अगर कोरिलेशन परफेक्ट नेगेटिव है तो, अ, रिस्क क्या हो सकता है पोर्टफोलियो का? जीरो। पर आपको पैसा वेट कैसे लेना पड़ेगा? बोले ए का वेट निकालना तो दूसरे का स्टैंडर्ड डेविएशन डिवाइडेड बाय दोनों का स्टैंडर्ड, ठीक। और सर अगर परफेक्ट नेगेटिव है तो पोर्टफोलियो का स्टैंडर्ड डेविएशन, पोर्टफोलियो का स्टैंडर्ड डेविएशन कैसे निकलेगा? तो याद करो A square plus B square plus two A B, ये मैं करवा चुका हूं, इस पे है, ठीक है सर, ये भी हो जाएगा। अगर कोरिलेशन, अ, ना तो परफेक्ट पॉजिटिव है ना तो परफेक्ट नेगेटिव है तो फिर रिस्क जीरो तो नहीं हो सकता, पर कम जरूर हो सकता, उसको बोलते हैं मिनिमम रिस्क पोर्टफोलियो। पर इसमें भी वेट निकाला जाता है, ये इंपॉर्टेंट है भाई, ये फॉर्मूला याद हो ना हो पर आपको करना पड़ेगा। दूसरे का standard deviation minus covariance A B, दोनों का standard deviation minus two covariance A B, ये मैं एक क्वेश्चन के साथ में आपको डिस्कस करूँ, ठीक है। ओके सर, बात खत्म हो गई, बस इतना ही बोलता मार्कोविट्स। इसमें और एक चीज है शार्प रेशो।
शार्प रेशो, अ, बहुत ज़्यादा यूज होता है, यूज होगा। शार्प रेशो क्या बोलता है? वो बोलता है यार excess return divided by standard deviation. वो क्या बताना चाहता है? वो बताना चाहता है रिस्क लेते हो तो एक्सेस रिटर्न कितना है, और ये जितना ज़्यादा होगा, हाई होगा, उतना ज़्यादा अच्छा। शार्प रेशो का यूज, अ, MUTUAL FUND में भी आएगा, यहाँ भी आएगा। ठीक है जी, एक हमने समरी डिस्कस किया, अब हम आगे चल रहे हैं स्पीड से। क्वेश्चन नंबर 1 देख रहे हैं, और सर देखना पड़ेगा कि यस, अ, हमारी बुक का क्वेश्चन नंबर 1, बुक नहीं भी उठाओगे तो भी कोई फर्क नहीं पड़ना है। यहाँ ध्यान से देखोगे तो एक स्टॉक है जिसका कॉस्ट दिया है एक सौ बीस रुपये, इट मीन्स आज खरीदोगे तो 120 और कोई डिविडेंड नहीं है। देखो the possible price that stock might sell, stock एक साल बाद बेचा जा सकता है, एक साल बाद बेचा जा सकता है, या तो 115 का या तो 120 का, डिविडेंड है ही नहीं है, या तो 125 का, इस तरह से दिया, और साथ में क्या दिया है, प्रोबेबिलिटी दिया हुआ है। ध्यान से समझना मेरी बात को। <clears throat> सबसे पहले तो हमको एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना है, तो मेरी बात समझना, पूरे पोर्टफोलियो में कभी भी हम रुपीज में कैलकुलेट नहीं करेंगे, हमें सबसे पहले परसेंटेज में, परसेंटेज में रिटर्न निकालना पड़ेगा। ठीक है, अब सवाल है कि रिटर्न कैसे निकालें, तो भाई एक सौ बीस रुपये प्राइस है, 115 हो सकता है, तो सर ये तो लॉस हो गया, और लॉस आपको परसेंटेज में निकाल सकते हो कि यार 5 रुपये का लॉस हुआ, डिवाइडेड बाय 120 ही रहना है, परसेंटेज आ गया 4.17%, ये भी रिटर्न आ सकता है, और इस बात की प्रोबेबिलिटी है 0.1। अगर सर 120 हुआ तो 0, 120 से कंपैरिजन करना, बस मैं ये समझाना चाहता हूं, इस तरह से आप एक बार क्या करोगे, रिटर्न निकाल लोगे। सर यही एक्सपेक्टेड रिटर्न है कि ये एक्सपेक्टेड रिटर्न नहीं है, इसको फिर हमें प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, फिर एक्सपेक्टेड रिटर्न निकलेगा, और साथ में तो हमको स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना ही निकालना है। ओके, तो ये क्वेश्चन है। अब यार हम अलग-अलग नहीं करेंगे कि हम एक्सपेक्टेड रिटर्न अलग निकालें और स्टैंडर्ड डेविएशन अलग निकालें, तो हमें काम कैसे करना पड़ेगा, सब प्रोबेबिलिटी दिया हुआ है, सॉरी प्रोबेबिलिटी दिया हुआ है सर, यस, एक्स लिखा, एक्स क्या है चीज, वो जो एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना, मार्कर चल नहीं रहा है मेरा, ठीक है, ये एक्स है, एक्स मतलब जो आपने निकाला है उसको लिख दिया। अब इसको हमने प्रोबेबिलिटी के साथ मल्टीप्लाई करते गए तो उसका नाम है पी एक्स, और इन सबको जोड़ दिया तो दिस इज एक्सपेक्टेड रिटर्न। ठीक है जी, हाँ जी। और फिर अब और फिर उसके बाद क्या होगा, याद रखना, अब हमें क्या निकालना पड़ेगा, स्टैंडर्ड डेविएशन। स्टैंडर्ड डेविएशन में एक्स माइनस एक्स बार करते, गलती क्या हो सकती है, सुन लो ध्यान से, गलती आप इसको एक्स ले सकते हो, एक्स माइनस एक्स बार इसको करोगे वही मत करना, एक्स ये है, x minus x bar, x minus x bar, ये करके ये कर दो।
ठीक है, और इसका एवरेज मैंने कहा था जीरो आएगा, इसलिए आप इसको स्क्वायर करोगे, स्क्वायर करके ये आ गया, और उसके बाद फिर आप इसको स्क्वायर रूट करके फाइनली क्या निकालोगे, स्टैंडर्ड डेविएशन, दैट्स इट, कुछ था नहीं इसमें। ठीक है, मैं नहीं भी समझाता तो आपको समझ में आ जाता। आगे चलूं, यस, आगे ये एग्जाम्पल लिया, इस एग्जाम्पल को करने की ज़रूरत नहीं है, मुझे नहीं लगता कि इस एग्जाम्पल की आपको ज़रूरत है। ठीक है सर, ईयर होता तो क्या होता, ईयर होता तो क्या होता, वो आपको पता है, डिवाइडेड बाय एन हो जाता। खैर उस पर मैं टाइम बर्बाद नहीं करूंगा। अब सवाल है सर, हमको स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना आ गया, एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना आ गया, पर यार सर टारगेट तो यार कि हमको ना दो स्टॉक का, इंडिविजुअल स्टॉक का तो हम निकालेंगे, हमें दो स्टॉक के बीच का कोरिलेशन निकालना, तो कोरिलेशन कैसे निकाला जाए वो भी डिपेंड करता है कि यार पास्ट डेटा दिया कि प्रोबेबिलिटी, मैं प्रोबेबिलिटी वाला यूज कर रहा हूँ, ध्यान से देखना इस बात को। <clears throat> सर इस क्वेश्चन में, सॉरी, इस क्वेश्चन में हम लोगों को प्रोबेबिलिटी दिया है, स्टॉक एक्स स्टॉक वाई दिया है। सबसे पहले एक्सपेक्टेड रिटर्न मांगा है, फिर स्टैंडर्ड डेविएशन मांगा है, फिर कोवेरियंस मांगा है और कोरिलेशन मांगा है। एक बात समझ ले, टारगेट क्या होगा, टारगेट क्या होगा, हमको टेबल बनाना पड़ेगा। हम टेबल बना रहे हैं, ये टेबल है आपके सामने। सबसे पहला काम है कि हम प्रोबेबिलिटी लिख दें, लिख दिया सर प्रोबेबिलिटी हो गई है। उसके बाद काम क्या करना पड़ेगा, <clears throat> पहले एक्स का लिख लेते हैं पूरा। तो सर एक्स लिख लिया, एक्स को मल्टीप्लाई किया पी एक्स से, तो ये आ गया हमारा एक्सपेक्टेड रिटर्न, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं। उसके बाद प्रॉपर हम जैसे स्टैंडर्ड डेविएशन निकालते थे, एक्स माइनस एक्स बार लिखा और x minus x bar square into probability लिखा, तो ये आ गया सर पॉइंट एट वन, ठीक है, एटी वन आ गया, एटी वन। और एटी वन को मैंने क्या किया, स्क्वायर कर दिया, तो कितना आ गया nine percent, this is standard deviation. अभी किसकी बात होगी, एक्स की। ऐसे ही किसका किया हमने, वाई का, और वाई का करने के बाद प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करने के बाद ये आ गए हैं और वाई का स्टैंडर्ड डेविएशन भी निकल गया, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये हमको पहले से निकालना आता है, ये भी पहले से, ये सर ये एक्सपेक्टेड रिटर्न एक्स का आया, ये एक्सपेक्टेड रिटर्न किसका आया, वाई का, स्टैंडर्ड डेविएशन एक्स का आ गया, स्टैंडर्ड डेविएशन वाई का आ गया, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब हम आगे चल रहे हैं, हमें क्या नि-, क्या निकालना है, हमें निकालना है सर कोवेरियंस। अब देखो ध्यान से कोवेरियंस कैसे निकल रहा है। ये है x माइनस एक्स बार और ये है y माइनस वाई बार, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया, साथ में प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई किया, तो इन तीनों का जब मल्टीप्लाई किया, x का x के साथ, y का y के साथ, मीन से डेविएशन, इन सबको टोटल किया तो ये आ गया टोटल। ये क्या आया सर, ये जो आया इसका नाम क्या है सर, इसका नाम है कोवेरियंस। इसको n से डिवाइड मत करना क्योंकि प्रोबेबिलिटी दिया हुआ। और फिर कोरिलेशन कैसे निकालना, x और y डिवाइडेड बाय इन दोनों को डिवाइड कर दिया तो ये आ गया कोरिलेशन। सर कोरिलेशन कम से कम कितने डिजिट में लिखना है हमको, कोरिलेशन कम से कम आपको पॉइंट के बाद तीन डिजिट कम से कम लिखना पड़े, चार भी लिख दो तो कोई गुनाह नहीं है। याद रखना कोरिलेशन पॉइंट के बाद कम से कम तीन डिजिट में आपको लिखना ही पड़ेगा, ठीक है। यस सर, कोरिलेशन निकालने में कोई दिक्कत है कि कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब सर हमारा कोरिलेशन निकल गया, अब इसके बाद क्या, बस इसके बाद अब डिसाइड करो कि कोरिलेशन परफेक्ट नेगेटिव तो नहीं है, परफेक्ट पॉजिटिव तो नहीं है, उस हिसाब से हम पोर्टफोलियो बनाएँगे, वेट रखेंगे वेट के हिसाब से। और पोर्टफोलियो का स्टैंडर्ड डेविएशन का फॉर्मूला क्या है, A square plus two square, uh, B square, A square plus B square plus two A B, वो तो हमको पता है। देखिए क्वेश्चन देखिए क्या, यस सर, तो ये वाला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू, अच्छा क्वेश्चन है मेरी नज़रों में। एक बार देखते हैं, ये क्वेश्चन आपको देखना पड़ेगा क्योंकि आईसीएआई ने दो तीन बार इसको दे रखा है। तो देखिए क्या है, यस, हम्म, तो क्वेश्चन नंबर टू, आ, इस क्वेश्चन में ध्यान से देखना, दो स्टॉक है एक्स और वाई, एक्स और वाई, और ईयर दिया है 2016 और 2017, ये पहला साल हुआ, ये दूसरा साल हुआ, ठीक है, वन और टू। अब ईयर में दिया, प्रोबेबिलिटी नहीं दिया, और एक्स का रिटर्न दिया दस परसेंट और सोलह परसेंट, और वाई का रिटर्न फर्स्ट ईयर में दिया बारह परसेंट और सेकेंड ईयर में दिया अठारह परसेंट, ठीक है। हमको मांगा है एस, बोले एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालिए पोर्टफोलियो का, अगर एक्स में आप लगाते हो चालीस परसेंट और वाई में लगाते हो सिक्सटी परसेंट, हमें क्या निकालना है, एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो। अभी तक हमें expected return of single stock नहीं पता है। उसके बाद स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना दोनों का, दोनों का स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना, उसके बाद कोवेरियंस निकालना, कोरिलेशन निकालना और फिर रिस्क निकालना। इट मीन्स यार इस क्वेश्चन में खास बात समझो, इस क्वेश्चन में भाई साहब हम लोगों को सबसे पहला काम होगा टेबल बनाना पड़ेगा। टेबल बना के हम जितना हो सकता निकाल लेते हैं, ठीक है। ये टेबल है आपके साथ, वन और टू लिखा, यहाँ एक्स का लिखा दस और सोलह, ट्वेंटी सिक्स आ गया, और डिवाइडेड बाय टू होगा इस बार, प्रोबेबिलिटी तो है नहीं है, तो ये आ गया थर्टीन, ये आ गया एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ एक्स या ए, यहाँ क्या दिया है एक्स दिया, तो एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ एक्स आ गया, ठीक है। ऐसे ही फिर हमने एक्स का काम हो चुका है, फिर एक्स माइनस एक्स स्क्वायर करके ये अठारह परसेंट किया, डिवाइडेड बाय टू करके स्टैंडर्ड डेविएशन भी एक्स का निकाल लिया। ऐसे ही किसका निकाल लिया सर, वाई का भी हमने स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लिया, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। और x minus x bar y minus y bar किया, प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई नहीं किया होगा, दोनों को टोटल किया। याद रखना ये कोवेरियंस नहीं है, कोवेरियंस कब आएगा, या तो प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करके आया होगा या तो डिवाइडेड बाय आपको, अ, नंबर ऑफ ईयर्स करना पड़ेगा। तो ये आ गया नाइन परसेंट कोवेरियंस, दैट्स इट, यही चाहिए था। अब सर कोरिलेशन, कोरिलेशन मांगा है, अब ये टेबल का क्या यूज है, ये टेबल के बाद में अब हमने जो जो मांगा है, ये टेबल हमारा एक वर्किंग नोट हुआ।
वर्किंग नोट। अब हमें करना क्या है, हमें क्या करना ये है। <clears throat> अब देखो मांगा क्या है, चालीस परसेंट और साठ परसेंट पैसा लगाते, तो उस हिसाब से मैंने एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ ए और वाई तो हमको मालूम है, तो उसके हिसाब से फॉर्मूला लिखना जरूरी है कि नहीं है जरूरी। तो ये आ गया fourteen point two percent expected return of portfolio, weight दिया चालीस और साठ के हिसाब से। उसके बाद क्या लिखा, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ हर एक का, वो टेबल से तो निकाल लिया, बस यहाँ मैंने लिख दिया वापस। उसके बाद क्या मांगा था सर, उसके बाद उन्होंने कोवेरियंस मांगा था जो ऑलरेडी निकल चुका है मेरा। उसके बाद क्या मांगा था सर, कोरिलेशन मांगा था। कोरिलेशन का यहाँ फॉर्मूला लगा के कोरिलेशन परफेक्ट पॉजिटिव है, और कोरिलेशन अगर परफेक्ट पॉजिटिव है तो हमें स्टैंडर्ड डेविएशन का बड़ा वाला फॉर्मूला यूज करने की जरूरत नहीं है। बड़ा वाला फॉर्मूला क्या था, ए स्क्वायर बी स्क्वायर वाला, उसकी जरूरत नहीं है। सीधा करो standard deviation of A weight of weighted average कर लिया और आंसर कितना के थ्री परसेंट। अच्छा क्वेश्चन है, देख के चले जाना, देख के चले जाना, क्या देख ही रहे हैं। ओके सर, चले जी आगे। क्वेश्चन नंबर थ्री देखना पड़ेगा, अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, इसमें बहुत कुछ अलग-अलग पोर्टफोलियो सीखने को मिलेगा। लिखा है मिस्टर ए, तो लिखा है मिस्टर ए कितना रुपया लगाना चाहते हैं, एक लाख रुपया लगाना है, ठीक है। In the security market he selected two security, कौन कौन सा, बी और डी। बी और डी में पैसा लगाना चाहते हैं, और दोनों का खास बात सुनना ध्यान से, इस क्वेश्चन में दोनों का एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाल कर दे दिया है और दोनों का रिस्क भी निकाल कर दे दिया, ठीक है भाई, दोनों का एक्सपेक्टेड रिटर्न, दोनों का रिस्क निकाल कर दे दिया है। कितना पैसा लगाना चाहिए ये हम बता सकते हैं, शर्त यह है कि हमको कोरिलेशन निकालने को मिल जाए। पर वो बोलता आप ज्यादा दिमाग मत चलाओ, कोरिलेशन हमने निकाल लिया पॉइंट वन फाइव। अगर आपने कोरिलेशन निकाल लिया है भाई पॉइंट वन फाइव, तो हम बता सकते हैं कि कितना कितना लगाना चाहिए। ना तो ये परफेक्ट पॉजिटिव है ना तो परफेक्ट, बोले वो भी आप मत कीजिए, बोले हम बता रहे हैं, हम पोर्टफोलियो बना रहे हैं। हमने कहा ठीक है जी, बताओ क्या क्या पोर्टफोलियो है। बोले पोर्टफोलियो बी और डी के बीच में ऐसा बनाना चाहते हैं हम, पूरा की पूरा हंड्रेड परसेंट एक, एक पोर्टफोलियो ये हुआ कि हम पूरा की पूरा पैसा बी में लगा सकते हैं, ठीक है भाई। दूसरा फिफ्टी परसेंट हम बी में लगाएंगे, फिफ्टी परसेंट डी में लगाएंगे। तीसरा सेवेंटी फाइव, फाइव परसेंट बी में लगाएंगे, ट्वेंटी फाइव परसेंट डी में लगाएंगे और हंड्रेड परसेंट डी में लगाएंगे। और आपको बताना भी है कि रिस्क के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन सा अच्छा है। कहने का मतलब ये है कि इस क्वेश्चन में मैं क्यों करवा रहा हूँ, ये क्वेश्चन अच्छा है। इस क्वेश्चन में आपको टोटल मिलाकर चार टाइप के पोर्टफोलियो बनाना है, ठीक है, और पोर्टफोलियो का जो स्टैंडर्ड डेविएशन भी निकालना है और उसका फॉर्मूला क्या लगेगा, फॉर्मूला ये वाला लगेगा, standard deviation of portfolio is equal to, यहाँ स्क्वायर रूट होना चाहिए, अगर स्क्वायर रूट ना हो तो ये वेरिएंस हो जाएगा, पर हमें वेरिएंस नहीं निकालना, हमें स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है। ठीक है सर, हम लोग तैयार हैं।
ओके सर, क्यों मैंने ये वाला बड़ा वाला फॉर्मूला क्यों लगाया है, उसके पीछे वजह है क्योंकि कोरिलेशन क्या है 0.15। तो पहला पोर्टफोलियो क्या आप 100% बी में लगाइए, तो फिर सोचने वाली बात नहीं, बी में लगा रहे तो एक्सपेक्ट रिटर्न आएगा 12% और स्टैंडर्ड डेविएशन आएगा 10%। सर अगर हम 50-50% लगाते हैं तो एक्सपेक्टेड रिटर्न तो वेटेड एवरेज होगा, लेकिन स्टैंडर्ड डेविएशन हमने निकाला ten square point five square, ten square. बस यहाँ गलती क्या करूँगी, क्या गलती हो सकती है आपसे, 100% होती है। क्या गलती हो सकती है कि आप यहाँ स्टैंडर्ड डेविएशन लिखने की अपेक्षा आप गलती से एक्सपेक्टेड रिटर्न लिख सकते हो। होता है ये, मैंने बच्चों का टेस्ट पेपर चेक किया तो भाई इस बात पर विशेष ध्यान देना, इस बात पर ध्यान देना, हल्के में मत लेना मैं जो बोल रहा हूँ, जल्दबाजी में ये गलती हो जाएगी, आपको ध्यान से स्टैंडर्ड डेविएशन देखकर लिखना है, ठीक है। ओके, स्टैंडर्ड डेविएशन निकाला, फिर उन्होंने कहा 75% और 25%, तो उस हिसाब से हमने काम कर लिया। थोड़े इजी क्वेश्चन है, हम कैलकुलेटर, अगर सर हम कैलकुलेटर चलाएंगे क्या, अभी जरूरत नहीं है यार, कैलकुलेटर चलाएंगे थोड़ा सा रुक जाओ। इन क्वेश्चंस के लिए अगर आप कैलकुलेटर चलाओगे तो आपसे पोर्टफोलियो भर हो पाएगा दो दिन में बस, और कुछ नहीं होगा, ठीक है। ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है सर। फिर 75% और 25% के हिसाब से हमने काम किया होगा, यस 75% 25, मैंने यहाँ डायरेक्ट लिख दिया, आपने कैलकुलेट करके दिया था। और चौथा कौन सा, पूरा की पूरा पैसा किस में लगाना है, डी में। रिटर्न के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन सा अच्छा होगा, जिसमें सबसे ज्यादा रिटर्न मिलेगा, ठीक है। और रिस्क के पॉइंट ऑफ व्यू से किसमें, जिसमें सबसे कम रिस्क होगा। क्वेश्चन अच्छा था, देखने का बनता, ठीक है सर। उसी के हिसाब से फिर मैंने ये वाला क्वेश्चन लिया था। ये वाले क्वेश्चन में कुछ खास बात थी क्या, कुछ खास बात नहीं थी। यहाँ ऑप्टिमल वेट मैंने अलग से एक पॉइंट पूछा था, मैं एक बार रीड कर देता हूँ क्वेश्चन देख के, देख लेते हैं एक बार कि क्या स्पेशल है। सर 1 लाख रुपए लगाना है, ठीक है, किस किस में, ए बी सी और एक्स वाई जेड में, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब यहाँ सर प्रोबेबिलिटी दिया, खास बात है प्रोबेबिलिटी दिया है, इसका भी रिटर्न दिया, इसका भी रिटर्न दिया, तो सबसे पहले हमें क्या मांगा है, हमें निकालना रिस्क और रिटर्न किसका, इंडिविजुअल स्टॉक। और उसके बाद बोले कि पोर्टफोलियो का भी रिटर्न और रिस्क निकाल लीजिए अगर हम इक्वल प्रोपोर्शन में पैसा लगाते हैं तो। सर इसके लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले यार वो टेबल बनाते हैं और कोरिलेशन तक का काम करना ही पड़ेगा। ये टेबल है, टेबल में सबसे पहले हमको प्रोबेबिलिटी लिखना ही लिखना है, ठीक है। ओके सर, सबसे पहले हमने प्रोबेबिलिटी लिख दिया, उसके बाद एक्स पी एक्स एक्स करके हमने यहाँ स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लिया, ऐसे वाई का भी स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लिया और कोवेरियंस निकाल लिया। याद रखना डिवाइडेड बाय मत कर देना, यही गलती हो सकती है। और प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई किया तो यही कोवेरियंस आ गया।
अब कोरिलेशन भी निकाल लिया होगा, कोरिलेशन हालांकि मैंने नहीं निकाला पर कोरिलेशन भी निकाल लिया होगा, ठीक है सर चल जाएगा। और उसके बाद एक्सपेक्ट रिटर्न निकाला, इक्वल प्रोपोर्शन बोला तो पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव करके निकाला। उसके बाद मैंने स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो निकाला है। याद रखना कि स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो में standard deviation of A square weight of square, और यहाँ two into weight of A into weight of B into covariance A B, ये वाला फॉर्मूला याद है ना आपको? हाँ सर याद है ये वाला फॉर्मूला, ठीक है। और कोवेरियंस निकला हुआ था तो मैंने सीधा सीधा स्टैंडर्ड डेविएशन निकाला, ठीक है। अगर कॉन्सेप्ट की बात करो तो कॉन्सेप्ट बिल्कुल सीधा है, जिसका मैं रिटर्न और स्टैंडर्ड डेविएशन जिसमें बहुत ही कम है, तो हालांकि सीवी के बेसिस पे भी डिसीजन ले सकते हैं, पर उसने तीन चीजें मांगा था, मैंने तीन तीन चीजों को निकाल लिया आराम से। अब उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट है उनका, ये मैंने पूछा था कि बताइए ऑप्टिमल वेट क्या होगा। ऑप्टिमल वेट, ऑप्टिमल वेट निकालने के लिए सबसे पहले आपको कोरिलेशन निकालना पड़ेगा, और कोरिलेशन परफेक्ट पॉजिटिव नहीं आया है, पॉइंट नाइन नाइन आया है, दिख रहा है आपको पॉइंट नाइन नाइन। अगर परफेक्ट नेगेटिव होता तो वेट का फॉर्मूला दूसरा, परफेक्ट नेगेटिव मतलब माइनस वन। सर इसको राउंडेड ऑफ नहीं कर सकते, ठीक है, ओके सर ये बात हो गई। अगर कोरिलेशन परफेक्ट नेगेटिव या परफेक्ट पॉजिटिव नहीं है तो वेट, ऑप्टिमम वेट का फॉर्मूला क्या है, ध्यान से समझना सर। दूसरे का वेरिएंस डिवाइडेड बाय दोनों का वेरिएंस, ऊपर होगा यहाँ माइनस कोवेरियंस और यहाँ माइनस होगा टू कोवेरियंस, वही मैंने किया है। 11.27 कहाँ से आया सर, ये है 11.27 स्क्वायर कर दिया और यहाँ दोनों का वेरिएंस लिखा है, बीच में प्लस है, ठीक है, और कोवेरियंस तो आपका ऑलरेडी निकला हुआ है। वेट ऑफ ए निकला 0.46 तो वेट ऑफ बी निकला 0.54। और सिंपल सी बात है, इतना इतना अगर पैसा निकालोगे तो रिस्क जो आएगा वो मिनिमम रिस्क रहेगा। Modern Portfolio Theory में इतना ही था, मार्कोविट्ज ने इतना ही बोला और कुछ है नहीं। ये वाला क्वेश्चन मैंने करवाया तो नहीं था, पर इस क्वेश्चन में मैं कुछ डिस्कस जरूर करूंगा। इस क्वेश्चन को ध्यान रखना। इस क्वेश्चन में खास बात क्या है, इस क्वेश्चन में खास बात क्या है, सुनो ध्यान से। रमेश, रमेश है सर, उसके पास दो स्टॉक है ए और बी का, ठीक है। अब भाई साहब उन्होंने मार्केट प्राइस दिया हुआ है, अब मैंने आपको पोर्टफोलियो में पहले ही बताया कि मार्केट प्राइस से नहीं होगा, आपको रिटर्न निकालना पड़ेगा परसेंटेज।
अब रिटर्न जब निकालोगे ना तो 2013 का रिटर्न नहीं निकलेगा, 2014 का निकलेगा। और कैसे कंपैरिजन करोगे, ऐसे कंपैरिजन करो। 18 पॉइंट, अगर मैं कहूँ 2014 का रिटर्न कैसे निकलेगा, 18.75 माइनस 19.60 डिवाइडेड बाय 19.60 इंटू 100, इस तरह से माइनस फोर पॉइंट थ्री थ्री आ गया इसका। ठीक है, इस तरह से आप रिटर्न निकालोगे और रिटर्न निकालने के बाद आपको जैसे करना है उस तरह से मेरे ख्याल से कर, कर लोगे ये क्वेश्चन। ठीक है सर। Question नंबर 7, इस बात, इस क्वेश्चन में क्या खास बात थी तो सुनोगे। इस क्वेश्चन में खास बात ये थी कि इस क्वेश्चन में हम लोगों को कुछ स्टॉक्स दिया रहता, स्टॉक्स दिया है, ठीक है, A B C D F. इसमें से कुछ ऐसे स्टॉक्स निकालना पड़ेगा जो एफिशिएंट स्टॉक है, एफिशिएंट। और एक बार एफिशिएंट निकल गया तो फिर हम ऑप्टिमम निकालते हैं, हालांकि वो क्वेश्चन एग्जांपल करवा रखा है, जरूरत नहीं है। एफिशिएंट क्या है, एफिशिएंट कैसे निकालने हैं, सुनना ध्यान से। एफिशिएंट मैंने कैसे निकाला, मैंने कहा यार स्टॉक पहले मैं रिटर्न देखूंगा, ए का भी रिटर्न है 8%, बी का भी रिटर्न है 8% और एफ का भी रिटर्न है 8%। तो यार तीनों ही तो 8% प्रोवाइड कर रहा, तो देखते हैं कि इन तीनों में रिस्क किसका कम है। अगर रिस्क ए का कम है बी और एफ की अपेक्षा, तो बी और एफ को मैं इनएफिशिएंट बोलूंगा। मैं कहूंगा यार ए ही खरीदो ना यार, पूरा पैसा ए में लगाओ, क्योंकि यार बी में भी तो उतना ही रिटर्न है पर रिस्क ज्यादा है, एफ में भी तो उतना ही रिटर्न है पर रिस्क ज्यादा, तो मैंने बी और एफ को काट दिया। यहाँ तक ठीक है, ओके सर। उसके बाद और कोई कोई सामान दिख रहा है कि नहीं, पर अगर मैं रिस्क देखूं तो 4 और 4 दिख रहा है। अगर मैं कहूं डी और तो इसमें भी रिस्क है, इसमें भी रिस्क, इसमें भी रिस्क है, इसमें भी रिस्क है, पर इसमें रिस्क कम है तो मैं डी को काट दूंगा। ठीक, अब फाइनली देखो ए का रिटर्न है 8, रिस्क भी कम है। सर ई का रिटर्न है 9 पर रिस्क ज्यादा, ठीक है, रिटर्न ज्यादा तो रिस्क ज्यादा। सर सी का ज्यादा रिटर्न तो ज्यादा रिस्क, तो ये वाला स्टॉक जो है, ये वाला ए सी और ई, इसको मैंने कौन सा स्टॉक बोला, इसको मैंने नाम दिया एफिशिएंट स्टॉक। और इसमें से फिर हम ऑप्टिमम। तो पहले इस क्वेश्चन में क्या मांगा है, सबसे पहले क्वेश्चन में मांगा पॉइंट, पहले पॉइंट में कि बताओ इनमें से कौन कौन सा सेलेक्ट करोगे, पर ये ऐसे काटने से काम नहीं चलेगा, आपको लिख कर बताना पड़ेगा। और मैंने लिखा है एफिशिएंट सिक्योरिटी। मैंने कहा यार बी और एफ को कट कर देंगे, क्यों? क्योंकि सिक्योरिटी ए प्रोवाइड कर रहा है सेम रिटर्न, 8% रिटर्न और कम रिस्क पर। इसी तरह से मैंने सिक्योरिटी डी को काटा, मैंने कहा यार ये इनएफिशिएंट है, क्यों? क्योंकि सिक्योरिटी ए प्रोवाइड कर रहा higher return at same level of risk. तो एफिशिएंट सिक्योरिटी ए, सी और ई आ गया, ठीक है, ओके सर।
पॉइंट नंबर टू में लिखा है assuming perfect positive correlation, positive लिखा नहीं है पर वो परफेक्ट पॉजिटिव ही है एक्चुअली में। अगर बोले परफेक्ट पॉजिटिव रिटर्न है तो बताइए क्या आप पचहत्तर परसेंट ए में और ट्वेंटी फाइव परसेंट सी में लगाना चाहते हो या हंड्रेड परसेंट ई में लगाना चाहते हो? अगर हम हंड्रेड परसेंट ई में लगाते हैं तो रिटर्न कितना मिलेगा, नौ प्रतिशत, और रिस्क कितना है, फाइव परसेंट। तो हम ए और सी के का पोर्टफोलियो का एक्सपेक्ट रिटर्न निकाल लेते हैं और स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लेते हैं। क्योंकि परफेक्ट पॉजिटिव है तो मैंने वेटेड एवरेज के हिसाब से काम कर दिया। तो एक्सपेक्टेड रिटर्न निकला नाइन परसेंट और स्टैंडर्ड डेविएशन निकला है छः परसेंट। जबकि मैं सी का ई का कंपैरिजन कर रहा हूं तो ई में भी नाइन परसेंट है पर डेविएशन पाँच परसेंट, ई में डेविएशन पाँच परसेंट है। तो भाई आप हंड्रेड परसेंट इसमें लगाइए, बात खत्म हो जाएगी। अच्छा टॉपिक है ये, एफिशिएंट पोर्टफोलियो वाला टॉपिक, ठीक है जी, ओके ठीक है सर। ये वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी बहुत अच्छा है, देखना पड़ेगा। ये वाला क्वेश्चन थोड़े से अच्छे से देखना पड़ेगा, ओके। तो इस क्वेश्चन में <clears throat> लिखा एक्स कंपनी लिमिटेड, ठीक है, इन्वेस्ट कब कर रहे हैं सर? इन्वेस्ट कर रहे हैं एक अप्रैल दो हज़ार नौ को, मेरे ख्याल से आपको दिख रहा होगा एक अप्रैल दो हज़ार नौ को इन्वेस्टमेंट हो रहा है किसमें, इक्विटी शेयर्स में। ये क्वेश्चन प्लीज देखना है। दो कंपनी में इन्वेस्टमेंट हो रहा है, एम लिमिटेड और N limited. Number of shares दिया हुआ है और कितना रुपए इन्वेस्टमेंट कर रहा है एक अप्रैल दो हज़ार नौ को कितना रुपया इन्वेस्टमेंट कर रहा है वो दिया है कि दो लाख और एक लाख पचास हज़ार, और दोनों को मैं टोटल मारूं तो तीन लाख पचास हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, ठीक है। इन्वेस्टमेंट हो चुका है, इन्वेस्टमेंट करना नहीं है, ठीक है। और बोले इन सितंबर टू थाउजेंड नाइन लिखा टेन परसेंट डिविडेंड वाज पेड, शब्द लिखा था वाज पेड, ठीक है भैया। टेन परसेंट डिविडेंड किसने दिया, एम लिमिटेड ने, और इसके अलावा थर्टी परसेंट डिविडेंड किसने दिया है, एन लिमिटेड में। टेन परसेंट ट्वेंटी परसेंट याद रखना, फेस वैल्यू का निकालना, और ये फेस वैल्यू दिया है दस, सौ रुपये और दस रुपये। तो इस डायग्राम से मैंने आपको समझाने की कोशिश किया था। यार इन्वेस्टमेंट हो रहा है साढ़े तीन लाख रुपए, साथ में, अ, बीच में डिविडेंड मिला। यहाँ मंथ हमारे लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं क्योंकि हमें तो ईयरली रिटर्न निकालना है। तो दस रुपये एक शेयर पर डिविडेंड मिला, तो टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितना है एक हज़ार, तो टोटल मिलाकर दस हज़ार रुपये डिविडेंड मिला इसका एम लिमिटेड का। और एन लिमिटेड की बात करूँ तो पाँच सौ शेयर्स है और तीन रुपये पर तो पंद्रह सौ रुपये डिविडेंड मिला, तो टोटल मिलाकर ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये डिविडेंड मिला।
इसके अलावा वो आपको बता रहा है कि यार देखो शेयर का प्राइस क्या हो गया, दो सौ बीस रुपए हो गए एम लिमिटेड का और दो सौ नब्बे रुपए हो गए एन लिमिटेड। हमें नंबर ऑफ शेयर्स तो मालूम है, तो उस हिसाब से मैंने शेयर से मल्टीप्लाई किया तो तीन लाख पैंसठ हजार हो गए। यहाँ तक ठीक है क्या? यस। अब यार वो हमसे मांग क्या रहा, अब यहाँ दूसरे साल की बात कर लिया, ठीक है, वो हमसे मांग रहा है कि आप इकतीस मार्च दो हज़ार दस का क्या निकालिए, बोले रिटर्न निकालिए, एवरेज रिटर्न, एवरेज का मतलब वेटेड एवरेज। और फिर बोले एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालिए कब, उसके बाद वाले साल का। तो यार देखो एक्सपेक्ट एवरेज रिटर्न निकालने का एक सिंपल सा फॉर्मूला है, P one minus P zero plus dividend divided by P zero into hundred करेंगे तो निकल जाएगा, सिंपल है ना, ठीक है सर। और इसके बाद उन्होंने क्या कहा, एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालिए। तो भैया एक्सपेक्टेड रिटर्न बोले ये देखो एक साल हो चुका है और आने वाले साल का हम आपको इन्फॉर्मेशन दे देंगे। और इन्फॉर्मेशन यहाँ उन्होंने कहा कि यार हमें ऐसा लग रहा है कि ट्वेंटी परसेंट और थर्टी फाइव परसेंट डिविडेंड मिलेगा, और शेयर का प्राइस बोले ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, साथ में प्रोबेबिलिटी दिया तो हम एक्सपेक्टेड प्राइस निकाल लेंगे, ये भी हो सकता है, ये भी, और साथ में प्रोबेबिलिटी दिया तो एक्सपेक्टेड प्राइस निकाल, ठीक है। तो उस हिसाब से पहले साल का आपका एक्चुअल रिटर्न निकलेगा और दूसरे साल का आपका एक्सपेक्टेड रिटर्न निकलेगा। अब आईसीएआई ने क्या कर रखा, वैसे तो सिंपल तरीके से भी निकाल सकते हैं, इंस्टीट्यूट ने क्या कर रखा है, इंस्टीट्यूट आईसीएआई ने क्या कर रखा भाई, बोले सबसे पहले तो हम काम करते हैं, उन्होंने इंडिविजुअल रिटर्न निकाल के रखा है, इंडिविजुअल मतलब एक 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 कंपनी का स्टॉक का रिटर्न निकाला है उन्होंने, ठीक है सर हम लोग तैयार है। पहले एम लिमिटेड का और एन लिमिटेड का formula P one minus P zero, P one minus P zero कैसे निकलेगा, मैं कौन सी ईयर की बात कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार दस की। पी वन क्या हो गया सर, पी वन यहाँ क्या हो गया, ये दो सौ बीस और दो सौ नब्बे जो है ये पी वन हो गया, और पी जीरो दिया हुआ कॉस्ट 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 नहीं दिया, कॉस्ट निकाला हमने, और कॉस्ट कैसे निकाला होगा, दो लाख डिवाइडेड बाय एक हज़ार, इस तरह से उन्होंने निकाला। और डिविडेंड हमको मालूम है पंद्रह परसेंट और minus two point three three percent, ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता। अब सवाल है कि वेट कौन सा लेना है, ये ही क्वेश्चन तो है सीखने वाला। सर वेट कौन सा लेना है, वेट मार्केट प्राइस ले कि कॉस्ट ले? भाई सिंपल सी बात है, आप आज पैसा लगा रहे हो तो आज का वेट, फिर एक साल बाद के आने वाले साल का निकलता तो वहां का वेट, मतलब आपको वेट कभी भी बिगनिंग का लेना होता है, वेट ये वाला ही आएगा, वेट ये वाला ही आएगा और आना भी चाहिए, ठीक है। तो वेट निकाला दो लाख और डेढ़ लाख, वेट निकल गया पॉइंट फाइव सेवन और पॉइंट फोर थ्री, वेट नहीं भी निकालते तो सीधा आता, और मैंने निकाला वेटेड एवरेज निकल रिटर्न जो आया है seven point five five percent. यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या सर? यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। अब एक्सपेक्ट रिटर्न की बात करो, एक्सपेक्ट रिटर्न में यहाँ देखो, यहाँ शेयर का प्राइस कितना हो गया है सर, यहाँ जो क्लोजिंग प्राइस था, क्लोजिंग प्राइस ये निकला था ना हमारा दो सौ बीस और दो सौ नब्बे, यहाँ दो सौ बीस और दो सौ नब्बे लिख दिया।
ठीक है, डिविडेंड हमको मालूम है और एक्सपेक्टेड प्राइस है, तो इससे मैं इंडिविजुअल क्या निकाल लूंगा सर, इससे इंडिविजुअल शेयर का आप रिटर्न निकालोगे, दिस एक्सपेक्ट रिटर्न। अब वेट कौन सा लेना, अब याद रखना कि वेट ये वाला उठाकर मत ले लेना, क्योंकि मुझे इस साल का निकालना तो यहाँ का बिगिनिंग का वेट लेना पड़ेगा, या वहां शेयर का प्राइस क्या है, और मैंने वही वाला लिया है। मतलब एक हज़ार इंटू दो सौ बीस किया, पाँच सौ इंटू दो सौ नब्बे किया, उस हिसाब से मैंने वेट निकाला और ये वेटेड एवरेज निकल, रिटर्न निकल गया 17.97%। दूसरे भी तरीके हैं, पर मैंने क-, किस तरीके से करवाया है, जैसे आईसीएआई ने किया उस हिसाब से, ठीक है। तीसरा जो है ना, तीसरा, यस सर, अब तीसरा जो है वो इम्पोर्टेंट है। तीसरे में क्या है, यहाँ अगर पढ़ोगे तो तीसरे में क्या मांगा है, थर्ड पॉइंट में मांगा है एक्स कंपनी लिमिटेड एडवाइस करना है X company limited of the comparative risk in to investment by calculating standard deviation. वो कहना चाहता है कि भाई आप दोनों, आप एक्स में लगा, आप एम लिमिटेड में लगाते हो, आप एन लिमिटेड में लगाते हो, तो आप एक काम कीजिए, आप स्टैंडर्ड डेविएशन निकालिए। सर हम स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल, और स्टैंडर्ड डेविएशन पास्ट का नहीं निकलेगा, वो तो हो चुका है, रिस्क जो निकलेगा वो तो फ्यूचर का निकलेगा। बोले स्टैंडर्ड डेविएशन निकालिए, और स्टैंडर्ड डेविएशन कौन से ईयर का, सर इसका स्टैंडर्ड डेविएशन नहीं निकालना हमें, तो इस, इस लाइन का स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना। तो सर स्टैंडर्ड डेविएशन के लिए हमें क्या निकालना पड़ेगा, रिटर्न। और रिटर्न कैसे निकलेगा, रिटर्न है कि यार प्राइस ये भी हो सकता है, और कौन सी कंपनी का मांगा, दोनों ही कंपनी का मांगा है शायद, यस, तो ये, ये भी प्राइस हो सकता है, ये भी प्राइस हो सकता है। तो चलो ना रिटर्न निकालते हैं, डिविडेंड तो सेम ही रहेगा, डिविडेंड बीस रुपये बीस रुपये। तो देखो मैं आपको समझाने की कोशिश करूँ, क्वेश्चन बड़ा। तो सबसे पहले मैंने प्राइस 220 भी हो सकता है, दो सौ, सॉरी, दो सौ बीस भी हो सकता है, 250 भी हो सकता है, 280 भी हो सकता है, इस तरह से। और डिविडेंड तो 20 ही रहेगा। यहाँ क्या निकाला, रिटर्न निकाला मैंने तीनों ही कंपनी, और एक बार रिटर्न निकल गया तो आपसे स्टैंडर्ड डेविएशन तो कोई रोक नहीं सकता। ठीक है, क्वेश्चन अच्छा है, बात समझ में आ रही है ना मैं क्या, और प्रोबेबिलिटी तो दिया है, उसके हिसाब से मैंने इंडिविजुअल हर एक साल का, हर एक प्रोबेबिलिटी के हिसाब से रिटर्न निकाला। सुनना ध्यान से, सिर्फ मार्केट प्राइस में चेंज होगा और कुछ नहीं होगा, और फिर उसके हिसाब से स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लिया। That's it. कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब ये है कि जब भी स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है तो भाई परसेंटेज चाहिए आपको, रुपीस में काम नहीं होगा। That's it. ये क्वेश्चन अच्छा था। क्वेश्चन नंबर 47 में क्या खास बात थी सर, एक बार पढ़ते। क्वेश्चन नंबर 47 मैंने चुना ही क्यों है वो भी मैं आपको समझा देता हूँ। सर यहाँ क्या दिया, यहाँ मार्केट प्राइस दिया है, ठीक है, डिविडेंड पर शेयर दिया है।
सर कॉस्ट तो दिया नहीं है, कॉस्ट दिया है ना, एग्जिस्टिंग मार्केट, ये एक साल बाद का मार्केट प्राइस है, एक्सपेक्टेड शब्द लिखा ना तो एक साल बाद का मार्केट प्राइस है। ओके सर, और सर यहाँ प्रोबेबिलिटी दिया हुआ है, मार्केट प्राइस दिया हुआ है, डिविडेंड भी मिला, तो क्या रिटर्न निकल सकता है? रिटर्न निकल सकता है, पर कॉस्ट क्या है? यहाँ बस फंसाया है क्वेश्चन में, दो एग्जिस्टिंग, अ, मार्केट प्राइस है वो है 106, ठीक है, तो 106 के हिसाब से कंपैरिजन कर लेंगे P one minus P zero वाले फॉर्मूले, इस फॉर्मूले से। तो सर यहाँ 106 लेना है कि नहीं ना, कहानी और कुछ है। बोले ये जो हम शेयर का प्राइस है ना उसमें एक बोनस डिबेंचर भी इंक्लूड है जिसका प्राइस है 6 रुपए। बोनस डिबेंचर समझ रहे हो ना, शेयर के साथ हमें एक पेपर भी मिला है डिबेंचर का जिसको आप रिडीम्ड कर सकते हो। लिखा क्वेश्चन में कि कंपनी इसको बाईबैक कर सकती, कंपनी बाईबैक कर सकती है और किस पर फेस वैल्यू पे बाईबैक कर सकती है, मतलब आपका जो शेयर का प्राइस है वो तो 106 है, आप कंपनी को वो डिबेंचर वाला पार्ट दे सकते हो, 6 रुपए ले सकते हो। It means आप अगर बाईबैक ऑफर एक्सेप्ट करते हो तो आपको शेयर एक्चुअल में कितने का पड़ा, 100 रुपीज का ही तो पड़ा, ठीक है। तो वही बोल रहा है आपको एक्सपेक्ट रिटर्न निकालना हो, वेरिएबिलिटी ऑफ रिटर्न निकालना मतलब स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है, ये मान के कि बायबैक ऑफर एक्सेप्ट कर लिया जाएगा, मतलब आपको शेयर तो 100 रुपए का पड़ेगा, इसलिए मैंने यहाँ जो लिया वो 100 रुपीज लिया। बाकी रिटर्न तो आप निकाल सकते हो 24%, 12%, 0% और उसके हिसाब से प्रोबेबिलिटी दिया है तो स्टैंडर्ड डेविएशन और एक्सपेक्ट रिटर्न निकाल सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी आपको किसी भी हाल, ठीक। दूसरी चीज है कि बताइए बाईबैक ऑफर एक्सेप्ट करे कि नहीं करे, तो यहाँ सब अपनी अपनी बात है, पर सिंपल सी बात है, मैंने आपको ये बताया है कि यार अगर आपको आप डिबेंचर रखते हो तो आपको कितना परसेंट रिटर्न नहीं मिल रहा सर, 10% मिल रहा है, ठीक है, पर वो पैसा आप रिडीम्ड करवा लेते हो, डिबेंचर दे देते हो और आप वो 6 रुपए को कहीं और इन्वेस्टमेंट करोगे और वहाँ अगर आपको ज़्यादा रिटर्न मिला, ज़्यादा रिटर्न मिला वहाँ, तो बहुत अच्छी बात है। आप बायबैक ऑफर कब करो, एक्सेप्ट करोगे, जब आपको बाहर से 10% से ज़्यादा की कमाई हो रही है तब, वही मैं यहाँ लिखा है। अगर yield of similar debenture, sorry yield of similar debenture का जो है वो 10% से ज़्यादा है तो हम बायबैक ऑफर एक्सेप्ट कर लेंगे, that's it, ठीक कर लो क्या, that's it. तो ये था हमारा। अच्छा ये और एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 49, क्योंकि ये डला हुआ है एमटीपी आरटीपी में डला हुआ है, इसलिए मैंने कहा कि इसको देख लेना एक बार। सिंपल क्वेश्चन है, अगर मैं रफली समझाऊं तो ऐसा है कि इसमें जो भी कहानी लिखी हुई है, कहानी पढ़ने का टाइम नहीं है, पर मैं आपको ये बता रहा हूँ कि इन भाई साहब लोगों ने सबसे पहले You have invested only in develop country, develop country stock है, उसमें आप पैसा लगा चुके हो और उसका रिटर्न कितना है 10%। ओके सर, रिटर्न है 10% और साथ में स्टैंडर्ड डेविएशन है 16%, ऑलरेडी इसमें पैसा लगा चुके हो। इसके अलावा आप स्टॉक ऑफ इकोनॉमी ए में पैसा लगाने का सोच रहे हो जिसमें 15% और 30% का रिटर्न मिलेगा, 15% और तीन, 30% का रिटर्न मिल सकता है और दोनों के बीच में कोरिलेशन है 0.3 और रिस्क फ्री रेट है 3%। ये क्यों दिया वो बाद में समझा दूंगा। सबसे पहले मांग क्या रहा है, लिख रहा what percentage of your portfolio should you allocate of stock of economy A. बोले इन दोनों में कितना एलोकेट करोगे या इस इकोनॉमी ए में कितना पैसा ट्रांसफर करोगे ताकि आपका रिटर्न 0.5% से बढ़ जाए। मतलब पहले कितना था सर, पहले हम डेवलप, अ, कंट्री स्टॉक में 10% कमा रहे थे ना, 10.5 कमाए, हमारा एक्सपेक्ट रिटर्न है 10.5। तो बताइए इसमें कितना पैसा रखे, इसमें कितना पैसा रखे। तो सिंपल है, यहाँ मैंने 10.5 ले लिया और यहाँ वेट ऑफ ए और यहाँ वेट ऑफ ए और यहाँ वेट ऑफ बी कर दिया, weight of A weight of B, उसके हिसाब से वेट निकल गया है 0.9 और 0.1। ये सिंपल वाला पार्ट था। दूसरा क्या कह रहा कि इसी वेट के हिसाब से आप स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लीजिए, कोरिलेशन हमको मालूम है तो हमको बड़ा वाला फॉर्मूला लगेगा और वो आ गया 15.57%। That's it. अब तीसरा वाला पॉइंट है ना, इस पॉइंट की वजह से बच्चे परेशान हैं। तीसरे पॉइंट में बोल रहा है कि also show how well the fund will be compensated for the risk, जो रिस्क वो ले रहे हैं बदले में उनको कंपनसेशन कितना मिल रहा है। कहना क्या चाहता है, जो रिस्क ले रहा है उसकी वजह से उनको एक्सेस रिटर्न कितना लेना मिलेगा। It means वो शार्प रेशियो निकालने के लिए बोल रहा है। प्लीज ये वाला पॉइंट याद रखना, यहाँ शार्प रेशियो निकालना है और शार्प रेशियो सबको आता है, एक्सेस रिटर्न मतलब कंपनसेशन डिवाइडेड बाय रिस्क। तीनों का निकाल लिया मैंने, मतलब डेवलप कंट्री पहले जो लगा था और अब पोर्टफोलियो में जो लगा है उसके हिसाब से। और मैं बोल रहा हूँ कि देखो यार शार्प रेशियो इंप्रूव हो गया, ठीक है। तो Modern Portfolio Theory हमारा इतना ही था और बहुत ज़्यादा इसमें मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, कैलकुलेशन ज़्यादा है। और ये लास्ट में एक आध दो क्वेश्चन करवाया, वो थोड़े से टेक्निकल क्वेश्चन है, बाकी सिंपल। तो चले सर CAPM की ओर। यस, CAPM की ओर चल रहे हैं। और Capital Asset Pricing Model, इसमें थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है, लगेगा ही, इसमें Beta Management वगैरह सब है। चलो जी बात करें CAPM की। अ, CAPM में क्या था sir? C Modern Portfolio Theory या मार्कोविट्ज में दिक्कत क्या थी, मार्कोविट्ज में प्रॉब्लम क्या थी कि वो क्या कहता था कि दो स्टॉक में पैसा लगाओ, ठीक है, लेकिन यार आप कितने भी स्टॉक में पैसा लगाओ, अगर मार्केट क्रैश होगा, पूरा मार्केट क्रैश होगा तो पूरा के पूरा पोर्टफोलियो डाउन होगा।
तो यार मार्केट के मार्केट के डाउन होने से, से पोर्टफोलियो डाउन होता है तो उसको हम बोलते थे यार बीटा की वजह से। मार्केट कितने से डाउन हो रहा है उसकी वजह से हमारे स्टॉक में कितना डाउन हो रहा है उसको हम क्या नाम दिए थे, बीटा। तो सीएम पीएम और याद करो मैंने उसको मैंने सिस्टमैटिक रिस्क भी बोला था। हाँ सर आप सिस्टमैटिक रिस्क बोलते थे, मार्केट रिलेटेड रिस्क, यस। तो हमारा यहाँ काम क्या होगा, हमारा काम ये है कि हम एक बार बीटा निकाल ले। बीटा मतलब market related risk, market crash होगा तो ये भी डूबेगा, और इस बीटा को कैसे मैनेज किया जाए, सिस्टमैटिक रिस्क को किस तरह से मैनेज किया जाए, ये पढ़ने वाले हैं। तो CAPM यही बोलता, मैं ज्यादा कहानी बताने के चक्कर में नहीं। ओके सर, तो CAPM सबसे पहले इक्वेशन समझना पड़ेगा कि CAPM इक्वेशन क्या है, या इसको बोलते हैं Security Market Line इक्वेशन क्या है। तो सिंपल सी बात है, CAPM निकलता है K E is equal to R F plus R M minus R F into beta. Simple है, इसमें मुझे ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं है, हमने बहुत डिटेल में डिस्कस कर चुका है। This is Security Market Line, इसी को आप Security Market Line भी बोलते हैं, इसी को CAPM को, ठीक है। ओके सर, तो ये इक्वेशन याद होगी, पर सवाल है बीटा कैसे निकाला जाए। सबसे इंपॉर्टेंट तो बीटा है यार CAPM। और बीटा निकालने के फॉर्मूले आपको दिख रहे होंगे, एक ये वाला फॉर्मूला दिख रहा है आपको, yes, standard deviation of X, standard divided by standard deviation of market into correlation X और मार्केट। वो बोलना क्या चाहता है सर, मार्केट में चेंज होने की वजह से स्टॉक में कितना चेंज होगा, मार्केट में चेंज होने की वजह से स्टॉक में कितना चेंज होगा, मल्टीप्लाई कोरिलेशन से करना है, ज़्यादा मैं रिग्रेशन एनालिसिस पे जा नहीं रहा हूँ। या फिर दूसरा, इसी से हमने कहा कोवेरियंस एक्स और market divided by variance of market. तीसरा फॉर्मूला मैं क्वेश्चन के साथ समझा दे रहा हूँ, हालाँकि वो फॉर्मूला यहीं से है, पर ठीक है, ये सर ये वाला फॉर्मूला थोड़ा सा याद करने में मुश्किल होगी, खैर वो मैं क्वेश्चन के साथ में समझ, ठीक है। पहले सर इस पे हम पहला काम क्या है, पहला काम है कि हम बीटा कैलकुलेशन सीख ले। ओके, तो क्वेश्चन दिख रहा है मिस्टर गुप्ता वाला, यस सर, क्या लिखा जरा देखिए, यस मिस्टर गुप्ता। पहले हम क्या सीख रहे हैं, पहला हम बीटा निकालना सीख रहे हैं, उसके बाद आगे देखेंगे क्या है। तो जो मिस्टर गुप्ता है ये है in the share of R limited, ठीक है, और प्रोबेबिलिटी दिया है सर आर लिमिटेड दिया और मार्केट दिया, मार्केट देना ही चाहिए। मार्केट का मतलब इंडेक्स हो सकता है, सेंसेक्स हो सकता है, निफ्टी हो सकता है। पहले नंबर पे क्या मांगा, पहले नंबर पे सर उन्होंने हमसे मांगा एक्सपेक्टेड रिटर्न, ठीक है, और क्या मांगा है सर, वेरिएंस मांगा है, और इसके अलावा क्या मांगा है, स्टैंडर्ड डेविएशन मांगा है, किसका, आर लिमिटेड का। एक्सपेक्टेड रिटर्न टेबल बना लेंगे, इसके अलावा वेरिएंस ठीक है हो जाएगा, इसके अलावा स्टैंडर्ड डेविएशन निकल जाएगा। फिर वापस एक्सपेक्टेड रिटर्न, वेरिएंस और स्टैंडर्ड डेविएशन मार्केट का, तो सर इसको हम एक्स ले लेते, इसको वाई ले लेते तो काम हो जाएगा कि यस। और उसके बाद क्या मांगा है, बीटा। तो बीटा का हमारे पास फॉर्मूले कौन से सर, एक है standard deviation of X, standard deviation of market into correlation X और मार्केट।
दूसरा कोवेरियंस एक्स और market divided by variance of market. तो मुझे ये ज़्यादा सही लगता है, आप ऐसे भी कर सकते हो, इसमें कोरिलेशन निकालना पड़ेगा। सवाल है टेबल, टेबल दोनों में बनाना पड़ेगा। एक बार टेबल देखें, यस, ये हो गया पी, पी तो लिखना है, एक्स का मतलब मैं किसको ले रहा हूँ, स्टॉक को। तो जो रिटर्न लिखा है तीस पच्चीस चालीस बीस, तीस पच्चीस चालीस बीस वो लिख लिया, प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई किया तो ये सर ये एक्सपेक्टेड रिटर्न आ जाएगा। उसके बाद वेरिएंस निकालिए, ये आप ही ने निकाला था वेरिएंस, और उसके बाद स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एक्स निकल गया। एक्स का मतलब स्टॉक, इसको सर इसको हमने मार्केट माना है तो मार्केट का हमने ये आर एम निकाली है, ठीक है, और फिर वेरिएंस निकाला है किसका, मार्केट का, वेरिएंस ऑफ मार्केट, उसका स्टैंडर्ड डेविएशन निकाला क्योंकि मांगा था क्वेश्चन में। अब हमको क्या निकालना पड़ेगा, covariance x of market, covariance x और मार्केट वो लगेगा ही लगेगा, वो निकाला तो ये आ गया 375% प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई किया। अब सर बीटा निकालने के लिए कोरिलेशन की जरूरत है या नहीं है? जरूरत नहीं है। फॉर्मूला है कोवेरियंस एक्स और market divided by variance of market, तो ये आ गया बीटा पॉइंट एट एट नाइन। तो मेरे ख्याल से इसमें दो फॉर्मूले, दो फॉर्मूले, दो फॉर्मूले बीटा निकालने के हमारे हमसे हो जाएगा, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं जाएगी। कैलकुलेशन आप देख लोगे। दूसरा ये जो क्वेश्चन दिख रहा है ना, क्वेश्चन नंबर थर्टी, इसमें कैरेक्टरिस्टिक लाइन भी है, तो इस क्वेश्चन को अच्छे से समझना पड़ेगा। मैं धीरे कर रहा हूँ इस क्वेश्चन को समझाने के लिए। ओके सर, लिखा the rates of return on security of company X, X का रिटर्न दिया हुआ है दस साल का, याद रखना यहाँ ईयर वाइज दिया है, दस साल का एक्सपेक्टेड रिटर्न दिया है एक्स का। ये एक्स है और ये मार्केट है, और हमें क्या निकालना है, बीटा। यहाँ मैं इस क्वेश्चन में बीटा निकालने का दूसरा फॉर्मूला यूज कर रहा हूँ, हालाँकि आप वो वाला भी फॉर्मूला यूज कर सकते हो जो नॉर्मल फॉर्मूले हैं, मतलब ये वाले फॉर्मूले भी यूज कर सकते हो। कौन कौन से, ये वाला फॉर्मूला भी यूज कर सकते हो, मैं इस फॉर्मूले को यूज कर रहा हूँ, ठीक है। देखिए कि एक बार, यस, तो सर एक्स दिया हुआ है बीस बाईस, मैंने पहले क्या किया सुन लो अच्छे, इसको याद करवा रहा हूँ क्योंकि ज़रूरत पड़ सकती है इसकी। सर एक्स दिया है, मैंने प्रॉपर एक्स यही वाला यहाँ कॉपी कर लिया और मार्केट वाला भी कॉपी कर लिया, कोई दिक्कत की बात है क्या? कोई दिक्कत नहीं। और अब इन दोनों को मैंने मल्टीप्लाई किया, एक्स और मार्केट को मल्टीप्लाई करके यहाँ लिख दिया, और फिर एम स्क्वायर करके यहाँ, एम मतलब ये वाला, इसको स्क्वायर करके यहाँ लिख दिया two one four six, chart column में काम किया। एक्स बार निकाल लिया, एक्स बार निकालना आता है एक सौ पचास डिवाइडेड बाय टेन और एक सौ बीस डिवाइडेड बाय टेन है। अब फॉर्मूले पे आते हैं, फॉर्मूला ध्यान से देखोगे, ये फॉर्मूला दिख रहा है, summation of X M, X का मार्केट के साथ मल्टीप्लाई करके समेशन, वो ऑलरेडी एक्स और एम निकला हुआ है टू वन फाइव सेवन।
और फिर एक्स बार और एम बार को मैंने मल्टीप्लाई करके यहाँ लिखा और मल्टीप्लाई टेन से कर दिया। इट मीन्स मैं क्या करना चाह रहा हूँ यार, यहाँ समझाना मुश्किल है पर बात समझने की कोशिश करना। मैं x minus x bar y minus y bar ही कर रहा हूँ, x minus x bar y minus y bar ही कर रहा हूँ। हालाँकि मैं क्या कह रहा हूँ, मैं डिवाइडेड बाय टेन नहीं कर रहा हूँ, मैं कह, ये कह रहा हूँ मैं पूरा की पूरा ले रहा हूँ। डिवाइडेड बाय टेन आप इसको भी करते, सुनना ध्यान से, आप इसको भी डिवाइडेड बाय टेन करते, इसको भी डिवाइडेड बाय टेन करते, तो मत करो ना यार, डिवाइडेड बाय टेन करके कौन सा हो जाएगा। तो मैंने ये टोटल ले लिया, summation of X M. Okay sir कहाँ गया ये एक्स एम पूरा ले लिया, ऊपर वाला part summation of X M और X minus X bar Y, पर ये तो मैंने डिवाइडेड बाय टेन कर दिया ना, तो चलो इनटू में टेन कर दिया। ओके सर बात समझ में आ गई, ठीक, X minus X bar Y minus Y bar, ठीक है। तो सर क्या कहिए, ये कोवेरियंस निकला मेरा एक्स, कोवेरियंस एक्स और मार्केट, ये कोवेरियंस निकला। और डिवाइडेड बाय मैं क्या करने वाला हूँ sir, divided by variance of market था, यही तो था बीटा का फॉर्मूला। तो वेरिएंस ऑफ मार्केट कैसे निकालते थे sir, M minus M bar, यही तो था। तो मैंने क्या किया, एम, मैंने एम स्क्वायर जो था उसका समेशन कर लिया, ठीक है सर, कोवेरियंस निकाल रहे हो, हाँ वेरिएंस ऑफ मार्केट, तो वेरिएंस ऑफ मार्केट निकलेगा कैसे, एम माइनस एम बार का स्क्वायर, तो एम माइनस एम बार का स्क्वायर, तो स्क्वायर में नहीं किया तो एम स्क्वायर तो ऑलरेडी निकला होगा, यस सर टू वन फोर सिक्स, और एम बार निकला हुआ टेन से मल्टीप्लाई किया। प्लीज मैं अभी यहाँ रटवा रहा हूँ, ये फॉर्मूला काम आ सकता है। ये फॉर्मूला कब लग सकता है, जब ईयर दिया रहेगा तभी ये फॉर्मूला लग सकता है। ओके फिर से बोलूँ बात कैसे किया मैंने बीटा का। ओके सर फिर से देखते हैं बात कैसे की। सबसे पहले ईयर, अ, ईयर तो मालूम है, एक्स लिख दिया, एम लिख दिया, एक्स और एम को मल्टीप्लाई कर दिया और एम स्क्वायर करके यहाँ समेशन कर दिया। अब करना क्या है हमको, ऊपर कोवेरियंस एक्स और एम, तो मैंने समेशन ऑफ एक्स और एम किया और माइनस एक्स बार एम बार कर दिया, ठीक है सर। और फिर ये देख लोगे आप, प्लीज इसको देख लेना। अब दूसरा मांगा कैरेक्टरिस्टिक लाइन, ये इक्वेशन थोड़ा सा मैं लास्ट में समझाता हूं, पर अब क्योंकि रिवीजन आपका हो चुका है तो फटाफट से काम करें। हमें क्या निकालना है सर, हमें निकालना है यहाँ, सुनना ध्यान से सर, एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालने का फॉर्मूला क्या है, expected alpha plus beta R M, ये है फॉर्मूला। अल्फा क्या होता है अभी छोड़ो, बीटा वो क्या कहना चाहता है, बोले देखो ऐसा है कि मार्केट का रिटर्न जो है, जो भी मार्केट का रिटर्न है जो भी होगा उसको बीटा से मल्टीप्लाई कर देंगे तो एक्सपेक्टेड रिटर्न आ जाना चाहिए, बस अल्फा की हमको जरूरत पड़ेगी। ये हम, ये इक्वेशन मैंने कहाँ समझाया था, ये इक्वेशन मैंने आपको कॉर्नर पोर्टफोलियो में समझाया हूँ, पर अब यहाँ खत्म करते इसको, हमारे पास टाइम नहीं है ज़्यादा रिसर्च करने का।
अब यार अल्फा कैसे निकलेगा, याद रखना पहले हमको अल्फा निकालना पड़ेगा। तो अल्फा कैसे निकलेगा, तो सर अल्फा कैसे निकलेगा, सबसे पहले क्या आपने एक्सपेक्ट रिटर्न निकाल चुके ऑलरेडी? ये सर 15% निकाला तो 15 को मैंने यहाँ लिख दिया। क्या बीटा हमको मालूम है? यस। क्या हमको आरएम मालूम है? यस। मार्केट का रिटर्न, तो उसकी मदद से हमने क्या निकाल लिया, अल्फा। अब हमें सब चीज पता है, तो आगे से वाई बार कैसे निकलेगा? क्या अल्फा हमको मालूम है? यस। क्या हमको बीटा मालूम है? यस। क्या हमको आरएम मालूम है? आरएम तो मालूम है, लेकिन मार्केट चेंज होता है ना, तो अगर बोले मार्केट चेंज होगा तो ये चेंज होते जाएगा। बस एक इक्वेशन बना दिया कि, कि, कि स्टॉक का रिटर्न कैसे निकलेगा। तो उन्होंने कहा भैया ऐसा है, स्टॉक का रिटर्न ऐसा, अल्फा हमको पता है, हमको बीटा भी पता है, आरएम चेंज होगा तो मार्केट का स्टॉक का रिटर्न भी चेंज होगा। इसी का नाम उसने कैरेक्टरिस्टिक लाइन लिखा। ये लाइन वाइन की हमको जरूरत पड़नी नहीं है, बस आपको पहले अल्फा निकालना और उसके हिसाब से हमको काम करना। चलिए जी आगे, अब बात किसकी करेंगे सर? अब बात करेंगे हमारा जो काम की चीज़ है वो है Beta Management. Beta Management पे बात होगी। याद रखना भाई, इस इक्वेशन को याद रखना पड़ेगा। सर याद कैसे रखेंगे? पहले, अ, ये तो जो बीटा निकालना है बीटा निकालेंगे, कैरेक्टरिस्टिक लाइन पूछेगा तो बीटा निकालेंगे। उसके बाद सर हमने स्टॉक का रिटर्न तो ऑलरेडी निकाल चुका है, यस। और सर हम इसके मदद से फिर ये बीटा भी मालूम है, आर एम, उसकी मदद से अल्फा निकाल लेंगे। उसके बाद अल्फा को लिख देंगे, उसके बाद बीटा भी लिख देंगे और आर एम लिख देंगे, और ये जो निकलेगा ये वाई बार, वाई बार का मतलब यहाँ स्टॉक का रिटर्न होगा। ठीक है सर, याद हो जाएगा। आगे चल रहा है और बात हो रही है अब Beta Management की। अच्छा टॉपिक है, अच्छे से करना है इसको। चलो जी, Beta Management, Beta Management के लिए ही तो CAPM पढ़े थे। Beta Management में करना क्या है सुनो, और Portfolio Management में भी Beta Management में हालाँकि कम है, और <clears throat> डेरिवेटिव में भी Beta Management है, हालाँकि दोनों का एप्लीकेशन अलग-अलग है। सर होता क्या है Beta Management में? <clears throat> सुनो मेरी बात, Beta Management में क्या होता था पहले समझ लीजिए। Beta Management, आ, हमने पोर्टफोलियो बनाए हैं, पोर्टफोलियो मतलब एक से ज़्यादा स्टॉक्स, यस। और पोर्टफोलियो का जो बीटा है वो बहुत हाई है, ठीक है। Stock A, stock B, stock C, किसी का बीटा ज़्यादा रहा होगा, ज़्यादा रिस्क लेना चाह रहे होगे, किसी का बीटा कम रहा होगा। इस तरह से हमने पोर्टफोलियो बनाया और करीब करीब बीटा आया 1.5, पोर्टफोलियो का बीटा 1.5। और मुझे ऐसा मालूम है कि पोर्टफोलियो बीटा आपको निकालना आता है। ओके सर, पोर्टफोलियो का बीटा निकल गया 1.5।
अब सवाल ये है कि जो पोर्टफोलियो का बीटा निकला है कितना निकला है, यहाँ मेरा मार्कर चल नहीं रहा है, 1.5 दिख रहा होगा ना आपको? यस सर दिख रहा है। हमें सर ऐसा लग रहा है कि फ्यूचर में जो मार्केट है वो डाउन होने वाला है। अगर मार्केट डाउन होगा तो उसकी वजह से मेरा पोर्टफोलियो भी तो गिरेगा, उसको मैनेज करना है। उसको कैसे मैनेज करें भाई? आपके पोर्टफोलियो में कितना स्टॉक है? बोले 4-5 स्टॉक है, उसमें से ढूंढो जिसका बीटा ज्यादा है उसको हटाइए और उसकी जगह ऐसा स्टॉक परचेज कीजिए, अपने पोर्टफोलियो में इंक्लूड कीजिए जिसका बीटा कम हो, तो Portfolio Management कर सकते हैं। एक ये तरीका है। दूसरा और किसके तरह सर, और दूसरा ये तरीका हुआ कि रिस्क फ्री स्टॉक डाल दीजिए, ये इंपॉर्टेंट है। रिस्क फ्री वाला टेक्निकल है, एक स्टॉक को हटा के दूसरा स्टॉक डाल देना इजी है ये, लेकिन जहां रिस्क फ्री इंक्लूड करना है वहां से भी हम बीटा मैनेज कर सकते हैं, ठीक है। और तीसरा किसके थ्रू है? तीसरा स्टॉक इंडेक्स फ्यूचर, वो यहां नहीं पढ़ना, वो डेरिवेटिव में पढ़ूंगा। तो यही Beta Management का है। तो सीधा क्वेश्चन देखिए कि क्वेश्चन देख रहे हैं, क्वेश्चन नंबर 16, अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 16 मिल गया होगा आपको क्वेश्चन नंबर 16। यस सर, एक बार पढ़े। हाँ अच्छा क्वेश्चन है, प्लीज उतना आसान नहीं है जितना आपको दिख रहा होगा। Sir portfolio manager has the following, कितने स्टॉक्स है भैया? 4 स्टॉक्स है, और 4 स्टॉक्स का नाम है एबीसीडी बोल दूं मैं चलेगा, और नंबर ऑफ शेयर्स दिया और मार्केट प्राइस दिया। सर मार्केट प्राइस कब का है? मार्केट प्राइस आज का है, मार्केट प्राइस एक साल बाद का नहीं है। कुछ लोग बच्चे बोलते हैं सर वेट वेट, पता नहीं क्या क्या सोचते हैं, मार्केट प्राइस आज का है, ठीक है। और सर बीटा दिया हुआ है, ठीक है। हमें सबसे पहला बोला है कि Portfolio Beta निकालना है। मेरी प्लीज एक सलाह है कि टेबल बना के ही करें, नहीं तो नंबर कटेगा तो मैं जिम्मेदार नहीं हूं। टेबल बनाकर ही करना। Norm-, normal beta, portfolio beta ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपको निकालना ना आए। और Portfolio Beta निकला 1.108, और Portfolio Beta निकालने का पक्का पक्का क्वेश्चन आने वाला है एग्जाम में, पक्का आने वाला, और कुछ है ही नहीं है तो भाई वो तो करके आना कम से कम, ठीक है सर। पोर्टफोलियो तो बीटा निकल गया, और Portfolio Beta निकला हमारा 1.108, ठीक है। पॉइंट नंबर 2 इंपॉर्टेंट, जो पोर्टफोलियो मैनेजर है, सर दिख नहीं रहा, कोई बात नहीं, जो पोर्टफोलियो मैनेजर है वो रिड्यूस करना चाहते हैं बीटा, और रिड्यूस करके कितना करना चाहते हैं, 0.8। इसको मैंने नाम दिया टारगेट बीटा, इसका नाम क्या है, बीटा ऑफ पोर्टफोलियो। जो पोर्टफोलियो मैनेजर है वो रिड्यूस करके बीटा करना चाहते हैं 0.8, और वो भी किसके थ्रू, रिस्क फ्री के थ्रू, रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट के थ्रू, मतलब रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट मिलाना चाहते हैं अपने पोर्टफोलियो में, तो बताइए कितना रुपये का रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट करें।
एक्स वैक्स लेकर कर सकते हो, उतना टाइम नहीं है। मैंने एक फॉर्मूला दिया है, जब भी रिस्क फ्री वाला मांगेगा तो फॉर्मूला है वेट निकालना है, सॉरी ओके, और वेट का फॉर्मूला, वेट, वेट का target beta divided by beta of portfolio, ये मैंने आपको फॉर्मूला दिया हुआ, target beta divided by beta of portfolio. तो ये वेट आ गया point seven two two zero. अब यहाँ से बात समझने की बात है, अब सर टोटल पोर्टफोलियो हमारा है कितने का? सर बारह लाख का। अब जो वेट आया वो किसका आया? सर वो आया है टोटल, अ, रिस्की स्टॉक का, आपके शेयर्स का, रिस्क फ्री का नहीं। अब स-, अब समझना मेरी बात में क्या कहना चाहता हूँ। दो तरीके हैं, सबसे पहले लिखना बारह लाख। ओके सर बारह लाख रुपया हमने लिखा, सॉरी दिख नहीं रहा होगा, चलो चल जाएगा। बारह लाख रुपए आपने लिखा, इधर कर दूंगी थोड़ा सा। अब यार ये जो वेट निकला है, दिख रहा है आपको वेट, ये जो वेट है सर इसको डिवाइड करना कि मल्टीप्लाई करना, क्योंकि अभी बहुत सारा कॉन्सेप्ट समझाने का टाइम नहीं है, तो सुनना ध्यान से। अगर, अगर, अगर वो कहेगा, क्वेश्चन कहेगा कि साहब हमारे पास जो ये स्टॉक्स है ना, इसमें से हमें कुछ स्टॉक्स बेच देने हैं और उतने ही रुपए के रिस्क फ्री स्टॉक लाना है, मतलब पूरे बारह लाख रुपए का स्टॉक नहीं रखना हमें, उस कंडीशन में इनटू करेंगे point seven two two zero. बात समझने की कोशिश करना। अगर क्वेश्चन ये कह रहा कि आपके पास बारह लाख जैसे वैसे रहने दो और रिस्क फ्री और लेकर आओ, तो फिर बारह लाख जो है वो तो रिस्की स्टॉक है जिसका वेट है point seven two two zero. तो यहां जो निकलेगा यहाँ टोटल, टोटल में निकलेगा और इसमें हम बांट देंगे। बात समझ रहे हो? दो, दो सीन है, दो सीन है, बस ये चीज याद रख लिया दिल खुश हो जाएगा। पहला, अगर क्वेश्चन कहेगा कि बारह लाख में से कुछ स्टॉक्स बेच देंगे तो फिर इतने स्टॉक हमको रखना पड़ेगा, बाकी रिस्क फ्री आ जाएगा। ये मैं डेरिवेटिव में करवाऊंगा। अब भी क्वेश्चन ये कह रहा है कि बस भैया आप रिस्क फ्री स्टॉक को लेकर आओगे तो ये वाला फॉर्मूला लगेगा, बारह लाख को डिवाइड कर देना point seven two two zero से, तो आपको पोर्टफोलियो रखना है इतने का, दिख रहा है आपको, इतने का पोर्टफोलियो रखना है सोलह lakh sixty two thousand fifty rupees. उसमें से बारह लाख तो ऑलरेडी आपके पास ये वाला स्टॉक है, तो रिस्क फ्री जाएगा four six two zero five zero, that's it. यही मैं समझाने की कोशिश कर रहा था। ओके सर हो जाएगा, चलिए आगे। यस याद रहेगा भाई, यस सर। तो सर ठीक है, हो गया ना फिर तो। हमको रिस्क फ्री कितना रखना, पॉइंट नंबर टू में बोला है, तो रिस्क फ्री हमें लिखना रखना चार लाख बासठ हजार पचास का बिल्कुल रखना है। लेकिन प्लीज़ एक मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, हो सकता है आईसीएआई यहाँ पर ना रुके, आईसीएआई ने क्या किया इस क्वेश्चन में, फिर से टेबल बनाया है और फिर से यहाँ जो है ना, यहाँ रिस्क फ्री लिखा है, रिस्क फ्री, और उसको यहाँ डाला है और उसका बीटा जीरो करके और बोला देखो हमारा ना पोर्टफोलियो का बीटा पॉइंट एट आ गया। बात समझना, उसने प्रूव करके बताया, उसने ए बी सी डी वगैरह लिखा और रिस्क फ्री भी लिखा और रिस्क फ्री लिख के यहाँ रिस्क फ्री भी लिखा और रिस्क फ्री का बीटा जीरो होता है और जब वेटेड एवरेज किया तो देखो पॉइंट एट आ गया। तो ये टेबल अगर टाइम मिले तो बना देना, इंस्टीट्यूट ने बनाया है। बोलो हाँ, इस तरह से मैं टेबल की बात कर रहा था। ओके सर, समझ में आ गया। लेकिन दूसरा फिर से, दूसरा इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है। पोर्टफोलियो मैनेजर चाहता है कि बीटा 1.2 मैनेज हो, मतलब अब की बार टारगेट बीटा कितना है, टारगेट बीटा 1.2, फॉर्मूला वही लगेगा, weight of A is equal to target beta divided by beta of portfolio. तो सर वेट आ गया 1.083। क्या आपको इसमें से निकालना नहीं निकालना सर, तो डिवाइड हो जाएगा। डिवाइड होने पे ये आ गया 1108033, दिखा आपको 1108033, ठीक है सर दिख गया। अब क्या करना है सर, इसके बाद बस मल्टीप्लाई कर दीजिए, जैसे पिछले क्वेश्चन में आया था आपका कितना आया था सर 166050, इसको अगर आप ऐसे बांटते ना वेट में, उसी तरह से मैंने यहाँ वेट में बांट दिया इसको, तो 12 लाख रुपए का तो आपके पास रहेगा जो रहेगा, प्लस, और ये देखो वेट क्या माइनस में आ सकता है, यस, अगर वेट अगर एक वन से ज्यादा आया तो एक माइनस में आएगा, ये मैं डिटेल में डिस्कशन कर चुका हूँ आपको। तो सर माइनस में आया तो आप क्या करोगे सर, बोरो करेंगे, और फिर आप क्या करोगे, आप टेबल बना दोगे। ये वाला इंपॉर्टेंट है, यहाँ, यहाँ आप खुद समझो ना यार सर, हम रिस्क फ्री मतलब हम रिस्क ज्यादा लेना चाहते हैं सर, 1.2 रिस्क ज्यादा लेना चाहते हैं, तो भैया एक काम करो और उठा लो रिस्क फ्री पे, दैट्स इट। ठीक है सर, मैंने ये आपको करवा चुका हूँ, इस पे मैं कॉन्सेप्ट नहीं करवा सकता ज़्यादा, ठीक है जी। हाँ बोलो, हाँ चलिए जी आगे, Question नंबर 31, अच्छा क्वेश्चन है, एक बार देखिए Question नंबर 31। अ, नया क्वेश्चन है, एग्जाम में आया था नवंबर 2022 में, एक बार देखते हुए चल रहा है। Beta Management लिखा, messrs Siri limited has a surplus तीन करोड़ रुपए, सॉरी तीन करोड़ रुपए का सरप्लस है भाई, तीन करोड़ रुपए का सरप्लस है, तीन करोड़ रुपया इन्वेस्ट करना है। इन्वेस्ट करने के लिए एस के पी डी सी है और उसका बीटा दिया हुआ है। बोले जो सीरी है वो इन्वेस्ट करना चाहते equal amount in all security, what is the beta of portfolio? Weighted average, simple average beta निकाल लो भाई, बात खत्म। आईसीएआई ने टेबल बना के करवाया है तो हम उसके लिए भी तैयार है। दिख रहा है आपको टेबल, इक्वल अमाउंट, तो ये इक्वल अमाउंट दिख रहा है, सबका वेट दिख रहा है, सबका बीटा दिख रहा है। सर बीटा माइनस में आ सकता है कि बिल्कुल आ सकता है?
अगर आपको लग रहा है बीटा माइनस में नहीं आ सकता है कि आ सकता है, और ये आ गया बीटा ऑफ पोर्टफोलियो पॉइंट नाइन, कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत नहीं सर। आगे चले, पॉइंट नंबर वन में कुछ दिक्कत नहीं। पॉइंट नंबर टू, जो श्री इन्वेस्ट करना चाहती है fifteen percent of its investment in S, sir इसमें पंद्रह परसेंट ठीक है, पंद्रह परसेंट पी में, पंद्रह परसेंट पी, पी ये पंद्रह परसेंट पी और दस परसेंट सी में, टेन परसेंट हो गया सी, और बाकी सब में इक्वल अमाउंट, तो फिर से बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकाल रहा हूँ, तो मेरे ख्याल से ये बच्चों वाला क्वेश्चन है। अमाउंट लिख दिया, नहीं भी लिखोगे तो भी चल जाएगा, वेट के हिसाब से कर लेना, इसको मुझे समझाने की जरूरत है। वन पॉइंट वन फाइव फाइव, ठीक है, तो दूसरे में भी हो गया। तीसरा, तीसरा इंपॉर्टेंट है, if the expected return of market बारह, सर आर एम दिया है बारह एंड बीटा फैक्टर वन, और बीटा दिया है वन, ओहो बीटा मतलब मार्केट का बीटा वन दिया है, नहीं भी देता तो हमको मालूम है मार्केट का बीटा वन है। What will be the portfolio expected return in both the situation given above? Sir अब क्या बोल रहा है, एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना है किसका, पोर्टफोलियो का। अब एक्सपेक्टेड रिटर्न निकलता कैसे सर, सिंपल सी बात है, होता ऐसा था, R F plus R M minus R F into beta, यही होता था। इस क्वेश्चन में पॉइंट नंबर थ्री में उन्होंने कहा भाई देखो हम क्या कहना क्या चाहते हैं, हम आपको ये बताना चाहते हैं कि मार्केट का बीटा है बारह परसेंट, मार्केट का रिटर्न है बारह परसेंट, जिसका बीटा है वन, तो बताओ जिसका अगर पोर्टफोलियो का बीटा पॉइंट नाइन है तो बताओ रिटर्न क्या होगा। आर एफ दिया नहीं है क्वेश्चन में तो फिर हमारे पास ऑप्शन नहीं है आपको मैं, अगर आर एफ नहीं दिया है तो उन्होंने एक्सपेक्ट रिटर्न ऐसे निकाला सिंपल तरीके से, बोले जितना मार्केट का रिटर्न है उसमें बीटा से मल्टीप्लाई कर देना, आपको याद करना पड़ेगा ये चीज। बहुत बच्चे बोलते हैं नहीं सर ठीक है लॉजिकल है तो ठीक है, जिसको लगता है बहुत अच्छी बात है। तो उन्होंने कहा यार बारह, पहले बीटा कितना आया था पॉइंट नाइन एट आया था, नाइन लिखा है मैंने, हालाँकि पॉइंट नाइन एट रहा होगा, तो आ गया इलेवन पॉइंट सेवन सिक्स, और दूसरे में बीटा आया था आया गया थर्टीन पॉइंट एट सिक्स, सिंपल था। Point number four, if the company changes its policy to invest in any three security minimum twenty percent in each of this three security, तीन सिक्योरिटी में पैसा लगाना है, ठीक है, और मिनिमम कितना लगाना है, ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट तो लगाना है, ठीक है सर, ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट लगाना है, यहाँ तक बात समझ में आ रही है। Okay, you are request twenty twenty मतलब एक में सिक्सटी लगा सकते हैं, ट्वेंटी ट्वेंटी फोर्टी सिक्सटी लगा सकते हैं। You are request to advise the company to have right mix of, ठीक है, बताना कि कौन सा है, कैलकुलेट द एक्सपेक्टेड रिटर्न। अगर बुल फेज है, बुल का मतलब क्या लग रहा है सर, मार्केट बढ़ने वाला है। अगर भैया मार्केट बढ़ने वाला है तो साठ परसेंट आप मैक्सिमम एक स्टॉक में लगा सकते हो, तो उस स्टॉक में लगाना जिसका बीटा सबसे ज़्यादा हो, तो उस हिसाब से मुझे डी में कितना लगाना चाहिए, साठ परसेंट, अगर बुल फेज है तो।
और सर बुल फेज है तो 60% तो डी में लगा दिया। उसके बाद 20 20 किसमें लगाएँगे सर? 20% लगा लेना एस में, और उसके बाद बचा हुआ 20 लगा लेना के में, अगर बुल है तो। अगर बीरिश है तो जिसका बीटा कम है उसमें सबसे ज़्यादा। तो सर यहाँ डी में 60, एस में 20, के में 20, एस के डी दिख रहा होगा आपको। और ये लगाया, बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकाला, एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाला, ऐसे इसका भी बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकाला और एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाला। बहुत सारे बच्चों को दिक्कत बस एक ही थी, क्या बीटा नेगेटिव हो सकता है? क्यों नहीं हो सकता भाई, मार्केट बढ़ रहा है, आपका गिर रहा है, म-, आपका पोर्टफोलियो डाउन हो रहा है तो पक्का पक्का निकल सकता है। ठीक है सर। और, और यहाँ एक्सपेक्ट रिटर्न ऑफ मार्केट जो है माइनस फाइव परसेंट है उसके हिसाब से। ठीक है, ओके सर। अभी सोचने समझने का टाइम नहीं कि लॉजिक नहीं सर क्या है, छोड़ो, चलो आगे जल्दी से। क्वेश्चन नंबर 32 भी अच्छा है। Question number 32, mister is having 1 lakh share of K limited, beta of company already दे रखा है 1.40। Mister B financial adviser has suggested, हाँ बोले आप एक काम करो, आप एक के लिमिटेड में क्यों पैसा लगा रहे हो यार, उसकी अपेक्षा आपके पास एल एम एन ओ है तो उसमें भी तो पैसा लगा सकते हो, और कितना परसेंटेज होल्डिंग दिया हुआ है, आर एम दिया 12%, आर एफ दिया 8%। You are required to calculate the following for the present investment and research. ठीक है, प्रेजेंट इन्वेस्टमेंट का बीटा हमको मालूम है क्या? यस, ये निकाला 1.40। और एक्सपेक्ट रिटर्न किसके निकालना है? CAPM के हिसाब से। अगर मार्केट बढ़ जाता है 2.5% से, मतलब 12 की जगह 14.5 कर लेते हैं। अगर गिर जाता है 2.5 से तो 12 की जगह कितना आएगा, 2.5 माइनस करोगे तो, हे भगवान, 12 माइनस 2.5 तो 9.5 कर लेना आ रहा है। अगर नेगेटिव रिटर्न आता है मार्केट का माइनस टू पॉइंट फाइव, ठीक है, देखिए सबसे पहले क्या किया भाई, सबसे पहले Portfolio Beta निकाला, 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 इक्वेशन लगाया, और अभी आर एम 12 है तो 12 के हिसाब से उन्होंने पोर्टफोलियो का रिटर्न निकाला प्रेजेंट सिचुएशन में, और इसके हिसाब से फिर मार्केट बढ़ गया तो उसके हिसाब से निकाल लिया, फिर मार्केट गिर गया तो उसके हिसाब से निकाल लिया, और फिर मार्केट माइनस रिटर्न दे रहा तो उसके हिसाब से भी यहाँ माइनस आ गया। क्वेश्चन सिंपल था, नहीं भी करते तो चल जाता। और कहाँ इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, तो ये किस मैटर पे पूछा भाई, अच्छा इसमें अगर नेगेटिव रिटर्न है तो बताओ कहाँ इन्वेस्टमेंट करना चाहिए जिसका बीटा कम हो। सोचने वाली क्या बात है, ठीक है।
Question नंबर 20, भाई इस क्वेश्चन के लिए तो मैं कुछ नहीं कर सकता, मतलब, मतलब मैं क्या बोलूँ यार, कुछ बोलने लायक ही नहीं। ये क्वेश्चन आप देख लेना, जैसे करना है कर लो, क्योंकि मैंने सजेस्ट किया था बच्चों को कि नहीं यार ऐसे होना चाहिए, तो बच्चों का कहना नहीं वो क्वेश्चन एमटीपी में जो क्वेश्चन डला है वो अलग है। भाई साहब कैसे पता लगाओगे वो अलग है? नहीं उसमें लिखा है सब सब वेटेड एवरेज, उसमें लिखा है सब, तो भाई ठीक है, आप महान, आपको जैसे करना कर सकते हो। मेरी पर्सनल एडवाइस था एमटीपी के हिसाब से कर लेना, पर आप देख सकते हो इस क्वेश्चन को। ये दो क्वेश्चन है जो मैं यहाँ नहीं करवा रहा हूँ, इसके लिए वीडियो डाला है, प्लीज़ देख लेना, नहीं तो जैसा करवाया है वैसे कर लेना। पर एमटीपी का क्वेश्चन अगर आता तो आपको वैसे ही करना पड़ेगा। बाकी इसमें कुछ समझाने वाली बात नहीं है, क्वेश्चन मैं नहीं समझा रहा हूँ, इसमें अभी भी डिस्प्यूट है। अगर मैं ऐसा बताता हूँ आप उल्टा कर लेते हो, मैं जिम्मेदार नहीं रहूँगा। ठीक है, ओके सर। एमटीपी सर आप करवाओगे ना कि एमटीपी, वो मैं करवा दूंगा रिवीजन में, रिवीजन मैं MARATHON में तो सब ले रहा हूँ, आप उसकी चिंता मत करो कि MARATHON में ये लोगे कि नहीं लोगे, सब ले रहा हूँ। But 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 MTP वाला क्वेश्चन आप देखोगे, एमटीपी मैं करवा दूंगा, ये वाला क्वेश्चन आप देख लेना, इस पर मैं ज़्यादा रिस्क नहीं ले रहा। चले आगे, यस। तो सर Beta Management तो हो गया, Beta Management में एज सच कुछ नहीं था। अब बात कर दो क्वेश्चन जो है वो एमटीपी का क्वेश्चन करवाऊंगा, करवाऊंगा MARATHON में सब होगा। लास्ट में, लास्ट जो है ना, लास्ट वाला दिन हम एमटीपी लेते हुए चलेंगे, छोड़ूंगा कुछ नहीं, हर चीज होने वाला है। तो Alpha Calculation & Security Market Line, SML तो वैसे पढ़ चुका है। अल्फा क्या है सर, अल्फा क्या है, अल्फा क्या है, अल्फा क्या है? अल्फा सिंपल सी बात है, आपने किसी कंपनी में पैसा लगाया, मेरे ख्याल से दिख रहा है आपको, कभी-कभी मार्कर ना ऐसा हो जाता है यार। सर किसी कंपनी में पैसा लगाया, किसने लगाया? राम ने। और जो आर एफ आर एम और जो बीटा है ना, इस बीटा को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि इस कंपनी से मुझे 16% चाहिए, चाहिए 16% चाहिए, चाहिए रिस्क को देखते हुए। पर प्रोजेक्शन के हिसाब से, प्रोजेक्शन मतलब वही P one minus P zero etcetera etcetera, वो समझ लीजिए। प्रोजेक्शन के हिसाब से ऐसा लग रहा है कि हमें 10% ही मिलेगा। हमें चाहिए कितना, जितना रिस्क है उसके हिसाब से सर हमें चाहिए 16% पर मिलेगा 10%। क्या हमें पैसा लगाना चाहिए? नहीं लगाना चाहिए।
क्योंकि हमें जो बीटा है उसको देख के 16% चाहिए, इट मीन्स जो है वो तो सर 6% कम मिल रहा है। Yes, this is alpha negative minus six alpha है सर। अल्फा का फॉर्मूला क्या है? E R minus K, that's it. Alpha negative है तो हमें प्रोजेक्ट में पैसा नहीं लगाना चाहिए। इट मीन्स हमें CAPM के हिसाब से के निकालना, फिर इसके हिसाब से ई आर निकालना। इसको मैं नाम चेंज कर दिया, इसको मैंने के ही बोला, ठीक है, और इसका कंपैरिजन कर लेना। सर अगर हम अल्फा नहीं भी निकाले तो भी तो कंपैरिजन कर सकते, कर सकते हो भाई, मैं कब मना कर रहा हूँ। अल्फा निकालोगे तो अल्फा नेगेटिव है तो प्रोजेक्ट में पैसा नहीं लगाएँगे। स्टेप्स लिखवा रखा हूँ, स्टेप्स देख लेना। ये लिखा अंडर प्राइस ओवर प्राइस लिखा, और ये, ये तो सिंपल है। Question नंबर 36 अच्छा क्वेश्चन है, Security Market Line है, प्लीज इसको एक बार देख के चले जाना, देख के चले जाना मतलब देख कर जा रहे हैं हम लोग। करेक्ट ए बी सी और एक्स वाई जेड का दे रखा है डेटा, ए बी सी और एक्स वाई जेड, और लिखा है आर करेक्टली प्राइज्ड, मतलब क्या कहना चाहता है वो, बोल रहा है कि भाई जो ई आर है वो इज इक्वल टू के ई है, करेक्टली प्राइस का मतलब यही। द एक्सपेक्टेड रिटर्न, देखो भाई एक्सपेक्टेड रिटर्न या के ई दिया हुआ है, दोनों का बीटा दिया हुआ है, ठीक है, और Security Market Line डिराइव करने के लिए बोल रहा है, Security Market Line मतलब CAPM, पर उसके लिए हमको आर एम चाहिए और आर एफ चाहिए, वो दोनों चीज़ हमको नहीं है, तो हम लोग साइमल्टेनियस इक्वेशन यूज करके ये काम कर सकते हैं। दिख रहा होगा आपको 19.8 यहाँ लिखा आर एफ और 1.20 एम आर पी, ऐसे 17.10, ठीक है, ये कट गया तो फाइनली एम आर पी आ गया 9, और एम आर पी को मैंने यहाँ पुट कर दिया इक्वेशन नंबर 1 में, तो आर एफ आ गया 9। अब हमारे पास सीधी सीधी बात है, ई आर निकालने का 9 मतलब आर एफ, एम आर पी मतलब 9, और बीटा जो आते जाएगा हम पुट करते जाएँगे, एक्सपेक्टेड रिटर्न निकलते जाएगा, इसी को बोलते हैं Security Market Line S M L. Okay sir, sir एक कैरेक्टरिस्टिक लाइन था, यस, उसमें क्या था सर, उसमें था alpha plus beta R M, sorry beta R M, हालाँकि कैपिटल मार्केट लाइन भी है, पर चलो ठीक है, वो क्वेश्चन आएगा ना तब मैं डिस्कस करूंगा, ठीक है सर। ओके, Question नंबर 17 बीटा का क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, देखना पड़ेगा, देखना पड़ेगा भाई साहब, देखना पड़ेगा सर। पढ़े। The following information are available with respect of Krishna Limited. Krishna Limited की information दे रखा, कृष्णा लिमिटेड। आ, 2012, 13, 14 का कृष्णा लिमिटेड का शेयर प्राइस दिया है, डिविडेंड दिया है, शेयर प्राइस और डिविडेंड दिया है कृष्णा लिमिटेड का। और सर मार्केट का इंडेक्स का प्राइस दे रखा और डिविडेंड ये ले दे रखा और sir return on government bonds दे रखा, और आपको क्या निकालना है, बीटा।
भाई बीटा निकालना हमको आता है, बीटा निकालने का सिंपल सा फॉर्मूला है कोवेरियंस एक्स और market divided by variance of market, यही फॉर्मूला है। बट यार यहाँ सब दे रखा है, सॉरी, तो इस क्वेश्चन में जो मैं बात कर रहा था, मैं क्या बात कर रहा था कि यार ये सब जो दिया हुआ है ये चाहिए मुझे परसेंटेज में, क्योंकि यार अगर मैं कहूँ बीटा का जो भी फॉर्मूला है, जो भी यूज कर रहे हो, इन सब का स्टैंडर्ड डेविएशन तो मुझको चाहिए चाहिए, उसके बिना काम नहीं चलेगा। पर प्रॉब्लम है ये सब दे रखा है रुपीस में, तो सर हमको रिटर्न निकालना पड़ेगा। यस, हमें रिटर्न निकालना पड़ेगा। और मैंने आपको एक बात बता रखा कि जब भी आपको रिटर्न निकालना एनुअल रिटर्न, तो पहले साल का निकलेगा नहीं, क्योंकि कैपिटल एप्रिसिएशन यहाँ से स्टार्ट होगा। तो सबसे पहले मैंने कृष्णा लिमिटेड का क्या निकाला, इसको मैं बोल रहा हूँ एक्स और इसको बोल रहा हूँ मार्केट। तो कृष्णा लिमिटेड का मैंने सबसे पहले निकाला परसेंटेज तीन साल का, 2013, 14, 15। ऐसी मार्केट का भी निकाला परसेंटेज, डिविडेंड अलग से नहीं लिया क्योंकि डिविडेंड ऑलरेडी परसेंटेज में दिया हुआ है, इसलिए पहले मैंने कैपिटल एप्रिसिएशन को परसेंटेज में कन्वर्ट कर दिया और प्लस पाँच परसेंट कर दिया, तो ये आ गया तीन साल का, ठीक है। और आर एफ तो छः है, तो बात खत्म। पहले एक्स, इसको एक्स ले लिया, इसको वाई ले लिया और स्टैंडर्ड डेविएशन वगैरह वो निकाल के भी बीटा निकाला जा सकता है। हालांकि ये ईयर है एक दो तीन, तो मैंने शॉर्टकट वाला फॉर्मूला लगाया। शॉर्टकट में हम करते क्या था, पहले एक्स लिख देते थे, फिर मार्केट लिख लेते थे, फिर एक्स एम लिख लेते थे और मार्केट का स्क्वायर लिखते थे, ऐसा टेबल बनाते थे। और फिर ठीक है सर, फिर यहाँ हमारा एक्स बार निकलता था और फिर यहाँ एम बार निकलता था, और फिर वो वाला फॉर्मूला छोटा वाला वो वाला मैंने यहाँ यूज किया। एक्स लिखा, एम लिखा, एक्स एम लिखा और एम स्क्वायर लिखा। फॉर्मूला हमारा सिंपल सा है, समेशन ऑफ एक्स एम जो कि ये है, और फिर एन एक्स बार और एम बार, एन मतलब नंबर ऑफ ईयर्स, और फिर एम बार स्क्वायर ये हो गया, एम स्क्वायर का समेशन, और फिर ये हो गया, आंसर आ गया बीटा 1.897। अच्छा क्वेश्चन है, प्लीज देख के चले जाना, और भी तरीके पर वो तरीके मैं यहाँ लगाना नहीं चाहता, ठीक है जी। चलिए आगे। ओके, अच्छा ये भी है क्या, अच्छा बोल रहा है स्टेट योर ऑब्जर्वेशन, ये बात तो भगवान मेरी समझ में नहीं आई, ये तो बिल्कुल ही गलत है। उन्होंने क्या किया है सर, देखो हर साल का कृष्णा लिमिटेड का एक्सपेक्टेड रिटर्न निकला, यस, इन्होंने हर साल का के ई निकाला है, CAPM, और उसके बेसिस पर ऑब्जर्वेशन दिया, कोई सेंस नहीं है, रट्टा मारना पड़ेगा। तो इस क्वेश्चन में इन लोगों ने 2013 का रिटर्न तो हमको मालूम है twenty, twelve point two अब CAPM निकाला, CAPM में आरएफ तो हमको पता है, आरएम याद रखना कि भाई साहब यही वाला लेना, फर्स्ट ईयर का ये वाला आरएम लेना, सेकंड ईयर का ये वाला लेना और थर्ड ईयर का ये वाला लेना, गड़बड़ मत करना। और उसके हिसाब से इन्होंने के ई निकाला है। अल्फा निकाले ना निकाले डजेंट मैटर, पर मैंने अल्फा निकाल दिया कि देखो भाई alpha E R minus K E, तो मैंने कहा इस साल हम सेल कर देंगे, इस साल हम बाई करेंगे, इस साल सेल करेंगे, कोई सेंस नहीं है। मैं इस ऑब्जर्वेशन से सहमत ही नहीं हूँ, पर खैर खैर है सर, क्या सहमत हो क्या नहीं हो प्लीज़ मत बताओ, आप स्पीड से रिवीजन करवाइए, बात खत्म। क्वेश्चन नंबर 12 मुझे अच्छा लगता है, अच्छा है, CAPM का क्वेश्चन है, Security Market Line मतलब वो CAPM इक्वेशन वाला क्वेश्चन। देखें, the following information is available in respect of security X. Equilibrium return दिया है, मतलब सर मतलब यही ई आर है और यही के ई है, ठीक है सर, के ई दिया है और मार्केट का रिटर्न दे रखा है 15%। सर दोनों का बराबर मतलब बीटा 1, यस कॉमन सेंस लगाओगे तो बीटा 1, फिर भी आरएफ में ध्यान देना सर, ये 7% ट्रेजरी बॉन्ड है। ट्रेडिंग का मतलब क्या है सर? अभी अभी ट्रेड हो रहा है, अभी ट्रेड हो रहा है मतलब ये करंट मार्केट प्राइस। तो सर बॉन्ड का फेस वैल्यू कुछ नहीं दिया तो मैं सौ डॉलर ले रहा हूँ, तो सौ डॉलर का 7% मतलब सर सात डॉलर हो गया कूपन, कितने पे? 140 पे, तो आरएफ आ गया 5%। यही गलती हो सकती है, इसके अलावा गलती नहीं होगी। ओके सर, और बीटा तो 1 आना ही था, इक्वेशन में रख कर देख लेना, बीटा 1 आ गया, दो चीज तो निकल गई। अब सर वो हमसे मांग क्या रहा, वो हमसे मांग रहा है स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट और standard deviation of stock, standard deviation of market और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ स्टॉक। अब सर बीटा हमको मालूम है, कोवेरियंस दिया है तो हो गया काम। बीटा का फॉर्मूला एक क्या होता था सर, सर कोवेरियंस एक्स और मार्केट दिया और वेरिएंस ऑफ मार्केट निकल जाएगा, ये दिया है, ये दिया है, ये निकल, तो स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट आराम से आ जाएगा 15%। और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट आ गया तो ये 1 दिया है, ये 15 लिख दिया, तो ये तो आ गया बीटा का दूसरा वाला फॉर्मूला। बाकी और भी तरीके से निकाल सकते हो, पर क्वेश्चन अच्छा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 23 अच्छा क्वेश्चन है। और सर ये जो क्वेश्चन है ये कौन सा क्वेश्चन है, ये इम्प्लिसिट बीटा वाला क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, इम्प्लिसिट बीटा वाला क्वेश्चन है। देखिए।
ठीक है, X Y Z has substantial cash flow और बहुत सारी चीज़ें बता रखा है कि यार पर हमारे काम की चीज़ है, क्या मांग रहा है सर। इन्वेस्टमेंट चार जगह किया हुआ है, ठीक है, नंबर ऑफ शेयर से बीटा है, मार्केट प्राइस मतलब करंट मार्केट प्राइस है ये, और एक्सपेक्टेड डिविडेंड यील्ड मतलब कितना कमाओगे ये दिया हुआ है। अ, करंट मार्केट रिटर्न मतलब आर एम दिया है और सर आर एफ भी दिया हुआ है, ठीक है। अब यार इस पॉइंट से मैं परेशान है, calculate the risk of X Y Z, risk निकालना है of short term investment portfolio relative to that of market. सवाल है रिस्क निकालना है पोर्टफोलियो का, तो पोर्टफोलियो का कौन सा रिस्क निकालना है? स्टैंडर्ड डेविएशन हो नहीं सकता, मार्केट से रिलेटेड रिस्क, तो मतलब सर बीटा निकालना, पोर्टफोलियो का बीटा निकालना है। अगर पोर्टफोलियो का बीटा निकालना, इस क्वेश्चन की बात मैं बताऊं कि कहां कंफ्यूजन हुआ था। मुझे ऐसा लगा यार Portfolio Beta निकालना, ठीक है, हर इंडिविजुअल स्टॉक का बीटा दिया हुआ है, पोर्टफोलियो दिया हुआ, पोर्टफोलियो का अमाउंट दिया हुआ है, तो सर वेटेड एवरेज करके काम खत्म करो, that's it. यही लगा था मुझे इस क्वेश्चन में। इस क्वेश्चन को ऐसे नहीं किया गया है, सावधान हो जाइए, ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है। इन्होंने क्या किया है पहले सुनो। उन्होंने कहा भाई साहब ये है हमारी रिटर्न, ठीक है, अगर हम यहां पैसा लगाते हैं तो ये रिटर्न मिलने वाला है और ये हो गया अमाउंट। तो बोले पहले आप एक काम करो, एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो निकालो, CAPM के हिसाब से नहीं, एक्सपेक्टेड डिविडेंड यील्ड के हिसाब से। चलो वही मैंने यहाँ किया है, ये दिख रहा है आपको साठ हजार, अस्सी हजार, एक लाख मल्टीप्लाई किया तो ये अमाउंट आ गया, ये वेट निकाला, ये बीटा, और यहाँ बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकाल लिया है। मुझे लग रहा था कि रिस्क का मतलब यही होता, पर उन्होंने ऐसे नहीं किया, बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकाला, ठीक है आप भी निकालना। फिर उन्होंने क्या किया, ये जो एक्सपेक्ट रिटर्न है 19.5, 24, 17.5 और 26, इसकी मदद से फिर इन्होंने वेट देखकर, ये वाला वेट रहेगा है ना, वेट देखकर एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो निकाला। अब ध्यान से समझना, यहीं से खेल है। अब वो क्या कहना चाहता है, वही कहना चाहता था कि भाई देखो 22.38% की कमाई हो रही है, इसके लिए हम रिस्क लेने को तैयार हैं। तो इसके लिए हम कितना रिस्क लेने को तैयार है, तो उन्होंने एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो यहां लिखा 22.38, R M minus R F, बस बीटा नहीं लिखा और बीटा आ गया 1.42। इसका मतलब वो आपसे ये बताना चाह रहा है कि देखो 22.38% रिटर्न के लिए हम रिस्क लेने को तैयार है, बीटा 1.42।
जबकि बीटा ऑफ पोर्टफोलियो है 1.47, जबकि 1.47 यार ये तो ज्यादा रिस्की हुआ ना भाई, हम मैक्सिमम इतना रिस्क लेने को तैयार हैं, पर रिस्क है 1.47, तो ये कंपैरेटिव ज्यादा रिस्की है। अच्छा क्वेश्चन है, देखना पड़ेगा इसको, एक बार देख लो अपने हिसाब से। वही बता रहा है कि ज़्यादा रिस्की पोर्टफोलियो है क्योंकि एक्चुअल बीटा पोर्टफोलियो ठीक है सर, समझ में आ गया। दूसरा क्या मांग रहा है बताइए, क्या कंपोजिशन चेंज करना चाहिए पोर्टफोलियो का कंपोजिशन। तो इन्होंने क्या किया सुनना ध्यान से। ओके सर हम तैयार हैं। इन्होंने ऐसे किया, इन्होंने कहा भाई एक काम करो, ये है 19.5, यस। अब हम बोले के ई निकालेंगे इसका। अब के ई के लिए हमको आर एफ मालूम है, आर एम मालूम है, बीटा भी मालूम है, तो चलो ना के ई निकालते। के ई निकाला और के ई निकाला और के ई आ गया 20.28 और एक्सपेक्टेड रिटर्न। तो बोले यार ये ओवर प्राइस है, अल्फा हालांकि नहीं निकाला था क्वेश्चन में, आप अल्फा निकाल, निकाल भी लेते हो तो एक एक्स्ट्रा काम ज़्यादा हो गया, ठीक है। ये अगर आप नहीं भी निकालो तो भी आप डिसीजन दे सकते हो कि यार हमें जो है, हमें तो 20.28 चाहिए जबकि मिल रहा सिर्फ 19.5, मतलब नहीं है इसमें पैसा रखना चाहिए, ओवर प्राइस है, ओवर प्राइस है, और ये अंडर प्राइस ओवर प्राइस बता दिया। और उसके हिसाब से बोले ये है अंडर प्राइस भाई, चाहिए कितना, चाहिए 23, मिल कितना रहा है 26, तो बोले ये वाला हमको रखना चाहिए। तो बोले एक काम करो, 1 2 3 बेच दीजिए और चौथा वाले में पैसा लगा दीजिए, ठीक है, हो जाएगा। यस, अच्छा क्वेश्चन था। अ, क्वेश्चन नंबर 24 अच्छा क्वेश्चन है और ऐसे क्वेश्चन होना चाहिए, और इस बार एमटीपी में भी ना इसी क्वेश्चन को बेस लेकर डाला गया है। ये अच्छा क्वेश्चन है, एक बार इसको देखना का बनता है। लिखा suppose one of your HNI client is holding the following portfolio as per his risk, risk के हिसाब से दे रखा पोर्टफोलियो, नंबर ऑफ शेयर्स दे रखा एक हज़ार, एक हज़ार, पाँच सौ, पाँच सौ, और कॉस्ट दे रखा है, डिविडेंड दे रखा, मार्केट प्राइस दे रखा, बीटा दे रखा। Client is in, in some fund, ठीक है। Government of India, estimate the minimum rate of return that your client, minimum rate of return का मतलब हो गया estimate the minimum rate of return that your client would expect from these bonds, keeping in, in view his risk appetite and assuming market return कितना 15.7। मेरी बात समझने की, मुझे बॉन्ड्स में कितना पैसा लगा सकता हूँ, कौन से बॉन्ड्स की बात हो रही है, minimum rate your client would expect from bond keeping in view. Sir ये पीएसयू बॉन्ड की बात नहीं है, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बॉन्ड की। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मतलब वो आपसे क्या कहा चाहता है, रिस्क फ्री रेट चाहता है।
तो सर एक काम करते हैं, हमको आर एम दिया है, हम एक काम करते हैं, हम निकालते हैं एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो, निकल सकता है R F plus R M minus R F into beta, ये इक्वेशन होती है बीटा ऑफ पोर्टफोलियो। तो सर सुनो ना, beta of portfolio weighted average निकल जाएगा, बोलो हाँ हाँ वेटेड एवरेज निकल जाएगा। एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो भी निकाल लेंगे इससे वेटेड एवरेज। और sir R M minus R F, R M हमको मालूम है कि यस 15 पॉइंट ये मालूम है सर, तो आर एफ तो निकल ही जाएगा। तो सर सबसे पहला काम क्या करें, सबसे पहला काम है कि हम वेटेड एवरेज बीटा निकाल ले अगर निकालना हो तो। पर इन्होंने एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो निकाला, कोई दिक्कत की बात नहीं है। कैसे निकलेगा, मल्टीप्लाई किया होगा, यस मल्टीप्लाई किया, कॉस्ट डिविडेंड मालूम है, मार्केट प्राइस भी मालूम है, सबको जोड़ लिया और इससे एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो निकाल लिया। हालाँकि पिछले कुछ क्वेश्चंस में हम इससे आर एम निकालते थे, खैर ये मैंने डिस्कशन किया है। उसके बाद बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकाला, वेटेड एवरेज, और फिर जैसा बोल रहा था वैसे पुट कर दिया, ये मालूम है, और उसके बाद ये पॉइंट फोर लिखा, ये रखा, तो उससे इक्वेशन से आ गया 6.37। ये क्या आ गया आर एफ। ठीक है। Analyse whether his portfolio has outperform the market और नॉट। अगर आर एफ 7% है तो पोर्टफोलियो का रिटर्न क्या आएगा, और पोर्टफोलियो का रिटर्न आ गया 9.828% हमको चाहिए, और पोर्टफोलियो का नि-, रिटर्न निकल रहा है 8.90%। तो चलो ठीक है भाई, हमें चाहिए था इतना, मिल रहा है कम, नहीं सर ये अंडर परफॉर्म है, अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन था। अ, CAPM में पांचवा पॉइंट है एसेट प्राइसिंग। टाइम पास है, एक्चुअल प्राइस है और एक्चुअल प्राइस को थियोरेटिकल प्राइस से कंपैरिजन करना, D one divided by K E minus G, एक जमाने से करे पूरा सिक्योरिटी वैल्यूएशन वैसे ही चल रहा है, बस के ई जो है वो निकालना पड़ सकता है, निकालना ही पड़ेगा CAPM से, CAPM आपको आता है। एक क्वेश्चन देख लेते हैं, अंडर प्राइस ओवर प्राइस आपको पता है। क्वेश्चन नंबर 37 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 37, इन्वेस्टर कितना होल्ड कर रखा है शेयर सर 1000 और fat last company, presently the rate of dividend paid मतलब डी जीरो हो गया, डी जीरो दिया है 2, और शेयर मार्केट में कितने का बिक रहा है 25 रुपए का, ये है सर एक्चुअल प्राइस। और बहुत सारे फैक्टर्स है, ये है एग्जिस्टिंग फैक्टर, ये है रिवाइज्ड फैक्टर। इसके हिसाब से आपको बताना है कि बाई करना है, होल्ड करना है कि सेल करना है और क्यों। पहले क्या किया जाए, पहले एग्जिस्टिंग सिचुएशन की बात करो तो एग्जिस्टिंग सिचुएशन में एग्जिस्टिंग सिचुएशन सर हमको आर एफ मालूम है, ठीक है, मार्केट रिस्क प्रीमियम मालूम है, मार्केट रिस्क प्रीमियम ये दिया है, ठीक है, और बीटा मालूम है, तो हमने के ही निकाला और डी जीरो मालूम है, ग्रोथ रेट यहाँ पाँच परसेंट, उसके प्राइस निकाली है थर्टीन पॉइंट सिक्स फोर और एक्चुअल है पच्चीस। अगर मैं शेयर खरीदूं और शेयर मेरे पास है और फ्यूचर में जो डिविडेंड मिलेगा उसका प्रेजेंट वैल्यू निकाला तो तेरह रुपया चौंसठ पैसा का कमाई है। पच्चीस में बेचो ना यार, ख़त्म करो काम। तो वही लिखा है एग्जिस्टिंग सिचुएशन के हिसाब से शेयर ओवर प्राइस है तो इन्वेस्टर को बेच देना चाहिए। ऐसे उसने रिवाइज का निकाला सारी चीज़ें और रिवाइज सिचुएशन में आ गया thirty six point three three rupees. Hold करो यार, ये पच्चीस रुपया मैं बेचकर क्या मिलेगा, आप होल्ड करके रखो thirty six point three three मिलेगा। ठीक से अब बात करेंगे total risk, systematic risk, unsystematic risk important है, ठीक है। चलो सर तो बात करें अब टोटल रिस्क, सिस्टमैटिक रिस्क और अनसिस्टमैटिक रिस्क। और एक बात तो पक्की है कि इसका जो भी कैलकुलेशन होगा वो किस में होगा सर, वो कैलकुलेशन होता है वेरिएंस में, ये तो बात पक्की है। अ, कुछ फॉर्मूले हैं जो हमको याद रखना पड़ेगा। कॉन्सेप्ट समझा चुका हूँ पर कॉन्सेप्ट पे अभी हम फोकस ना करें। तो सर एक तो है टोटल रिस्क। टोटल रिस्क कुछ नहीं होता भैया, स्टैंडर्ड डेविएशन होता। बस हमें जो कैलकुलेशन करना वो किस में करना, वेरिएंस में कैलकुलेट करना। तो हमेशा हमें वेरिएंस में लेना है टोटल रिस्क, ठीक है। सर सिस्टमैटिक रिस्क क्या होता है? Systematic, this is most important formula. Market मान लो, सुनो बीटा टू है, बीटा है टू और मार्केट दस परसेंट से फ्लक्चुएट होता है तो स्टॉक तो बीस परसेंट से होगा ना भाई। तो beta into standard deviation of market, बस हमें किस में करना है, वेरिएंस में। तो बीटा स्क्वायर और वेरिएंस ऑफ मार्केट, बस इतना याद रखना। सिस्टमैटिक रिस्क मतलब मार्केट से जो बीटा उतना टाइम्स कर देंगे, दैट्स इट, फिर कुछ नहीं है। ये फॉर्मूला आपके लिए इंपॉर्टेंट है, बीटा स्क्वायर और वेरिएंस ऑफ मार्केट। इसके बाद सर अनसिस्टमैटिक रिस्क है। अनसिस्टमैटिक रिस्क क्या होता है, टोटल में से सिस्टमैटिक माइनस कर दो तो अनसिस्टमैटिक रिस्क हो गया। और ये आर स्क्वायर को बोलते हैं coefficient of determination, coefficient of variation नहीं, कोएफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन। और एक रेशियो है, काश आपको ये रेशियो समझ में आ जाए। सर ये रेशियो ये बोलता है हम्म कि टोटल रिस्क से टोटल रिस्क का सिस्टमैटिक रिस्क कितना परसेंटेज है। सपोज सर आर स्क्वायर है पॉइंट सिक्स, इसका मतलब वो बताना चाहता है कि जो सिस्टमैटिक रिस्क है वो सिक्सटी परसेंट है किसका, टोटल रिस्क का। ये फॉर्मूला हो सकता है कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में आपसे पूछ ले, काम का फॉर्मूला, ठीक है। तो सर यहाँ अभी कुछ समझने की बात है क्या? कुछ समझने की बात नहीं, ये वाला पार्ट हो गया simple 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 simple.
ओके, तो ये वाला फॉर्मूला हमारे लिए सबसे बीटा और variance of market, beta square variance of market. तो पोर्टफोलियो में कैसे काम होगा? पोर्टफोलियो में सिस्टमैटिक रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो निकालना हमको, systematic risk of portfolio, systematic risk of portfolio. तो यही तो फॉर्मूला है, बस यहाँ बीटा किसका रहेगा? पोर्टफोलियो का रहेगा, beta square variance of market. अगर पोर्टफोलियो का सिस्टमैटिक रिस्क मांग रहे हो तो बीटा ऑफ पोर्टफोलियो किसका आएगा? पोर्टफोलियो का। टोटल रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो एक तो भाई साहब है मार्कोविट्स जो हम पढ़ रहे थे, और एक होता है शार्प। अब समझ रहे हैं आप ध्यान से, सारी चीजें वही रहेगी, बस कोवेरियंस में दिक्कत है। ये दिख रहा है दोनों। अगर मार्कोविट्स के हिसाब से बात करो तो यहाँ कोवेरियंस है standard deviation of X Y और कोरिलेशन ऑफ एक्स वाई, और शार्प के हिसाब से बात करो तो बीटा ए बीटा बी और वेरिएंस ऑफ मार्केट। अब सर मान लो टोटल रिस्क मांगा है तो हमें कैसे पता लगेगा कि इससे निकालना है कि इससे निकालना है? बेटे जो डेटा दिया है उसके हिसाब से समझ में भी आ जाएगा। एक बात तो पक्की, अगर मार्कोविट्ज से बोला है तो ऐसे निकलेगा, शार्प से बोला है तो ऐसे निकलेगा। और सर अगर कुछ नहीं दिया है तो शार्प से निकाल लेना, बीटा बीटा दिया रहेगा। सर अगर हम्म, इंपॉर्टेंट, सर अगर कोवेरियंस दिया हुआ है तो मत सोचना कि ये मार्कोविट्ज से पूछ रहा है कि शार्प से। कोवेरियंस दिया ना भैया, मल्टीप्लाई करो आंसर निकालो, दैट्स इट। कोवेरियंस दिया हो मार्कोविट्ज और शार्प, फिर सोचेंगे क्या करना है, बात समझने की कोशिश करना, बिल्कुल सिंपल है। ओके, और sir unsystematic risk of portfolio कैसे निकलेगा? एक तो सिंपल है, total risk of portfolio minus systematic risk of portfolio. ये तो अनसिस्टमेटिक रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो आपको लग रहा होगा वेटेड एवरेज, तो आप वेटेड एवरेज के हिसाब से काम करना। हालांकि ये वेटेड एवरेज फॉर्म, अ, है नहीं है, इसके पीछे एक लॉजिक होता है कि यार आपस में कोरिलेशन नहीं होता, पर वो लॉजिक पे अभी हम नहीं जा रहे हैं। Unsystematic risk of A square weight of A square, unsystematic risk of B square weight of B square. तो मुद्दे की बात है कि मेन फॉर्मूला कौन सा? मेन फॉर्मूला यार एक तो ये वाला है भाई, हाँ बोलो, और दूसरा बीटा ए बीटा बी और वेरिएंस ऑफ मार्केट, ये वाला फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है कोवेरियंस का, बाकी सब सिंपल है। क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 43 दिखाई दे रहा होगा आपको। यस सर, इस क्वेश्चन में चार सिक्योरिटी है, बीटा दिया हुआ है, रैंडम एरर मतलब अनसिस्टमैटिक रिस्क दिया है, और यहाँ स्क्वायर नहीं लिखा है, इसका मतलब ये स्टैंडर्ड डेविएशन है, अनसिस्टमैटिक रिस्क, और वेट्स दिया हुआ है। You are required to find out the risk of portfolio. Sir risk of portfolio का मतलब क्या मांग रहा होगा? मतलब सीधी सी बात है, टोटल रिस्क ही मांग रहा है यार। टोटल रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो मांग रहा है अगर मार्केट का स्टैंडर्ड डेविएशन है 18%।
इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाए? सबसे पहले बीटा दिया, वेट दिया, तो बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकल जाएगा। यस सर, वो तो निकल गया बीटा ऑफ पोर्टफोलियो। उसके बाद सर अनसिस्टमेटिक रिस्क दिया है, तो अनसिस्टमेटिक रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो भी निकल सकता है। यस, ये सिस्टमैटिक रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो निकल गया। ठीक है, बीटा किसका लिया मैंने? पोर्टफोलियो का लिया। अनसिस्टमेटिक रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो भी निकल गया, इन दोनों को जोड़ दिया तो टोटल रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो निकल गया। दैट्स इट, यहीं तक हो गया। पर फिर भी मैंने आपको बताया था यार एक काम थोड़ा सा ज़्यादा करेंगे हम लोग, स्टैंडर्ड डेविएशन भी निकाल लिया करेंगे हमेशा, मांगे ना मांगे। तो मैंने इस क्वेश्चन में स्टैंडर्ड डेविएशन भी निकाला। चलें क्वेश्चन नंबर 42, ये भी एक अच्छे क्वेश्चन में से एक है। क्वेश्चन नंबर 42 देखो, study by a mutual fund has revealed the following data in respect of three securities A B C. Standard deviation दिया है, स्टैंडर्ड डेविएशन दिया है, याद रखना, और कोरिलेशन मार्केट के साथ दिया है। भाई सुनो, ये जो है ना, ये कोरिलेशन ए और मार्केट है, ये कोरिलेशन बी और मार्केट है, और ये कोरिलेशन सी और मार्केट है। ए और बी का आपस में कोरिलेशन नहीं दिया है, ठीक है। और सर ये स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट दिया है 15%, ठीक है। What is the sensitivity? Sensitivity का मतलब क्या होता है सर? सेंसिटिविटी का मतलब होता है बीटा। बीटा किसका निकालना है? हर एक स्टॉक का। स्टैंडर्ड डेविएशन ये दिया, ये दिया, कोरिलेशन दिया तो हो जाएगा, बीटा निकल गया। याद है ना ये वाला फॉर्मूला? हाँ सर, ठीक है। इसके बाद कोवेरियंस मांगा। अब सर कोवेरियंस निकालना है तो किसका? कोवेरियंस ए और बी का निकालना है, तो ए बी का कोवेरियंस निकालने का एक तो ये फॉर्मूला, फॉर्मूला हुआ सर, कौन सा फॉर्मूला? एक तो ये हुआ भाई standard deviation of A, standard deviation of market, correlation A और बी, है ना। दूसरा बीटा ए बीटा बी और क्या था, वेरिएंस ऑफ मार्केट। अब सवाल ये है, सॉरी आपको देख नहीं रहा था, अब देखिएगा, हाँ अब देखिएगा, सवाल ये ऐसे निकाले कि ऐसे निकाले भैया, कोरिलेशन ए और बी का नहीं पता है, जो पता है वो यही पता है, beta B, beta A beta B और वेरिएंस ऑफ मार्केट, तो वैसे ही निकालना है, और वैसे ही निकाला, ए बी का निकाल लिया, सॉरी ए बी का निकाल लिया, ए सी का निकाल लिया और बी और सी का निकाल लिया, मतलब point eight, point point one four और फिफ्टीन स्क्वायर करके, ठीक है, ठीक है, पहला पॉइंट हो गया, दूसरा हो गया। Third, what would be the risk of portfolio consisting of all three stocks equally? Risk of portfolio, अगर तीनों स्टॉक में इक्वल पैसा लगाते तो सर वो A plus B plus C square कर दे क्या? हाँ कर सकते हैं।
सर करते हैं फिर तो। स्टैंडर्ड डेविएशन के तीनों को पता है हमको? यस, तीनों को पता है, तो मैंने वही किया। वेरिएंस निकाल रहा हूँ मैं, स्टैंडर्ड डेविएशन नहीं निकाल, स्क्वायर नहीं कर रहा हूँ। तो मैंने twenty square one by three, one third बोला, मतलब इक्वल इक्वल लगाना है ना, one by three, equal three क्यों किया मालूम है ना यार, अब इस टाइम पे ये मत पूछना, इक्वल मतलब one by three, one by three, one by three. और कोवेरियंस तीनों का निकला हुआ है तो ये काम कर दिया। इक्वेशन मैंने आपको बता रखा A plus B plus C square का, तो ये आ गया दो सौ पॉइंट टू फोर, यही निकालना था, पर मैंने स्टैंडर्ड डेविएशन हमेशा निकाल लिया करता हूँ। Okay, what is the beta of portfolio? Beta of portfolio मतलब वेटेड एवरेज, ये बीटा और वेट दिया है क्या, इक्वली बोला है ना, तो एवरेज है one three one three one three, मतलब सर डिवाइडेड बाय थ्री कर दो ना यार सीधा। ओके, मैंने डिवाइडेड बाय थ्री कर दिया तो ये आ गया beta of portfolio. Sir total risk, systematic risk, unsystematic risk of portfolio, तो यार टोटल रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो तो ये वाला है, systematic risk beta of portfolio दिया है और वेरिएंस ऑफ मार्केट मालूम सिस्टमैटिक निकल गया, तो इसमें से ये माइनस कर देंगे तो अनसिस्टमैटिक रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो आ गया, सिंपल है। ओके, क्वेश्चन नंबर 46, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, देखना पड़ेगा ना यार। ओके, फॉलोइंग और risk and return estimate for two stocks दे रखा है, एक्सपेक्ट रिटर्न दोनों स्टॉक का दे रखा है, 14 दिया है और 18 दिया है, बीटा दिया है और स्पेसिफिक स्टैंडर्ड डेविएशन दे रखा है। फिर से बोल रहा हूँ ये वेरिएंस नहीं है, स्टैंडर्ड डेविएशन। ओके, मार्केट का स्टैंडर्ड डेविएशन है 25 और आरएफ दिया है 6। स्टैंडर्ड डेविएशन ए और बी का निकालना, स्टैंडर्ड डेविएशन मतलब टोटल रिस्क, ठीक है सर। बीटा मालूम है, variance of market systematic risk निकल जाएगा, अनसिस्टमेटिक रिस्क है, दोनों को ऐड कर देंगे तो टोटल आ जाएगा, सिंपल है। सिस्टमेटिक रिस्क निकाला हमने पॉइंट एट स्क्वायर और पन-, पच्चीस इंटू पच्चीस, पच्चीस इंटू इक्वल टू छः सौ पच्चीस, तो इन दोनों को ऐड किया चार सौ, नौ सौ और ये थर्टी फाइव स्टैंडर्ड डेविएशन, इसका स्क्वायर करना पड़ेगा, thirty five into equal to plus चार सौ, तो ये सोलह पच्चीस आ गया और स्टैंडर्ड डेविएशन निकालिए, ऐसे इसका भी स्टैंडर्ड डेविएशन निकालिए। सिंपल क्वेश्चन था। Point number 2, suppose a portfolio is to be constructed with the proportion, portfolio बना रहे हैं जिसमें 25% आप लगाओगे ए में, ठीक है सर, 40% आप लगाओगे बी में, भी ठीक है, और ट्रेजरी बिल में लगाओगे 35% जिसका स्टैंडर्ड डेविएशन होता है जीरो, रिस्क तो होता ही नहीं। तो sir A square plus B square plus C square ये जीरो आएगा, plus two into A B combination A का बी के साथ और ए का सी के साथ, ए का सी के साथ तो जीरो हो जाएगा। बस ये तो सिंपल हो गया फिर तो। सबसे पहले मैंने क्या निकाला, एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो मांगा था क्या? Yes sir, expected return of portfolio और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो, ठीक है। तो एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो निकाल लिया, standard deviation of portfolio A square B square C square हो ही नहीं सकता, टू ए बी ही भर होगा। और कोवेरियंस ऐसे निकाला बीटा वाला फॉर्मूले से, तो आंसर आ गया 26.26%। बेहतरीन क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 45 अच्छा क्वेश्चन है, एक बार रीड करते हैं। चलो जी क्वेश्चन नंबर 45 एक बार देखिए। यस, क्वेश्चन नंबर 45 में भाई ए बी सी तीनों दिख रहा है, पोर्टफोलियो का वेट दिया, बीटा दिया, एक्सपेक्ट रिटर्न दिया और टोटल वेरिएंस दे रखा है। बस इसमें खास बात समझना, ये परसेंटेज में नहीं दिया है, इसकी वजह से बहुत ज़्यादा समस्या है। और एक ही चीज़ है जो परसेंटेज में, ये तो रिटर्न है, साथ में स्टैंडर्ड डेविएशन, ये देखो ना रिस्क परसेंटेज में नहीं दिया, ये भर परसेंटेज में है, तो इसको क्या हम 0.10 नहीं कर सकते? कर सकते हैं, कर लेते हैं, बात खत्म। और कोवेरियंस दे रखा है सर, ये कोवेरियंस किसके हिसाब से, शार्प के हिसाब से है कि फिर मार्कोविट्स के हिसाब से, वो चेक कर लेंगे। सबसे पहले Portfolio Beta निकालना है, तो Portfolio Beta तो वेटेड एवरेज हो गया, इसमें तो कोई रोक नहीं सकता हमको, 0.66। रेसिडुअल वेरिएंस निकालना है, मतलब मांगा है अनसिस्टमैटिक रिस्क। टोटल वेरिएंस का मतलब होता है टोटल रिस्क, तो क्या हमें टोटल में से सिस्टमैटिक अगर माइनस कर दे और सिस्टमैटिक के लिए बीटा दिया वेरिएंस ऑफ मार्केट हो जाएगा काम? Yes sir. तो beta square variance of market करके मैंने क्या निकाला, अनसिस्टमैटिक रिस्क, और सबका टोटल रिस्क मालूम है, टोटल से माइनस कर दिया सिस्टमैटिक रिस्क, तो ये कौन सा रिस्क निकल गया, अनसिस्टमैटिक रिस्क निकल गया। ठीक है, पॉइंट नंबर 3 और पॉइंट नंबर 4 में कंफ्यूजन है। आ, एक तो पोर्टफोलियो वेरिएंस निकालना, मतलब टोटल रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो निकालना शार्प से और मार्कोविट्स से। तो सर ये जो कोवेरियंस दिया है ये किसका है? देखो शार्प से फॉर्मूला है बीटा ए बीटा बी और वेरिएंस ऑफ मार्केट। अब बीटा ए है 0.4, बीटा बी है, ए और बी का कोवेरियंस निकाल रहा हूँ 0.5, और वेरिएंस ऑफ मार्केट कितना दिया है 0.10, करके देख लेना। हालांकि ये जो है वो ये नहीं आएगा, it means ये जो दिया है ये कौन सा वाला दिया है, ये मार्कोविट्स वाला दिया है भाई साहब, मार्कोविट्स वाला। सर इसका कहने का तात्पर्य ये हो गया कि अगर कोवेरियंस दिया तो मार्कोविट्स वाला ही होगा, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, मैंने चेक करके देखा जो ये नहीं मिल रहा, मतलब ये वाला जो कौन सा हुआ सर, ये वाला जो हुआ ये शार्प वाला हुआ और ये हो गया मार्कोविट्स वाला। तो पहले शार्प वाले में ये वाला लगेगा फॉर्मूला।
और टोटल रिस्क तो हमको मालूम है, तो चलो काम करें। ओके, ये A square B square C square two A B two A C और टू बी सी, और ये मैंने beta A beta B Sharpe वाला कर लिया, और मार्कोविट्स वाला तो दिया हुआ है, वही उठा कर लिख दिया, आंसर आ गया है, और शार्प वाले से आंसर आ गया है, ठीक है। ओके सर, Question number 40, अ, करना ज़रूरी है, और इसीलिए करना ज़रूरी है भाई क्योंकि ये क्वेश्चन मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में भी दे रखा है, आरटीपी में डला हुआ, आरटीपी या एमटीपी में डला हुआ है, एक बार देखना पड़ेगा, अच्छा क्वेश्चन है। ओके मिस्टर अभिषेक के पास 2 लाख रुपए है, ठीक है भाई, या तो वो पूरा पैसा एक्स में लगा है, या तो पूरा की पूरा पैसा वाई में लगा है, या तो एक पोर्टफोलियो बना दे जिसमें 1,20,000 मतलब 60% एक्स में लगाए और 40% वाई में लगाए, ठीक है। एवरेज एनुअल रिटर्न एक्स और वाई का रिटर्न दे रखा है, रिटर्न का मतलब वो जो कमाते हैं, ठीक। ओके, इसके अलावा एवरेज एनुअल रिटर्न एक्स का दिया है 15% और वाई का दिया है 14%, ठीक है सर। एक्स और वाई का एवरेज एनुअल रिटर्न दे रखा है 15 और 14, और सर रिस्क फ्री दिया है 10% और मार्केट का दिया है 12%। कोवेरियंस दे रखा है एक्स वाई, कोवेरियंस मैट्रिक्स दिया है एक्चुअल में। ओके, एक्स और वाई, एक्स और वाई के बीच का कोवेरियंस देख रखा है सर। मिक्स का मतलब, मिक्स का मतलब भाई मार्केट है या मार्केट, तो एक्स ये क्या है, एक्स और मार्केट के बीच में, और ये वाई और मार्केट के बीच में, और ये मार्केट का स्क्वायर दे रखा है। और सर एक्स का एक्स के साथ तो ये एक्स स्क्वायर होता है, वेरिएंस, कोवेरियंस एक्स का एक्स के साथ नहीं होता। खैर इस मैटर पे चर्चा हो चुकी है सर। पहले वेरिएंस बताना है आपको, रिटर्न किसका, एक्स का, एक्स का वेरिएंस है 4.80, सोचने वाली बात ही नहीं है। और सर वाई का वेरिएंस वाई का वाई के साथ 4.250, और सर मार्केट का मार्केट के साथ तो वो 3.100 दिख रहा होगा आपको। पहला पॉइंट बहुत ज़्यादा आ सकता है एमसीक्यूज, सावधान हो जाओ। ओके सर, पॉइंट नंबर 1 होगा। पॉइंट नंबर 2 बोल रहा है पोर्टफोलियो रिटर्न निकालना। पोर्टफोलियो रिटर्न कैसे निकलेगा भाई? सर ये मालूम है, है ना, 15% और 14%, इसका वेटेड एवरेज करेंगे तो पोर्टफोलियो रिटर्न आ जाएगा। बीटा कैसे निकलेगा? तो Portfolio Beta निकालना है, पर बीटा तो इंडिविजुअल निकालना पड़ेगा। यस, इंडिविजुअल बीटा, और इंडिविजुअल बीटा सर ये कोवेरियंस है divided by variance of market, तो बीटा एक्स का निकल जाएगा, ये वेरिएंस है तो सर बीटा वाई का निकल जाएगा, हो हो जाएगा सर। तो पहले बीटा निकाल लेंगे और फिर हम वेटेड एवरेज कर लेंगे। पहले दो काम तो देखें, पोर्टफोलियो रिटर्न तो वेटेड एवरेज जैसा कि मैंने बोला था, beta covariance, covariance sir beta भी निकल गया, Portfolio Beta भी निकल गया, तीनों काम हो गए। उसके बाद सर पोर्टफोलियो वेरिएंस मांग रहा, पोर्टफोलियो का वेरिएंस मतलब यार ये मांग रहा हमसे टोटल रिस्क। टोटल रिस्क कैसे निकाले, क्या कोवेरिएंस दिया है? यस, इंडिविजुअल स्टॉक का सर ये भी दे दिया, इंडिविजुअल स्टॉक का हमें वेरिएंस दे रखा है और वेट हमको मालूम हो जाएगा, हो जाएगा, हो जाएगा, हो गया, हो गया। 4.8 इंटू पॉइंट सिक्स, 4.25, ये वाला ना यार, 4.8, 4.25 और इसके अलावा बीटा ए, बीटा बी और वेरिएंस ऑफ मार्केट। नहीं बीटा नहीं, यहाँ तो लगेगा नहीं क्योंकि कोवेरिएंस निकाल कर दे दिया, weight of A, weight B और वेरिएंस ऑफ मार्केट। बस मैं आपसे ये कह रहा हूँ वो पोर्टफोलियो वेरिएंस बोल रहा पर कुछ, कुछ पूछा नहीं है, हमें ये चेक भी नहीं करना कि ये किसके हिसाब से है, कि ये मार्कोविट्स के हिसाब से है कि ये शार्प के हिसाब से, डजेंट मैटर। तो पिछले क्वेश्चन में तो चेक किए थे भैया, पिछले क्वेश्चन में उसने दोनों के हिसाब से बोला था ना, इसी वजह से चेक करना पड़ा। अगर वो उसे बोलता पोर्टफोलियो वेरिएंस निकालो, बात खत्म। जैसे इस क्वेश्चन में बोल रहा है सिर्फ पोर्टफोलियो वेरिएंस निकालिए, बात खत्म यार, जो वेरिएंस कोवेरिएंस दिया उसी को उठाकर लिख दिया। अगर वो यहाँ बोलता कि यार आप इसके हिसाब से भी निकालो, इसके हिसाब से निकालो, फिर थोड़ा सा सोचना पड़ता। ठीक है जी, यस। अब पोर्टफोलियो का स्टैंडर्ड डेविएशन निकालने के लिए बोला, पोर्टफोलियो का स्टैंडर्ड डेविएशन तो जो आया होगा उसको इसने स्क्वायर रूट कर दिया होगा, बात खत्म। यस सर, ये कर लिया, ये हो गया 2.115। ठीक है, तो ये वाला पॉइंट हो गया। अब फिर से निकालना एक्सपेक्टेड रिटर्न। अब यहाँ एक बार मेरा दिमाग घुमा, भाई ये जो दिया है ये क्या दिया है, अब क्या एक्सपेक्टेड रिटर्न पूछ रहा है। फिर मन में एक बात और आई कि यहाँ उसने हमको आर एफ और आर एम दिया हुआ है, है ना, आर एफ और आर एम दिया हुआ। अगर आर एफ और आर एम दिया हुआ है सर तो वो हो सकता है सी ए पी एम के हिसाब से पूछ रहा हो। तो हमने क्या किया, हमने सी ए पी एम के हिसाब से निकाल लिया। आर एफ आर एम दिया है, बीटा सबका मालूम है, इसका इसका पोर्टफोलियो का निकाल। इसके बाद उन्होंने सिस्टमैटिक रिस्क पूछा है। सिस्टमैटिक रिस्क तो बीटा हमको मालूम ही है, beta square variance of market, variance of market ये है, तो फिर उसके हिसाब से हमने सिस्टमैटिक रिस्क भी निकाल लिया तीनों का। अनसिस्टमैटिक रिस्क तो टोटल रिस्क निकला ही हुआ है, उसमें से सिस्टमैटिक अनसिस्टमैटिक रिस्क भी आ गया। ठीक है, पॉइंट नंबर 4 वैसे यहाँ का नहीं है, पर पॉइंट नंबर 4 अगर देखोगे ध्यान से तो पॉइंट नंबर 4 में उसने हमसे शार्प रेशियो मांगा है, ट्रेनर रेशियो मांगा और अल्फा मांगा है। Sharpe ratio, Treynor ratio, alpha. Actual में इसका यूज क्यों होता है? इसका यूज होता है परफॉर्मेंस चेक करने के लिए कि कितना कमाया और कितना कमाना चाहिए था। शार्प रेशियो में बेस आता है स्टैंडर्ड डेविएशन, और ट्रेनर रेशियो में जो बेस लिया जाता है बीटा की हर रिस्क, हर रिस्क के पीछे कितना कमा रहे हो। शार्प में क्या बोलता भैया एक्सेस रिटर्न कमा रहे हो तो क्यों आपका डेविएशन कितना था, और ट्रेनर रेशियो क्या बोलता है एक्सेस रिटर्न कमा रहे हो तो बीटा क्या था, माइनस आर एफ होता है। तो ये चीज वैसे MUTUAL FUND में यहाँ दिख रहा है ना, आपने क्या कमाया सर 15 कमाया, आर एफ कितना है 10, डिवाइडेड बाय स्टैंडर्ड डेविएशन नीचे आ जाएगा। आर एफ मतलब जो एक्चुअल में लिखा था, ओके सर तो ये आ गया। और शार्प रेशियो क्या होना चाहिए हाईएस्ट, और highest higher higher Sharpe ratio कहाँ दिख रहा है सर, तो MUTUAL FUND एक्स अच्छा है, पूछा नहीं है। तो ट्रेनर रेशियो में नीचे क्या जाएगा बीटा, और सर अल्फा, अल्फा मतलब वही एवरेज रिटर्न माइनस के ही, और अल्फा जिसका जाता है एवरेज रिटर्न वो जो दिया हुआ था सर कौन सा दिया था ये 15, और के ई आपने निकाला था अभी, के ई कितना है 12.17। भाई सब ये अच्छे से करके चले जाना, इसके भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आ सकते हैं। हालाँकि फिर से समझाऊँगा मैं शार्प रेशो, ट्रेनर रेशो और अल्फा कहाँ, MUTUAL FUND। ओके हम तैयार हो चुके हैं, हमारा CAPM खत्म हुआ, अब ज़्यादा कुछ बचा नहीं है, और अब हम आ गए हैं एपीटी पर, आर्बिट्रेज प्राइसिंग थियरी। दो तीन ही क्वेश्चन है, और इसके बाद पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग के दो क्वेश्चन है, एक वो कर लेंगे, शार्प ऑप्टिमाइजेशन मॉडल कर ही लेंगे ना यार, है ना। ठीक है सर, एपीटी पे आ गए। <clears throat> चलो बात करते हैं arbitrage pricing theory APT. Total मिलाकर तीन ही क्वेश्चन और तीनों ही करेंगे हम लोग। ओके, तो एपीटी क्या होता था, एपीटी CAPM क्या होता था सर, CAPM में हम लोग, अ, रिस्क फ्री लेते थे, बिल्कुल सही। और सर बीटा जो होता था ना, हम्म, अ, मार्केट रिस्क प्रीमियम लेते थे। इट मीन्स, अ, CAPM क्या बोलता था, CAPM सिर्फ और सिर्फ, अ, इकोनॉमी कैप्चर कैसे करता था, सिंगल फैक्टर से, किससे, अ, R M minus R F, मतलब यहाँ मार्केट को बेस लेता था, R M minus R F, M R P निकलता था। और बीटा सिर्फ मार्केट लेते, मार्केट से रिलेटेड रिस्क लेते थे CAPM में, सिंगल फैक्टर लेते थे। पर एपीटी कहता था कि यार आप कैसे एक ही फैक्टर से इकोनॉमी कैप्चर कर सकते हो, जो एक्सपेक्टेड रिटर्न होता है वो सिर्फ <clears throat> मार्केट को बेस लेकर नहीं होता, अ, इन्फ्लेशन भी तो एक फैक्टर है, तो उसका भी तो प्रीमियम लेना चाहिए आपको, इन्फ्लेशन प्रीमियम भी तो लोगे। इसके अलावा जीडीपी भी तो एक फैक्टर है, उस पे भी तो आपको देखना पड़ेगा कि जीडीपी कितना ग्रो हो रहा है। इट मींस आप एक फैक्टर को नहीं ले सकते, मल्टी फैक्टर्स मॉडल जो है एपीटी। ठीक, ओके, तो इक्वेशन वही है, बस यहाँ फैक्टर, जैसे एमआरपी एक फैक्टर है, एमआरपी भी एक फैक्टर है, ऐसे ही बहुत सारे फैक्टर्स हो जाएंगे और उसको बीटा से मल्टीप्लाई कर देंगे। बात समझ में आ रही है? ये कॉन्सेप्ट मैं ना आपको समझा चुका हूँ, इस पे ज़्यादा टाइम बर्बाद नहीं करेंगे। यहाँ आपको बड़े सारे फैक्टर दिया रहेगा, जो भी फैक्टर्स दिया रहेगा उन फैक्टर्स को लेना होगा और उससे रिलेटेड बीटा लेना होगा। सपोज एक क्वेश्चन ले रहा है, क्वेश्चन नंबर 54, ध्यान से देखोगे, क्वेश्चन नंबर 54 दिख रहा होगा, मुझे ऐसा लग रहा है। बोले निर्मल कुमार, अ, उन्होंने जितने भी मार्केट में अवेलेबल स्टॉक्स है उनको चार कैटेगरी में डिवाइड कर दिया, small cap growth, small cap value, large cap growth और लार्ज कैप वैल्यू स्टॉक। ठीक है, निर्मल कुमार ने वेट्स भी दे रखा है मार्केट के हिसाब से, और वेट्स है 25%, 10%, 50%, 15%। फैक्टर 1 एक्चुअल में ये CAPM वाला है, बीटा CAPM वाला, ठीक है। ऐसे ही फैक्टर 2 बुक प्राइस ले रखा है, ऐसे ही फैक्टर 3 इन्फ्लेशन ले रखा है और उसका बीटा दिया है चारों का, और रिस्क प्रीमियम दिया हुआ है, ठीक है, ओके, मांग क्या रहा है, और आरएफ दिया है 4.5%। ठीक है, using APT determine the expect return on market, market का एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना है। भाई साहब हम पहला एक काम करते हैं, दो तीन तरीके से कर सकते हैं इस क्वेश्चन को, पर आईसीएआई जैसे करवाए वैसे करवाए। पहले क्या हम Portfolio Beta निकाल सकते हैं? सर किसका? इस फैक्टर का Portfolio Beta. Yes sir, multiply करते जाएंगे और बीटा ऑफ पोर्टफोलियो निकल जाएगा फैक्टर 1 का, वो मैंने यहाँ निकाला, दिख रहा होगा आपको 0.8, 0.9, ये वाला फैक्टर 0.8, 0.9, 1.165 और 0.85, इस तरह से मल्टीप्लाई किया तो बीटा आ गया 1, और बीटा 1 आना ही चाहिए था क्योंकि मार्केट का बीटा तो 1 ही होता। ऐसे दूसरा फैक्टर उठाया, दूसरा फैक्टर, दूसरा फैक्टर ये दिख रहा बुक प्राइस, उसको भी मैंने वेट से मल्टीप्लाई किया तो फैक्टर 2 का बीटा भी आ गया, ऐसे फैक्टर 3 का बीटा आ गया। ठीक है, मुझे किसका निकालना है? मार्केट का, इसलिए मैंने इस तरह से काम कर दिया क्योंकि मार्केट में ये चार ही टाइप के स्टॉक्स हैं। अब हमारा इक्वेशन क्या आ रहा है, plus factor risk premium 1 into beta 1, beta of portfolio लेंगे, factor risk premium 2 into beta of portfolio 2, factor risk premium 3 into beta of portfolio 3, तो वही मैंने काम कर रखा है और इस हिसाब से मेरा एक्सपेक्टेड रिटर्न किसका आ गया है? मार्केट का। ठीक है, हाँ बोलो, हाँ सर, आगे चलें।
बोले CAPM के हिसाब से आप एक्सपेक्ट रिटर्न निकाल सकते हो कि निकाल सकते? CAPM के हिसाब से एक्सपेक्ट रिटर्न किसका? मार्केट का। तो ये दिख रहा है CAPM, चाहो तो आप इंडिविजुअल रिटर्न निकालो और मल्टीप्लाई कर दीजिए, सबसे अच्छा। दूसरा, इसका तो बीटा निकल चुका है, Portfolio Beta आराम से काम हो सकता है, दो तरीके से निकाल सकते हो। मैंने ऐसे किया है जैसा आईसीएआई ने किया, हर एक का रिटर्न निकाला है किसके हिसाब से, जो CAPM इक्वेशन है ना उसके हिसाब से। इसमें तो हमको कौन सा वाला बीटा लेना पड़ेगा सर? हमको तो यही वाला बीटा लेना पड़ेगा, यही वाला बीटा लेना पड़ेगा, ठीक है। और उसको फिर जो भी रिटर्न निकला उसको वेट से मल्टीप्लाई कर दिया। अल्टरनेटिव सॉल्यूशन पॉसिबल है, आंसर सेम आएगा, ठीक है। वन और टू में तो दिक्कत नहीं। थ्री में ये बोल रहा है मिस्टर निर्मल कुमार एक पोर्टफो-, एक पोर्टफोलियो बनाना चाहता है जिसमें स्मॉल कैप वैल्यू रखेगा। सर स्मॉल कैप वैल्यू कहाँ है ये, और जिसमें लार्ज कैप ग्रोथ रखेगा, लार्ज कैप ग्रोथ ही, बस यही दोनों स्टॉक रखेगा, ठीक है। इन दोनों का बीटा हमको मालूम है पॉइंट नाइन और वन पॉइंट वन सिक्स फाइव। वो ये चाहता है कि टारगेट बीटा वन आ जाए, तो बताओ इसमें कितना पैसा लगा, इसमें कितना पैसा लगा है। तो सिंपल है, मैंने क्या किया होगा सर, आपने ये किया है, टारगेट बीटा रखना है वन, तो point nine into weight of A और ये one minus weight of A, तो वेट ऑफ ए और वेट ऑफ बी दोनों निकल गए। अच्छा क्वेश्चन है, इस टाइप का क्वेश्चन आया था इस अटेम्प्ट में। सर वो क्वेश्चन भी देखेंगे कि देखेंगे वो लास्ट में, ठीक है सर। तीन क्वेश्चन है, तीन में से एक हो गया। Question number fifty five, second question लिखा मिस्टर कपूर, ये क्वेश्चन अच्छा है, टेक्निकल क्वेश्चन है, इसको तो बिना लास्ट में देखे हो ही नहीं सकता था। तो मिस्टर कपूर एक पोर्टफोलियो बनाना चाहता है जिसमें सिक्योरिटी एक्स है, सिक्योरिटी वाई है और रिस्क फ्री है, रिस्क फ्री भी है। फैक्टर वन एक्स और वाई का दे रखा, फैक्टर टू एक्स और वाई का दे रखा, मतलब ये हो गया बीटा। और एक्सपेक्टेड रिटर्न एक्स का है पंद्रह परसेंट और वाई का है ट्वेंटी परसेंट और रिस्क फ्री है टेन परसेंट, ठीक है। It is assume that securities return are generated by two factors, ठीक है। अब पॉइंट नंबर वन अच्छे से पढ़ना, क्या बोल रहा है वो आपसे कह रहा है मिस्टर कपूर के पास एक लाख रुपए है इन्वेस्टमेंट करने के लिए, मतलब खुद का पैसा है एक लाख, बिल्कुल ध्यान से करना इसको। और उन्होंने शॉर्ट सेल कर रखा है पचास हजार वाई का, खुद का है एक लाख और पचास हजार रुपए वाई का शॉर्ट सेल कर रखा है, ठीक है। तो टोटल भाई आपके पास है कितना सर? टोटल हमारे पास हो गया जमा वन लाख फिफ्टी थाउजेंड।
और ये वन लाख फिफ्टी थाउजेंड इन्होंने सिक्योरिटी एक्स में लगा रखा है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। तो अब हमको वेट निकालना पड़ेगा। चलो वेट कैसे निकलेगा ध्यान से समझना। वेट ऑफ एक्स कितना लगेगा, एक्स में कितना लगा रहे हो सर वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, खुद का कितना, हमेशा ऑन फंड नीचे आएगा, ये मैंने पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ। तो सर एक्स का वेट आ गया वन पॉइंट फाइव जीरो, वाई का वेट, वाई क्योंकि शॉर्ट सेल कर रखा है इसलिए माइनस में है, हमेशा ऑन फंड नीचे, और ये आ गया माइनस पॉइंट फाइव। अब वेटेड एवरेज बीटा निकालना है, क्यों सर, क्योंकि उसने मांगा है। मिस्टर कपूर का व्हाट इज द सेंसिटिविटी, मतलब पोर्टफो-, अ, बीटा निकालना, Portfolio Beta. फैक्टर वन, एक्स और वाई, इसमें कितना वेट है वन पॉइंट फाइव और इसमें कितना वेट है पॉइंट सेवन फाइव। तो point seven five, point seven five ये वाला, point seven five into one point five, one point five into minus point five, sorry ये माइनस पॉइंट फाइव है, तो आंसर आ गया पॉइंट थ्री सेवन फाइव। ऐसे ही point six into one point five, one point one zero into minus point five, तो ये आ गया पॉइंट थ्री फाइव। अच्छा टॉपिक, खैर ये तो आप झेल ही लेते कैसे भी। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है point number two. Point number two में बोल रहा है मिस्टर कपूर जो है बोरो करेगा एक लाख रुपए और किस पर, रिस्क फ्री पर, और खुद के पास कितना था एक लाख, टोटल कितना हो गया दो लाख, और इन्वेस्ट करेगा ही borrow along with the original fund, एक लाख खुद का है और रिस्क फ्री का है एक लाख, ये इन्वेस्ट करेगा, टोटल मिलाकर दो लाख। और किस रेशो में इन्वेस्ट करेगा एक्स और वाई में, बोले जिस रेशो में पॉइंट नंबर वन में था, तो पॉइंट नंबर वन में तो वेट था वन पॉइंट फाइव और माइनस पॉइंट फाइव, बोले ऐसे ही वो इन्वेस्ट करेगा। ठीक है, हमने किया एक लाख खुद का है, एक लाख रिस्क फ्री पर बोरो किया, तो टोटल मिलाकर कितना हो गया हमारे पास दो लाख। और वेट ये ऑलरेडी निकला हुआ है, कहाँ से निकला, इसी रेशो में बोला है उसने, ठीक है, तो दो लाख इंटू वन पॉइंट फाइव, तो टोटल मिलाकर इधर कितना हो गया तीन लाख, और ये हो गया माइनस एक लाख। ठीक है, अब हमको वेट निकालना पड़ेगा, मैं वेट निकाल रहा हूँ, एक्स में कितना लगा है, एक्स में सर एक्स में लगा है टोटल तीन लाख, कैसे, ये है दिख रहा है तीन लाख, ये तीन लाख यहाँ का, नीचे हमेशा ऑन फंड आएगा, तो सर थ्री हो गया। और सर वाई में कितना, वाई में माइनस एक लाख, तो माइनस वन हो गया। और रिस्क फ्री पे भी तो है, वो भी तो लिया सर, रिस्क फ्री से एक लाख रुपए उधार लिया है और डिवाइडेड बाय एक लाख, तो ये वेट आ गया। और उसके हिसाब से फिर हमने काम किया। पॉइंट सेवन फाइव क्या है, ये वाला point seven five into three, बोलो हाँ हाँ सर। उसके बाद one point five into minus one, और भी है ना सर, यस, पर उसका वेट तो जीरो है, इसलिए मैंने यहाँ रिस्क फ्री वाला लिखा नहीं। रिस्क फ्री का वेट तो है पर रिस्क फ्री का बीटा तो जीरो होता है, तो ये आ गया पॉइंट सेवन फाइव और पॉइंट सेवन जीरो। ठीक है, What is the expected return premium of factor 2? Sir factor risk premium 2 मांग रहा है। इक्वेशन हमको मालूम है क्या? यस सर, इक्वेशन हमको मालूम है। अब देखो मैंने इक्वेशन लिखा है, यहाँ से आर एफ, सुनना ध्यान से बेटे, सुनना ध्यान से, इक्वेशन क्या है सर? इक्वेशन ये एक्सपेक्टेड रिटर्न दिख रहा है ना आपको, is equal to R F plus factor risk premium 1 into beta 1 plus factor risk premium 2 into beta 2। ये आर एफ मैंने यहाँ से माइनस कर दिया, उस हिसाब से एक्सपेक्टेड रिटर्न कितना था पंद्रह, पन-, फिफ्टीन में से टेन माइनस किया तो पहला वाला कितना आ गया, पहला वाला 5 आ गया। ऐसे ही मैंने यहाँ भी काम किया होगा, फिफ्टीन में से, ट्वेंटी में से टेन माइनस किया तो यहाँ कितना आ गया, यहाँ 10 आ गया। यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं सर। अब फैक्टर रिस्क प्रीमियम 1 हमको मालूम है, फैक्टर रिस्क प्रीमियम हमको दिया नहीं है पर बीटा दिया है, फैक्टर रिस्क प्रीमियम 2 दिया है, बीटा दिया है। अब साइमल्टेनियस इक्वेशन से सॉल्व करोगे तो आपको आता है 1.5 को मैंने ऊपर वाले से मल्टीप्लाई कर दिया और 0.75 को इस इक्वेशन से मल्टीप्लाई कर दिया। एक बात विशेष ध्यान देखना कि यहाँ बच्चों से गड़बड़ी हो रही है, बच्चे जीरो आ रहा है तो बच्चे टेंशन में आ रहा है, तो फैक्टर रिस्क प्रीमियम 2 आ रहा है, सॉल्व करके देख लेना है यार, और फैक्टर रिस्क प्रीमियम 6.67 आ रहा है, और सॉल्व करके इसलिए देख लेना क्योंकि आप ही ने सॉल्व किया है, यहाँ सॉल्व नहीं है मतलब आप ही ने सॉल्व किया था, तो इस इक्वेशन को सॉल्व कर सकते हैं। इस क्वेश्चन में ध्यान रखने वाली बात है ये वाला पार्ट, इस पार्ट में गड़बड़ हो सकता है। क्वेश्चन नंबर 53 तो रटने वाला क्वेश्चन है, कोई सेंस नहीं है इसको सम-, ज़्यादा समझाने का, पर फिर भी मैं आपको कोशिश कर रहा हूँ समझाने। बोले कोई पर्सन है वो इन्वेस्ट करना चाहता है इक्विटी शेयर्स में और 3-4 फैक्टर दे रखे, बहुत सारे फैक्टर दे रखे, और एक्सपेक्टेशन है और एक्चुअल में, मतलब एक्सपेक्टेशन था, जीएनपी की बात करो, इन्फ्लेशन की बात करो कि 5.5% होगा इन्फ्लेशन, पर एक्चुअल में कितना हो गया, 7 हो गया। तो सर ये तो ज़्यादा बढ़ गया। यस, कितने से ज़्यादा बढ़ गया, 1.5 से, तो हमको इन्फ्लेशन प्रीमियम का भी तो मिलना चाहिए। यस, पर बोले इन्फ्लेशन प्रीमियम मिलेगा पर किससे मिलेगा, बोले जितना इन्फ्लेशन बढ़ता है ना उससे 1.75 टाइम्स ज़्यादा आपको मिलना चाहिए। तो मैंने क्या किया, जो भी डिफरेंस निकल रहा है, डिफरेंस किससे करोगे, एक्चुअल माइनस हम क्या चाहते थे हो गया ये, तो वो जो भी डिफरेंस है वो आपको मिलेगा और उसको बीटा से मल्टीप्लाई कर दोगे तो उतना टाइम्स मिलेगा। ये आ गया, और इसके बाद हम आर एफ प्लस तो करना ही करना है, तो ये आ गया रिटर्न। अ, इसमें आपका नॉलेज या आप क्या चाहते हो मैं नहीं चाहता, बहुत ज़्यादा डिस्कशन हुआ है क्लास में, आपको ऐसे ही करना, ठीक। ये था एपीटी। एपीटी का और एक क्वेश्चन आया था इस अटेम्प्ट में, जो शायद मैं आखिरी दिन डिस्कस करूंगा, अभी जरूरत नहीं है। आखिरी दिन लास्ट में जो बचे हुए क्वेश्चन है जो इधर उधर है वो सारे डिस्कशन हो चुके, ठीक है जी, ओके।
अब बात करते हैं पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग। एपीटी इतना ही था, अगर देखा जाए तो पोर्टफोलियो हमारा खत्म हो चुका है, पर एक दो टॉपिक है, एक पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग है वो करवाना है मुझे, और इसके अलावा शार्प ऑप्टिमाइजेशन मॉडल वो भी एक बार डिस्कशन तो कर लेंगे। पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग या पोर्टफोलियो रिवीजन, एक है buy and hold strategy. Buy and hold में क्या होता था सर? बाय एंड होल्ड में कुछ है ही नहीं है। कुछ पैसा हम डेट में डालते थे, कुछ पैसा हम इक्विटी में डालते थे और डाल के रख देते थे, कुछ नहीं करते थे। कांस्टेंट रेशियो प्लान में क्या होता था? कांस्टेंट रेशियो प्लान, इसमें होता क्या था, आपने इक्विटी और बॉन्ड्स में डाल दिया, ठीक है, और फिर कुछ समय बाद जब हमको ऐसा लग रहा कि मार्केट कम होने वाला है या मार्केट बढ़ने वाला है, तो हम वापस अपना जो पोर्टफोलियो है उसमें इक्विटी बेच देते थे, बॉन्ड्स खरीद लेते थे, या बॉन्ड्स बेचते थे इक्विटी खरीद लेते थे। शर्त ये होता था कि बॉन्ड्स और इक्विटी में जब भी रिवीजन करते थे इन दोनों में बराबर पैसा लगना चाहिए। कांस्टेंट रेशियो प्लान में इन दोनों में पैसा बराबर लगना चाहिए, याद रखना, कांस्टेंट दोनों में इक्वल। जब भी आप रिवीजन करोगे, जब भी सोचोगे नहीं यार आप रिवाइज करना है, तो आपको वो दोनों इक्वल रखना पड़ेगा, कांस्टेंट रेशियो। और सीपीपीआई क्या होता था वो मैं बाद में बता दूंगा। एक क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन है, तो दोनों क्वेश्चन, एक क्वेश्चन जो है वो इन दोनों को मिलाकर और एक क्वेश्चन अलग है, इस तरह से दो क्वेश्चन है, वो डिस्कस कर लें क्या? यस। Question number 56, miss Sunidhi वाला क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये था, मिस सुनिधि जो है, हम्म, वो क्या कर रहे थे, वो इक्विटी फंड में इन्वेस्टमेंट कर रहे थे, ठीक है, और गेन या लॉस कंपैरिजन कर रहे थे, मतलब कौन से बाय एंड होल्ड स्ट्रेटजी से कंपैरिजन करना था, ठीक है। The fund consist equity only and the ending NAV दिया हुआ है, ठीक है जी, दिसंबर जनवरी ये एनएवी दे रखा है। एज्यूम सुनिधि हैड इन्वेस्टेड, सुनिधि ने 2 लाख रुपए खर्च किया और इक्वल पैसा लगा रहा है, लगा रही है किस किस में, इक्विटी में और बॉन्ड्स में। इक्वल मतलब 2 लाख को डिवाइड कर दिया तो कितना कितना आ गया सर, एक लाख, एक लाख रुपए, 1 लाख इन्होंने बॉन्ड्स में लगाया, 1 लाख रुपए आपने इक्विटी में लगाया। दिस इज कांस्टेंट मिक्स, ठीक है। और रीबैलेंसिंग कब किया जाता है, बोले जब एनएवी पिछले एनएवी से, एनएवी जो है वो पिछले एनएवी से पंद्रह फिफ्टीन परसेंट अप होता है, डाउन होता है, तब रीबैलेंसिंग होगा। तो आपको वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो बताना है, कौन से कांस्टेंट रेशियो के हिसाब से और बाय एंड होल्ड के हिसाब से। बाय एंड होल्ड में कुछ नहीं है, सबसे पहले कांस्टेंट रेशियो की बात करें, ये टेबल आपको समझना पड़ेगा अच्छे से। आ, सिंपल सी बात है सर, पहले ये टेबल, ये आ गया, टेबल दिख रहा है आपको, यस, समझ लेते हैं, सॉरी।
हाँ जी, आपको दिख रहा होगा, यस सर, ये दो लाख रुपए इन्वेस्टमेंट किया। अब दो लाख में से एक लाख रुपए बॉन्ड्स में, एक लाख रुपए इक्विटी में। मैं बात किसकी कर रहा हूँ? मैं बात कर रहा हूँ कांस्टेंट रेशो प्लान। अब यहाँ एक काम करना, एक्शन का एक कॉलम हो जाएगा, एक आएगा बैलेंस। आपको ये देखना कि आपने यूनिट्स कितना खरीदा। सर जब आपने यूनिट्स खरीदा तो चालीस रुपये था, तो एक लाख डिवाइडेड बाय चालीस, सर पच्चीस सौ यूनिट्स खरीदा, ठीक है। उसके बाद रेट कौन सा हो गया सर? उसके बाद रेट हो गया ट्वेंटी फाइव। तो चेक करो क्या इंक्रीज या डिक्रीज हो गया, चालीस माइनस पंद्रह परसेंट, थर्टी फोर तक नहीं करते, पर सर पच्चीस हो गया तो करना पड़ेगा रीबैलेंसिंग। अब रीबैलेंसिंग ध्यान से समझना क्या करेगा। सबसे पहले आपके पास यूनिट्स कितना था पच्चीस सौ, रेट हो गया ट्वेंटी फाइव, तो देखो इक्विटी कितने का है, पच्चीस सौ into twenty five, sir equity है सिक्सटी टू फाइव हंड्रेड का, बॉन्ड्स तो एक लाख का, तो आपके पास टोटल बैलेंस है one sixty two five hundred. अब इसको रीबैलेंसिंग करोगे ना तो one sixty two five hundred divided by two कर देना, eight one two five zero, eight one two five zero. इसका मतलब बॉन्ड में तो नहीं, इक्विटी चेक करना सर, सिक्सटी टू फाइव हंड्रेड से एट वन टू फाइव जीरो हो गया, मतलब पैसा आपने डाला इक्विटी में, eight one two five zero minus sixty two five hundred divided by अठारह हजार सात सौ पचास रुपये शिफ्ट हो गए, डिवाइडेड बाय पच्चीस, तो आपने सात सौ पचास यूनिट्स और खरीदा तो आपके पास हो गया तीन हजार दो सौ पचास यूनिट्स, ठीक, ओके सर। फिर एनएवी हो गई थर्टी सिक्स, तो थर्टी सिक्स पे पहुंच गए। अब चेक करो ट्वेंटी फाइव प्लस पंद्रह परसेंट, twenty eight point seven five तक हम रीबैलेंसिंग नहीं कर सकते, पर ये तो बहुत ही बढ़ गया, तो अब करना तो पड़ेगा। पर हमें सबसे पहले देख लेते हैं कि यूनिट्स, सर बॉन्ड्स का तो उतना रहेगा, अ, हमारे पास था तीन हज़ार दो सौ पचास यूनिट, थर्टी सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, तीन हज़ार दो सौ पचास इंटू थर्टी सिक्स, तो सर एक लाख सत्रह हज़ार, तो टोटल मिलाकर पोर्टफोलियो ये हो गया। अब इसको अब रीबैलेंसिंग करना है तो डिवाइडेड बाय टू कर लो, one ninety eight two five zero divided by two, तो nine nine one two five, nine nine one two five. अब यहाँ चेक करो कि क्या हुआ सर, हमने बेच दिया एक लाख सत्रह हज़ार था minus nine nine one two five, तो हमने बेचा सत्रह हज़ार आठ सौ पचहत्तर का, कितने के हिसाब से thirty six divided by thirty six, तो हमने four ninety six point five three units बेचा है। याद रखना यूनिट्स को राउंडेड ऑफ मत करना। तो अब यूनिट्स हमारे पास तीन हज़ार दो सौ पचास में से इतना बेचा तो इतना बचा। अब सर अगला एनएवी कितना हो गया, अगला एनएवी हो गया थर्टी टू, तो एक बार चेक कर ले, थर्टी सिक्स माइनस पंद्रह परसेंट थर्टी पॉइंट, तो रीबैलेंसिंग की ज़रूरत तो नहीं है पर कैलकुलेशन तो करना पड़ेगा। थर्टी टू हुआ तो ये जो यूनिट से इसको मल्टीप्लाई कर दिया मैंने थर्टी टू से, Two seven five three point four seven into thirty two, तो ये आ गया eight eight one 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 point zero four, और ये है पर रीबैलेंसिंग नहीं करेंगे। फिर थर्टी एट हो गया तो फिर थर्टी टू प्लस पंद्रह परसेंट, तो थर्टी सिक्स पॉइंट एट तक अलाउ था, पर थर्टी एट हो गया तो रीबैलेंसिंग करना पड़ेगा। और फिर जैसे कर रहे थे वैसे करोगे। मेरे ख्याल से खूब प्रैक्टिस किया इस पर। फाइनली हमारा जो बैलेंस आ गया पोर्टफोलियो का, ये आ गया two four zero six four seven. Okay, जबकि बाय एंड होल्ड में मैं हालांकि इस पॉइंट से ज़्यादा खुश नहीं कि वो पूरा की पूरा पैसा इक्विटी में डाल रहा है, लेकिन बाय एंड होल्ड में ऐसा नहीं होता। पर खैर जो भी होता हो, दो लाख डिवाइडेड बाय चालीस तो कितना यूनिट्स है, पाँच हज़ार यूनिट्स, उसको मल्टीप्लाई कर दिया फिफ्टी टू से तो दो लाख साठ हज़ार। हालांकि मैं ऐसे करता, दो लाख में से एक लाख रुपए बॉन्ड में पड़ा रहेगा और एक लाख डिवाइडेड बाय चालीस तो पच्चीस सौ यूनिट्स, और पच्चीस सौ को मल्टीप्लाई कर दूंगा लास्ट में फिफ्टी टू, पच्चीस सौ इंटू फिफ्टी टू, तो बाय एंड होल्ड में जो मेरा वैल्यू आ रहा है वो आ रहा है दो लाख तीस हज़ार रुपये। एक्चुअल में बाय एंड होल्ड ये है, आप दोनों करके आ जाना। वैसे बाय एंड होल्ड में फिर से बता रहा हूँ, थियोरी के हिसाब से फिफ्टी फिफ्टी परसेंट डालना चाहिए, ठीक है। तो पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग का ये क्वेश्चन था, और एक ये क्वेश्चन था सीपीपीआई। सीपीपीआई में आपके लिए फॉर्मूला, मेरी बात समझना कि फॉर्मूला क्या है। सीपीपीआई में होता क्या है, सीपीपीआई में होता क्या है कि मान लो मेरे पास कोई पैसा लेकर आया और बोलता है कि यार आपको कहाँ लगाना है पैसा। मैंने कहा मैं कहाँ लगाऊं बताओ, तो बोले सुनो, मन से बोल रहा हूँ, मन से कुछ समझाने के लिए। बोले ऐसा है कि हम दे रहे हैं आपको पाँच लाख रुपए। मैंने कहा ठीक है जी, पाँच लाख रुपए दे रहे हैं। मैंने कहा कितना? बोले आप इक्विटी में पैसा लगा सकता हूँ क्या? बोले लगा सकते हो। मैंने कहा कितना लगा सकता हूँ? बोले भाई, मैंने कहा एक बात बताओ, बुरा से बुरा हुआ आपको मिनिमम कितना वापस चाहिए? बोले फ्लोर वैल्यू, फ्लोर। बोले मार्केट दस परसेंट से गिरने वाला है, तो बोले किसी भी हालत में मुझे एक महीने बाद पचास हजार रुपए तो दे ही देना भाई, पचास हजार रुपए, या फिर पचास हजार रुपए का लॉस बियर करने को तैयार हो। फिर से बोल रहा हूँ, फिर से सॉरी, टोटल पैसा कितना दे रहा? पांच लाख। बोले मार्केट दस परसेंट से गिरेगा, मेरा ये अनुमान है। तो बोले मार्केट गिरेगा तो आपको भी लॉस होगा। मैंने कहा हाँ ठीक है। बोले लॉस होने के बाद भी किसी भी हालत में मुझे चार लाख पचास हजार रुपए तो मिलना ही चाहिए, चार लाख पचास हजार मिलना ही चाहिए। दिस इज फ्लोर वैल्यू, इसको बोलते हैं फ्लोर वैल्यू। किसी भी हालत में मार्केट पचास हजार से गिरेगा ना, आपका भी पचास हजार गिर जाए कोई दिक्कत नहीं, पर मुझे साढ़े चार लाख रुपए चाहिए।
और मैंने कहा यार मुझे इक्विटी में पैसा लगाना है, बोले हाँ आप पचास हज़ार लगा लो। मैं यार इतना तो बुरा नहीं है कि इक्विटी में पचास हज़ार लगा दूं और लास्ट में जीरो हो जाए। बोले यार एक काम करता हूँ मल्टीप्लायर, और मल्टीप्लायर मैं सोच रहा हूँ कि यार टू ले लिया जाए, ये कुछ भी हो सकता है। तो मैंने टू ले लिया। It means मैं सामने वाले ने तो मुझे बोला है कि आप पचास हज़ार में खेल सकते हो, पर मैं एक लाख में खेलूंगा। क्यों? क्योंकि मुझे मालूम है मैं जीरो नहीं होने दूंगा। ठीक है, तो इस तरह से इक्विटी में पैसा लगेगा और बचा हुआ बॉन्ड्स में लगेगा और फिर उसका रीबैलेंसिंग होते रहेगा। क्वेश्चन के माध्यम से समझा रहा हूं मैं। Question number 58, portfolio rebalancing का क्वेश्चन है, देखिए एक बार। यस सर, तो लिखा इंदिरा के पास कितना रुपया है, तीन लाख, इसको बोलते हैं एसेट्स, तीन लाख रुपए। She wants to invest share market with rebalancing target after ten days to start with a for a period of one month from now. बोले हम हर दस दस दिन में रीबैलेंसिंग करेंगे। ठीक है भाई, अभी निफ्टी कितना है, पाँच हज़ार तीन सौ छब्बीस, अभी है निफ्टी पाँच हज़ार तीन सौ छब्बीस और हमें अनुमान है कि ये four seven nine three point four zero हो सकता है एक महीने बाद। वो आपसे ये कहता है कि ये निकालो कि मार्केट निफ्टी कितने परसेंटेज से गिर सकता है, और वो हमने निकाला निफ्टी 5326 से 4793 हो सकता है, मतलब निफ्टी कितने परसेंट से गिर सकता है, निफ्टी 10% से गिर सकता है। It means जो तीन लाख है तीस हजार रुपए तक कोई दिक्कत नहीं है, मतलब हमें फ्लोर वैल्यू निकाली है दो लाख सत्तर हजार सामने वाले को चाहिए चाहिए किसी भी हालत में। हमने कहा ठीक है, आगे चलें। यस, दो लाख सत्तर हजार फ्लोर वैल्यू आ गई, फ्लोर मुझको चाहिए था, फ्लोर मिल गया दो लाख सत्तर हजार। Uh, she wants to note, uh, as to how should rebalance her portfolio और मल्टीप्लायर में कितना ले लेना, टू। ये मल्टीप्लायर दिया रहेगा क्वेश्चन में, ज़्यादा दिमाग मत चलाओ इस पे। अब बताओ शुरू में आप कितना इक्विटी में डालोगे, कितना डेट में डालोगे। ठीक है, तो सबसे पहले इक्विटी में कितना डालोगे, टू तो लिखना ही है हमको। ठीक है, तीन लाख माइनस दो सत्तर, सामने वाले ने कितना बोला था, तीस हज़ार में खेल सकते हो, हम डबल में खेलेंगे तो हम साठ हज़ार रुपये इक्विटी में लगा देंगे और बचा हुआ पैसा कहाँ लगा देंगे, डेट में लगा देंगे आज। ठीक है, यहाँ तो कोई प्रॉब्लम है क्या, यहाँ तो कोई प्रॉब्लम। अब वो बोल रहा है दस दिन बाद मान लो निफ्टी हो गया five one two two point nine six और यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है कि जिस रेशो में निफ्टी बढ़ेगा या कम होगा उसी रेशो में आपका पोर्टफोलियो का वैल्यू भी चेंज होगा, मतलब यूनिटरी मेथड। आज निफ्टी कितना था, फाइव थ्री टू सिक्स, दिख रहा है आपको।
आज निफ्टी था 5326 और निफ्टी कितना हो गया 5122। सर निफ्टी तो गिरा, तो निफ्टी गिरा तो 60,000 लगाया था आपने इक्विटी में और ये हो गया 5326 था तब आपने लगाया था और हो गया 5122.96। आप परसेंटेज निकाल के भी कर सकते हो। तो सर इक्विटी ये हो गया और बॉन्ड्स में तो 2,40,000 है ही 10 दिन बाद, तो टोटल आपके पास एसेट्स इतना हो गया। अब फिर रीबैलेंसिंग कर रहे हैं हम लोग, और रीबैलेंसिंग कैसे कर रहे हैं, टू नाइन ये टोटल एसेट्स है और आपको फ्लोर में चेंज नहीं होगा, फ्लोर 2,70,000 है, मल्टीप्लाई 2 से किया तो हम इक्विटी में अब लगाएंगे 55426 और जितना है उसमें से इतना माइनस कर देंगे तो बचा हुआ किसमें लगा देंगे, बॉन्ड्स में। ठीक, आगे क्या बोल रहा है, बोल रहा है अब निफ्टी हो गया 5539.04। फिर यूनिटरी मेथड, जब ये था तब हमारा वैल्यू कितना था 55426, ये इक्विटी का वैल्यू था उस समय निफ्टी था ये, अब हो गया निफ्टी ये, तो इक्विटी का वैल्यू ये हो गया, बॉन्ड्स का वैल्यू तो ये पहले से निकला हुआ है, तो टोटल एसेट्स इतना हो गया। अब रीबैलेंसिंग करें, यस, और रीबैलेंसिंग किया मैंने तो rebalancing assets minus floor into 2, तो इतना इक्विटी में जा रहा है और इतना डेट में जा रहा है। तो धीरे धीरे देखो, ध्यान से अगर देखोगे, जब इक्विटी गिरा, ध्यान से समझ, जब इक्विटी डाउन हुआ, यहाँ इक्विटी डाउन हुआ ना यार, यस, तो आपने क्या किया सर, इक्विटी हमने बेच दिया, जो गिर रहा है उसको तो हम बेचेंगे बेचेंगे। और फिर इक्विटी क्या हुआ सर, बढ़ा, जैसे इक्विटी बढ़ा तो आपने यहाँ से यहाँ शिफ्ट हो गया। ये आपको लिखना पड़ेगा कि आपने जो पहला 10 दिन है उसमें कहाँ से इक्विटी से इक्विटी का पैसा बेच के डेट में शिफ्ट कर दिया, इक्विटी टू डेट में डाल दिया। और दूसरे में जैसे ही इक्विटी बढ़ा तो आपने इक्विटी और खरीद लिया, ठीक है, मतलब डेट्स टू इक्विटी में आपने शिफ्ट कर दिया। लॉजिक है, कॉन्सेप्ट है, कॉन्सेप्ट समझाया हूँ रेगुलर क्लास में, अभी टाइम नहीं है क्वेश्चन बनाने में, ठीक है जी, ओके। तो मेरे ख्याल से पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग खत्म हो गया। अब बस एक है शार्प ऑप्टिमाइजेशन मॉडल, जिसका दिल नहीं है वो छोड़ के MUTUAL FUND में चल सकता है, मैं करवाते हुए चलता हूँ, ठीक है जी, पूरा ही कर ले। तो अब बात करते हैं हम शार्प ऑप्टिमाइजेशन मॉडल। हम्म, सर कॉन्सेप्ट क्या है, कॉन्सेप्ट सब बाद में समझेंगे, सबसे पहले एक क्वेश्चन है और उस क्वेश्चन के ही थ्रू हम सारी बात समझेंगे। एक सेकंड, क्वेश्चन नंबर 62। आ, देखा जाए तो क्या स्टडी मैट में है, हाँ बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है और इसके बाद कॉर्नर थ्योरम है थोड़ा सा। पहले पढ़ते क्वेश्चन नंबर 62।
बोले रमेश है जो इन्वेस्ट करना चाहता है स्टॉक मार्केट में और उसको कुछ स्टॉक्स दिया, एक्सपेक्टेड रिटर्न दिया है, बीटा दिया है और अनसिस्टमेटिक रिस्क दिया है वेरिएंस में, ठीक है। टोटल मिलाकर A B C D E F है, मार्केट इंडेक्स वेरिएंस दे रखा, मार्केट का वेरिएंस दे रखा है टेन परसेंट, मतलब sir standard deviation of market square, yes, और आर एफ दिया है सेवन परसेंट। बताइए ऑप्टिमम पोर्टफोलियो क्या होगा एज्यूमिंग नो शॉर्ट सेल। अब यार इस क्वेश्चन क्या पूछना क्या चाह रहा था, पूछना ये चाह रहा था भैया ये टोटल मिलाकर ए टू एफ इतने स्टॉक्स है, इसमें से हमें कौन-कौन से स्टॉक्स खरीदना चाहिए। सर कहीं भी लिखा नहीं आएगा कि कहीं भी लिखा नहीं आएगा कि आप शार्प ऑप्टिमाइजेशन मॉडल से कर रहे हो। सर सबसे पहले काम क्या करना पड़ेगा, सुनना ध्यान से। सबसे पहला काम है आप ट्रेनर रेशो निकालो। ट्रेनर रेशो मतलब एक्सेस रिटर्न टू बीटा, ठीक है सर निकाल लिया। ये एक्सपेक्ट रिटर्न मालूम है हमको, हमको मालूम है आर एफ, आर एफ मालूम है पंद्रह माइनस सात और बीटा मालूम है, तो मैंने excess return to beta ratio निकाल लिया सभी का। और इसमें अगर सिर्फ इसी के बेसिस पे डिसीजन होता तो दिख रहा था कि यार स्टॉक ए जिसका ज्यादा एक्सेस रिटर्न टू बीटा है, स्टॉक एफ मतलब यार ये ज्यादा होना चाहिए, ट्रेनर रेशो ज्यादा है मतलब यार हमें वो स्टॉक खरीदना चाहिए। तो सर ए सबसे पहला फर्स्ट रैंक ए का है, फिर एफ का है और उसके बाद बहुत सारे है। दिक्कत ये है, फिर बी है, दिक्कत मालूम है दिक्कत क्या है, सबसे पहले ए खरीदेंगे, फिर एफ खरीदेंगे, फिर, अ, बी खरीदेंगे, पर सर कितने खरीदोगे? तो मालूम है हम इसमें क्या करते हैं, हम इसमें कट ऑफ निकालते हैं। सपोज कट ऑफ आ गया 2.25, मन से लिखा है 2.25 कट ऑफ, इससे जितना भी ऊपर जाएगा वो स्टॉक्स खरीद लेंगे। जैसे 2.25 से ऊपर ए भी है, एफ भी है, बी भी है, तो ये तीन स्टॉक खरीदेंगे, दैट्स इट। और कितना कितना वेट देंगे ये इस पॉइंट में हमको सीखना है, ठीक है। पहला स्टेप, पहला स्टेप क्या होगा sir, excess return to beta ratio या ट्रेनर रेशो निकाला, ठीक है, और इसको हमने रैंक दे दिया, ठीक है। अब हम दूसरी टेबल बनाने जा रहे हैं, अब इंपॉर्टेंट है सर, ओके। जब हम दूसरी टेबल बना रहे हैं तो यहाँ जो स्टॉक्स लिखना है ना वो रैंक के हिसाब से लिखना है। जिसमें रैंक वन है उसको पहले लिखना है, जिसमें रैंक टू है उसको जस्ट बाद में लिखना है, रैंक के हिसाब से लिखना है। ये वही लोग करे जिनका सिलेबस खत्म हो जाएगा ऐसी उम्मीद है, जिनको अच्छे नंबर बाई चांस आ गए तो उस हिसाब से करो, आने के चांसेस कम है पर रिस्क क्यों नहीं। और फिर ये ट्रेनर रेशियो मैंने लिख दिया। अब सवाल ये है कि कट ऑफ कितना आएगा, कट ऑफ निकालना, कट ऑफ अब ध्यान से समझना, ये है कट ऑफ का फॉर्मूला। डेंजर है भाई, डेंजर सर ये याद कैसे होगा वो बाद में देखा जाए।
अगर कट ऑफ का फॉर्मूला देखो तो वेरिएंस ऑफ मार्केट लिखा है, ठीक है, plus summation of excess return, excess return दिख रहा है ना आपको, एक्सेस रिटर्न मल्टीप्लाई हो रहा है सिस्टमैटिक रिस्क, रिस्क से और डिवाइड हो रहा है अनसिस्टमैटिक रिस्क से, रटवा रहा हूँ। मल्टीप्लाई हो रहा है बीटा से, एक्सेस रिटर्न मल्टीप्लाई हो रहा है बीटा से और डिवाइड हो रहा है अनसिस्टमैटिक रिस्क। ऐसे नीचे one plus variance of market फिर से मल्टीप्लाई हो रहा है बीटा से सिस्टमैटिक से और डिवाइड हो रहा है अनसिस्टमैटिक, मल्टीप्लाई बीटा से डिवाइड है अनसिस्टमैटिक से। ये कट ऑफ का फॉर्मूला है, रटवाया हूँ टोटली, ठीक है सर। सवाल ये है कि सर ये और ये कैसे निकाला जाए, तो अब वो मैं करवा रहा हूँ। सबसे पहले आपने ये लिखा, यस, फिर आपने बीटा लिखा, ठीक है सर, उन स्टॉक्स का बीटा दिया हुआ है, और सर अनसिस्टमैटिक रिस्क लिखा, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं क्या करना चाह रहा हूँ, मैं सबसे पहले ये नीचे वाला पार्ट है ना, ये दिख रहा है आपको, ये, ये वाला पार्ट कैलकुलेट कर रहा हूँ। तो मतलब सर बीटा स्क्वायर और अनसिस्टमैटिक रिस्क, ये बीटा है 1.5 और ये है अनसिस्टमैटिक, मतलब सर 1.5 into equal to divided by 40, yes 0.056, ऐसे 1.5 into equal to divided by 30, इस तरह से मैंने नीचे वाला पार्ट सॉल्व किया, ठीक है। अब मुझे ऊपर वाला पार्ट सॉल्व करना, सर इतना बड़ा फॉर्मूला कैसे यूज करोगे, तो सुनो मैंने कुछ खेल खेला, इसका मैंने बताया था कि यार किस तरह से डिराइव हुआ, मैं शॉर्टकट बता रहा हूँ। मैंने ये जो है ना ट्रेनर रेशियो 5.33 उसको इससे मल्टीप्लाई कर दिया, आंसर वही आएगा 5.33 इंटू point zero five six, point three zero, यहाँ पॉइंट थ्री जीरो लिख दिया। बात समझ में आ रहा है ना? It means ये शॉर्टकट से किया, शॉर्टकट डिराइव डेरिवेशन वगैरह कैसे किया फॉर्मूला का वो अलग मैटर है। ये मैंने क्या किया फिर से सुनो, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है अगर स्पीड से काम हो तो। सर सबसे पहले हमने ट्रेनर रेशो निकाला बिल्कुल, और फिर रैंक के हिसाब से ये लिख दिया, और फिर क्या जो ट्रेनर रेशो निकाला था वो लिख दिया, बीटा लिख दिया, अनसिस्टमेटिक, ये तीन चार कॉलम तो आपको दिया हुआ है। उसके बाद मैंने बीटा स्क्वायर और ये इसको डिवाइड किया तो ये निकला, उसके बाद इससे इसको मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया। सिंपल है यहाँ तक सर, यहाँ तक तो हो गया। उसके बाद क्या करना है, अब इसके बाद मैंने इसको क्यूमुलेटिव करके लिखा। क्यूमुलेटिव समझते हो, पॉइंट थ्री, फिर पॉइंट थ्री में पॉइंट थ्री फाइव और ऐड कर दिया, फिर पॉइंट सिक्स फाइव में ये भी ऐड कर दिया, फिर वो इसमें ये ऐड करते हुए चला क्योंकि मुझे छः कट ऑफ निकालना पड़ेगा। ऐसे इसको टोटल किया और उसके बाद इसको भी ऐसे क्यूमुलेटिव किया। इसको sir point five six, point five six में पॉइंट जीरो सेवन फाइव, इस तरह से काम हुआ, ठीक है। ये टेबल मोस्ट इंपॉर्टेंट अगर बना लेते हो तो।
सर इसके बाद क्या करना है? इसके बाद कुछ नहीं, इसके बाद तो हमको मालूम है, हमें सबसे पहले इसके लिए कट ऑफ निकालना है। किसके लिए निकालना है? ए के लिए। तो देखो कैसे निकला, दस, दस क्या है सर? ये वेरिएंस ऑफ मार्केट प्लस ये मैंने सॉल्व किया और ये तो मेरा पॉइंट थ्री जीरो निकला था, वन प्लस फिर ये दस तो हमको मालूम है और ये वाला पॉइंट जीरो फाइव सिक्स ये लिख दिया, तो ये आ गया one point nine two three. Sir दूसरा वाला दस तो रहेगा, मल्टीप्लाई किससे किया? पॉइंट सिक्स फाइव से, वन प्लस दस इंटू मल्टीप्लाई किससे, इस तरह से मैंने कट ऑफ निकाला। और इसमें जो हाईएस्ट कट ऑफ है वो ये है। ऐसे ये क्वेश्चन पता नहीं आएगा कि नहीं आएगा, चांसेस ना के बराबर। ये जो हाईएस्ट कट ऑफ निकाला, इससे ऊपर देखो कि कौन कौन से स्टॉक है, ए और एफ, और ए और एफ को मैंने सेलेक्ट कर लिया, दैट्स इट। ठीक, this is Sharpe optimization model. Okay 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 sir, बात समझ में आ गई। अब सवाल है कि ए और एफ फाइनल हो गया, यस ए और एफ फाइनल हो गया सर। ए और एफ को हम खरीदेंगे, कितना कितना पैसा लगाएंगे। अब कितना कितना पैसा लगाएंगे उसके लिए हमें क्या निकालना पड़ेगा, वेट्स। अब वेट्स का फॉर्मूला ध्यान से देखो ना सर, ये है excess return to beta, yes excess return to beta, Treynor ratio, उसमें से माइनस कर दो कट ऑफ, वही जो आया था फाइनल कट ऑफ ये आया था ना two point eight one four, two point eight one four वो माइनस होगा। मल्टीप्लाई फिर से वही होगा, सिस्टमैटिक रिस्क, रिस्क से मल्टीप्लाई और अनसिस्टमैटिक से डिवाइड, सिस्ट बीटा से मल्टीप्लाई और अनसिस्टमैटिक से डिवाइड, वो करके ये, ये निकाला मैंने, जिसको नाम दिया जेड ए जेड एफ। तो सर ये वेट है कि ये वेट नहीं है, अब वेट इसके हिसाब से निकाल, इन दोनों को जोड़ोगे वो बेस में आ जाएगा, तो ये वेट निकल गया। तो चांसेस क्या आने के, चांसेस ना के बराबर है, जिस आ गए और आपने करके गए तो आपकी लॉटरी लग गई समझ लीजिए, ठीक है, ओके सर। नाउ एक टॉपिक है कॉर्नर थ्योरम, इसका क्वेश्चन डला हुआ है, ये लास्ट है, खत्म कर रहे हैं इसके बाद पोर्टफोलियो। सर कॉर्नर थ्योरम में है क्या? Question number eleven corner theorem का क्वेश्चन सिंपल है, पिछले अटेम्प्ट में आया हुआ भी है, इससे प-, इस पिछले अटेम्प्ट से पहले वाले अटेम्प्ट में आया हुआ है और आरटीपी में भी डला हुआ है इस बार, एक बार देख ही लेते हैं ना यार। तो इन्वेस्टर है, दो पोर्टफोलियो है, ठीक है, और उसमें तीन स्टॉक है ए बी सी। भाई एक बात है ना यार, स्टॉक्स को लेके तो हम बहुत सारे पोर्टफोलियो बना सकते हैं। ए बी सी को लेके पोर्टफोलियो ए बन सकता, पोर्टफोलियो बी बन सकता, पोर्टफोलियो सी बन सकता, ऐसा हमने क्वेश्चन किया भी है, ठीक है सर। तो ए बी सी स्टॉक को लेकर हमने एक पोर्टफोलियो एक्स बनाया और एक पोर्टफोलियो वाई बनाया। एक पोर्टफोलियो में ए बी सी रखा है, किसी और रेशो में रखा होगा, दूसरा पोर्टफोलियो और बनाया पोर्टफोलियो वाई, उसमें भी ए बी सी रखा पर किसी और रेशो में रखा होगा, ठीक है। और ये रेशो या वेट ये दिया हुआ है, कोई शॉर्ट सेल नहीं है, रिस्ट्रिक्शन नहीं है शॉर्ट सेल पे, मतलब वेट माइनस में आ सकता है।
वो उसका ये कहना है कि बताइए भाई हर एक स्टॉक का वेट बताइए, अगर आप पाँच हजार रुपये एक्स का में लगाते हो और तीन हजार रुपये वाई में लगाते हो, तो ये बिल्कुल सिंपल हो गया, इसमें कुछ है नहीं करने के लिए। पाँच हजार रुपये आपने एक्स में लगाया तो ए बी और सी में इस रेशो में आपने बांट दिया। तीन हजार रुपये आपने पोर्टफोलियो वाई में लगाया, उसमें भी ऐसे बांट दिया, और ये इक्कीस सौ रुपये टोटल ए का पैसा लगा है। टोटल पोर्टफोलियो मेरा है कितने का कंप्लीटली सर? आठ हजार रुपये का। तो आठ हजार में ए में लगा है इक्कीस सौ, बी में लगा है पैंतीस सौ और सी में लगा है चौबीस सौ, तो ये वेट आ गया। That's it. पहला वाला पॉइंट बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है। दूसरा वाला पॉइंट है जिसकी वजह से दिक्कत है, कॉमन सेंस से भी कर सकते हो, नंबर नहीं मिलेगा, नंबर नहीं मिलेगा। तो एक क्वेश्चन बना के ही करेंगे। सपोज द इन्वेस्टर्स चार हजार आउट ऑफ आठ हजार इन सिक्योरिटी ए, उसका ये कहना है भाई ऐसा है आठ हजार में से चार हजार हमने ए में लगा दिया, तो बताइए बी और सी में किस तरह से बी और सी में कितना पैसा लगा है। चार हजार रुपए मतलब फिफ्टी परसेंट आपने ए में लगा दिया, तो बताइए बी और सी में कितना वेट लगा है। कॉमन सेंस का यूज करोगे तो आराम से हो जाएगा, लेकिन मैं कहता हूं कि चलो एक इक्वेशन बनाते जिसमें सी को छुपा देते हैं। सी को मैंने छुपा दिया, अब ध्यान से समझना, सी को हमने छुपा दिया, सी बाद में देखेंगे। अब ए और बी, तो एक इक्वेशन बना रहा हूं जिसका नाम है critical line. Weight of B is equal to, weight of B कितना दिख रहा है, पॉइंट फाइव फोर। तो मैंने एक इक्वेशन बनाया, weight of B, weight of B और कम is equal to A plus beta weight of A. Sir ये क्रिटिकल लाइन इक्वेशन याद होना चाहिए, कैरेक्टरिस्टिक लाइन भी ऐसे ही बना था, पर अभी टाइम नहीं है हमारा। तो सर यहाँ लिखा आपने पॉइंट फोर, यस यहाँ लिखा आपने पॉइंट फोर, ए नहीं मालूम, वेट ऑफ ए दिख रहा है पॉइंट थ्री, यस पॉइंट फोर जब इसका वेट है तो पॉइंट थ्री ए का वेट है, पॉइंट फाइव जब बी का वेट है, देखा पॉइंट फाइव बी का वेट, तो ए का वेट है पॉइंट टू, इसको काटा, इससे बी की वैल्यू आ गई माइनस वन, और बी की वैल्यू इस इक्वेशन में मैंने रख दिया, तो ए, ए निकल गए। ए याद करो अल्फा होता था किसी जमाने में, और वो निकल गया पॉइंट सेवन। तो वेट ऑफ बी निकालने का फॉर्मूला है point seven plus B weight of A, और वेट ऑफ ए कितना लगा है सर? वेट ऑफ ए लगा है फिफ्टी परसेंट। ये उन्हीं लोगों को समझ में आएगा जिनको ये मुझसे क्लास किया हुआ है, ये क्रिटिकल लाइन अच्छे से समझाया मैं। तो सर पॉइंट फाइव ठीक है, तो मैंने यहाँ पॉइंट फाइव लिखा तो वेट ऑफ बी आ गया पॉइंट टू। अब यार टोटल होता है वेट वन, टोटल वेट वन, उसमें ए का हमको मालूम है पॉइंट फाइव, बी का मालूम है पॉइंट टू, तो सी का कितना जाएगा पॉइंट थ्री। पिछले क्वेश्चन, पिछली बैच में बच्चों ने ये अमाउंट लिखना भूल गए थे एग्जाम में, ये अमाउंट लिखना है, इसमें चार हजार, इसमें सोलह सौ, इसमें चौबीस सौ। That's it.
ये था कॉर्नर थ्योरम। ये लास्ट लास्ट के क्वेश्चन जो एक ये वाला है, और इससे पहले शार्प ऑप्टिमाइजेशन मॉडल छोड़ सकते हो पर इसको नहीं छोड़ सकते, ये आपको करना चाहिए, बना लेना चाहिए। तो पोर्टफोलियो हम ख़त्म कर रहे हैं और कुछ चार्ट्स वगैरह है तो वो देख लेना आप, ये चार्ट्स वगैरह डिस्कशन करने की ज़रूरत नहीं है, लास्ट में देख सकते हो रिवीजन के तौर पे, ठीक है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं MUTUAL FUND। दो मिनट का ब्रेक लेते हैं, MUTUAL FUND स्टार्ट करते हैं। ओके, <clears throat> अब बात करते हैं MUTUAL FUND और आज का टारगेट खत्म करेंगे, सिक्योरिटी एनालिसिस ले लेंगे साथ में, हम्म, बड़े मुश्किल से पंद्रह मिनट का होगा। ओके सर, तो MUTUAL FUND, MUTUAL FUND, MUTUAL FUND दिख रहा है आपको, यस दिस MUTUAL FUND। और MUTUAL FUND में सबसे पहले एनएवी कैलकुलेशन करना है, रिटर्न कैलकुलेशन करना है। हेज फंड का एक ही क्वेश्चन है, परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन का मतलब जेंसन अल्फा, शार्प रेशियो और ट्रेनर रेशियो वाला है, तो ठीक है ये तो हो जाएगा। और रेसिडुअल में एक क्वेश्चन है, तो जो क्वेश्चन है, जो पार्ट है ना, पार्ट नंबर टू ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पार्ट नंबर टू बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है सर। स्टार्ट करें, यस। तो पहला दिख रहा है आपको एनएवी, मुझे नहीं लगता कि इसमें रिवीजन है। एसेट्स MUTUAL FUND का जितना भी, जितने भी शेयर्स में इन्वेस्टमेंट किया होगा, एसेट्स उसमें से माइनस करेंगे, आउटसाइड लायबिलिटी कोई एक्सपेंसेस पेबल होगा, कोई डिविडेंड देना बाकी होगा यूनिट होल्डर को, नेट एसेट्स आ जाएगा divided by number of units, तो एनएवी आ जाएगा, ठीक है। कोई एग्जांपल नहीं है, एक दो क्वेश्चन करते सिंपल सिंपल है। तो हम क्वेश्चन नंबर टू देख रहे हैं, एक बार देख ले क्या, यस। बोले MUTUAL FUND company has the following assets under it on the close of business as on. MUTUAL FUND ने कुछ कंपनी के, अ, शेयर्स होल्ड कर रखा है, फर्स्ट फेब को उन शेयर्स का प्राइस है ये और सेकंड फेब को हो गया ये। वो एनएवी पूछ रहा होगा तो सर मल्टीप्लाई कर देंगे और divided by number of unit से कर देंगे तो बात खत्म, यस एनएवी आ जाएगा। अब सवाल है एनएवी पूछा है सर उसने, तो एनएवी फर्स्ट फेब का पूछा है कि सेकंड फेब का पूछा है, दिस इज इंपॉर्टेंट। लेकिन पॉइंट नंबर थ्री में एनएवी उसने अलग से सेकंड फेब का पूछ लिया है, इसका मतलब यहाँ जो एनएवी निकालना वो हमको कब का निकालना, फर्स्ट फेब का। और टेबल से करोगे तो ज़्यादा अच्छा है और इसमें कुछ है नहीं है करने के लिए। सर मल्टीप्लाई किया, टोटल किया, नेट एसेट डिवाइडेड, तो सर ये एनएवी आ गया फर्स्ट फेब का, यहाँ तक कोई दिक्कत की बात नहीं। पॉइंट नंबर टू जो है ना वो इंपॉर्टेंट है। पॉइंट नंबर टू लिखा है एज्यूमिंग वन मिस्टर ए, एक पर्सन मिस्टर ए, और एक सेकेंड आपको उस क्वेश्चन दिख रहा होगा कि सब दिख रहा है। एक पर्सन है बोले जिसका नाम है मिस्टर ए, ठीक है भैया मिस्टर ए। उस भाई साहब ने MUTUAL FUND को चेक दिया तीस लाख का। चेक क्यों दिया होगा सर? यूनिट्स खरीदने के लिए। तो सर यूनिट्स खरीदेगा तो कितने के हिसाब से, कितने के हिसाब से ये दिख रहा है seventy eight point eight three हो, इसके हिसाब से, इस रेट के हिसाब से यूनिट्स खरीदेगा, तो नंबर ऑफ यूनिट्स निकल जाएगा। अब MUTUAL FUND के पास पैसा आ गया 30 लाख रुपए। अब 30 लाख का उसने क्या किया, उसमें से कुछ पैसे का 8000 शेयर्स खरीदा। 8000 शेयर्स किसका, एम लिमिटेड का। कब खरीदा, फर्स्ट फैब को खरीदा कि सेकंड फैब को? तो ये इंफॉर्मेशन सारा की सारा फर्स्ट फैब का चल रहा, पॉइंट नंबर 1 एंड 2 मिलाकर। तो 8000 शेयर्स जो खरीदा होगा किसका, एम लिमिटेड का, वो तीन सौ बारह रुपये चालीस पैसे के हिसाब से खरीदा होगा। बचे हुए पैसे बचे होंगे तो वो कैश में आ जाएगा। तो फिर से क्या निकालना, फिर से आपको बताना है कि एनएवी में कोई चेंज होगा कि नहीं होगा। सच्चाई है कि एनएवी में कोई चेंज नहीं होगा, पर फिर भी एक बार कैलकुलेशन देख लेते हैं। यहाँ देखो 30 लाख रुपए दिया था इतना, तो हमने नया यूनिट्स इतना इश्यू कर दिया, बदले में शेयर से 20,000 है। एम लिमिटेड के 38,000 शेयर्स दिख रहे होंगे जो पहले के थे 30,000। सर ये सिंपल है, 20,000 60,000, और देखो 30 लाख दिया था, इतने शेयर्स खरीदे तो बचा हुआ क्या आ जाएगा, कैश आ जाएगा, और कैश हमने यहाँ लिख दिया। इन सबको मल्टीप्लाई करोगे, डिवाइडेड बाय, याद रखना नंबर ऑफ यूनिट्स बढ़ के आएगा, तो ये एनएवी में कोई चेंज नहीं होगा। आगे बोल रहा सेकंड फैब का एनएवी निकाल लो, तो फिर इस रेट से मल्टीप्लाई करके एनएवी निकाल लेंगे। मेरे ख्याल से इसमें कुछ है नहीं था, आराम से कर लोगे। सेकंड फैब का मैंने निकाला ही नहीं है क्योंकि आप लोगों ने होमवर्क ले लिया था। हम्म, ठीक है सर। अब यार MUTUAL FUND में दो शब्द मिलते हैं, एक सर पब्लिक ऑफरिंग प्राइस या रिडेम्पशन प्राइस क्या होता है। यह शब्द मिलेगा फ्रंट एंड लोड या बैक एंड लोड। अब समझना, मान लो MUTUAL FUND का एनएवी है दस रुपये पचहत्तर पैसे। सर MUTUAL FUND तो दो टाइप के होता है, ओपन एंडेड और क्लोज एंडेड। मुझे आपको टाइम पास नहीं करवाना है इन सबसे। MUTUAL FUND जब भी बेचता है, यूनिट से बेच रहा है तो ज्यादा में बेचेगा। आपसे कहेगा कि आप एंट्री लेना चाहते हो ना तो लोड लगेगा, मार्जिन समझ लीजिए, और लोड लगेगा 1%, जिसको आप एंट्री लोड बोलते हो या फ्रंट एंड लोड बोलते हो। मतलब आप सामने से आ रहे हो ना भाई, तो फ्रंट एंड लोड कितना परसेंट, 1%। तो जो भी एनएवी है उसमें 1% जोड़ के हम इसको बोलते हैं public offering price. It means आपको यूनिट्स खरीदना है तो दस रुपए पचहत्तर पैसे प्लस 1%, 1% फ्रंट एंड लोड, या ठीक है। और सर हम, अ, MUTUAL FUND को यूनिट से वापस कर सकते हैं कि बिल्कुल वापस कर सकते हैं, लेकिन जो एनएवी है वो आपको नहीं मिलेगा। आप यूनिट दीजिए, आपको दस रुपये पचहत्तर पैसा नहीं मिलेगा, हम काट लेंगे खर्च का 1%। This exit हो रहे हो ना, हो जाओ, आपसे 1% काटा जाएगा।
इसको एग्जिट लोड बोलते हैं या बैक एंड लोड बोलते हैं, वन परसेंट काम आ सकता है। अब सर सवाल ये है, पब्लिक ऑफरिंग प्राइस दिया दस रुपया छियासी पैसा और एनएवी दिया दस रुपये पचहत्तर पैसे, तो क्या लोड निकाल सकते हो आराम से? दस रुपये छियासी पैसा, दस रुपये पचहत्तर पैसा डिवाइडेड बाय दस रुपये पचहत्तर पैसे इंटू हंड्रेड करोगे तो लोड निकल जाएगा। तो एक क्वेश्चन इसी पे बना था, क्वेश्चन नंबर फोर। इसमें यार एनएवी दिया है दस रुपये, ठीक है, पीओपी दिया ten point two zero four, तो ten point two zero four minus ten divided by ten into hundred, तो ये आ गया front end load two point zero four percent. Sir back end load भी निकाल सकते हो, yes, nine point eight zero minus दस डिवाइडेड बाय दस minus nine point eight zero divided by दस इंटू हंड्रेड, ये आ गया बैक एंड लोड। और भी तरीके पर ठीक है, इससे हो जाएगा, ठीक है जी, okay sir. Question number six अच्छा है एनएवी कैलकुलेशन का, एक बार देखिए क्या पढ़ते हैं। देखा है mutual fund issue new fund एक एक दो हजार इक्कीस को कितना यूनिट्स इश्यू कर रहे हैं, दस लाख, दस का एक, no entry load was charge, बहुत अच्छी बात। और भाई जो दस लाख यूनिट इश्यू किया, दस के हिसाब से सर सौ लाख रुपया आया हमारे पास, उस सौ लाख रुपए को खर्च कैसे किया? तो बोले पच्चीस हजार इक्विटी शेयर इश्यू कर दिया, सौ के हिसाब से तीन सौ बीस रुपये प्राइस, टोटल अस्सी लाख रुपए इसमें खर्च कर दिया। सौ लाख रुपया आया था एक करोड़। चार लाख के गवर्नमेंट सिक्योरिटी खरीदा, दस परसेंट नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स खरीदा और लिस्टेड डिबेंचर खरीदा, तो टोटल मिलाकर आपने इतना खर्च कर दिया बिगनिंग में ही। तो सौ लाख में से आपने कितना अस्सी और दस नब्बे, नाइन्टी नाइन लाख खर्च किया, तो आपके पास ओपनिंग कैश बचा था एक लाख रुपए। इस क्वेश्चन में एक एक का इंफॉर्मेशन दे देगा और एक साल बाद का एनएवी मांगेगा, तो कैश में एडजस्टमेंट करना पड़ेगा आपको, ठीक है सर। तो सर यहाँ तक हो गया। अब बोले ड्यूरिंग द ईयर डिविडेंड मिला आठ लाख रुपए, तो मुझे क्लोजिंग कैश निकालना पड़ेगा, आठ लाख रुपए डिविडेंड मिल गया। बोले सभी सिक्योरिटी पर आपको इंटरेस्ट भी मिल गया, तो इंटरेस्ट चार लाख का पाँच परसेंट ले लिया, पाँच लाख का दस परसेंट ले लिया और दस लाख का आठ परसेंट, तो ये सर इंटरेस्ट भी मिल गया। ओके, थर्टी फर्स्ट दिसंबर को इक्विटी शेयर अप्रिशिएट हो गया पंद्रह परसेंट, वो तो बाद में देखेंगे, कैश में थोड़ी ना फर्क पड़ेगा। इसके अलावा डिबेंचर ट्वेंटी परसेंट प्रीमियम पर कोटेड है, कैश में फर्क नहीं पड़ेगा। पंद्रह दिसंबर को एजीएम ने डिक्लेयर किया इंटरिम डिविडेंड दस परसेंट, इंटरिम डिविडेंड दस परसेंट मतलब सर पच्चीस हजार शेयर्स है, सौ का एक है इंटू दस परसेंट, तो हमें डिविडेंड भी मिला पच्चीस हजार, हमें मतलब MUTUAL FUND को।
इसके अलावा उन्होंने एक्सपेंसेस पेड किया था शायद। सर डिविडेंड ये 8 लाख अलग मिला है और इंटरिम डिविडेंड अलग मिला है, यस। और एक्सपेंसेस पेड अगले पार्ट, अगला यहाँ लिखा है एक्सपेंसेस पेड हुआ है 3 लाख, तो मैंने एक्सपेंसेस पेड यहाँ से माइनस किया, तो बताओ क्लोजिंग कैश कितना आ गया, 10 लाख रुपए। ठीक है सर, वो हमसे मांग क्या रहा है, सबसे पहले वो एनएवी मांग रहा है अगर एक्सपेंसेस पेड है 3 लाख का, पॉइंट नंबर 1 में। पॉइंट नंबर 2 में बोल रहा है कि एनएवी बताइए अगर MUTUAL FUND डिस्ट्रीब्यूट कर देता है 50 पैसे पर यूनिट डिविडेंड के रूप में, और साथ में एनुअलाइज रिटर्न भी मांग रहा है। सर 10 लाख कैश हो गया। इस क्वेश्चन में बोनस भी दिया हुआ है, इंपॉर्टेंट है बोनस। तो बोनस शेयर से कैश में फर्क पड़ेगा कि नहीं? तो आपने जिस कंपनी के शेयर्स खरीदे हैं, कितने शेयर्स थे, 25,000, उस पर बोनस भी मिला 10 के बदले में एक, तो नंबर ऑफ शेयर्स कितने हो गए, 25,000 पहले थे और 2,500 और हो गए। ठीक है, एक शेयर की कीमत अभी कितनी थी सर, एक शेयर की कीमत अभी थी 320, और बोल रहे वो कितने परसेंट से बढ़ जाएगा, इक्विटी शेयर एप्रिशिएट हो रहा है 15% से, तो 320 इंटू 1.15 कर देंगे, शेयर का प्राइस बढ़ा ना, तो ये आ गया इक्विटी शेयर्स। याद रखना यहाँ बोनस का एडजस्टमेंट है। सर बोनस शेयर्स पे इंटरिम डिविडेंड मिलेगा कि बिल्कुल नहीं मिलेगा, क्योंकि इंटरिम डिविडेंड पहले मिल रहा है और बोनस बाद में इश्यू हो रहा है। ठीक है, चलिए सर आगे चलिए, टाइम नहीं है। कैश ऑलरेडी निकाल लिया, गवर्नमेंट सिक्योरिटी का कुछ नहीं बोला तो 4 लाख का 4 लाख लिख लिया, नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर का 5 लाख का 5 लाख और लिस्टेड डिबेंचर प्रीमियम पे divided by number of shares किया तो ये आ गया तेरह रुपये बाईस पैसे एनएवी। ठीक है, बहुत ज़्यादा मुश्किल था नहीं, था नहीं, था नहीं। ओके, और कुछ मांगा था कि इस क्वेश्चन में? हाँ, उन्होंने कहा अगर जो MUTUAL FUND है वो डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट कर देता एक यूनिट पे 50 पैसे, मतलब अगर 5 लाख रुपए डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट कर देता तो ये आ गया नेट एसेट, तो ये हो जाएगा 12.72। आप ऐसे भी इसमें से भी माइनस पॉइंट फाइव जीरो कर सकते हो वैसे, ठीक है। और सर रिटर्न कैलकुलेशन कैसे होगा, अब ध्यान से समझना। अब डिविडेंड की बात, पॉइंट नंबर 1 की बात करो, एनएवी कितना था सर, तेरह रुपये बीस पैसे, और आपका था कितना बिगनिंग में एनएवी सर, 10 रुपये, तो आपने कितना परसेंटेज कमाया, 32.22%। अल्टरनेटिव आप इसके मदद से भी ले सकते हो, आंसर वही आएगा 32.22%। एनएवी निकालना, अ, रिटर्न निकालना बिल्कुल सिंपल है। अच्छा क्वेश्चन था। Question number 7, question number 7, आ, ये भी एनएवी निकालने का क्वेश्चन है और बहुत फेमस क्वेश्चन है। उसमें बस एक, अ, दिक्कत है, वो दिक्कत मैं बता दूंगा। इन्होंने कुछ इन्फॉर्मेशन दिया है, कैश ये क्लोजिंग वाला ही दिया, तो क्लोजिंग इन्फॉर्मेशन है, कैश को कैश लिख दिया। अ, और शेयर्स दिया है 20 लाख या 20 करोड़, और बोल रहा है कि जब परचेज किया था तो इंडेक्स था 1000 और अभी हो गया 2300, तो हम यूनिटरी मेथड से आज का वैल्यू निकाल लेते हैं। लिस्टेड बॉन्ड, यहाँ दिख रहा bonds and debenture at cost ये है, उसमें से नॉट लिस्टेड दिए है और अदर फिक्स इंटरेस्ट, तो इसमें से लिस्टेड डिबेंचर का, listed shares, listed bonds and debenture का वैल्यू करंट मार्केट वैल्यू दे दिया 8 लाख। और सर अनलिस्टेड का क्या बोला है, तो चेक करो कहीं ना कहीं अनलिस्टेड का लिखा होगा। सर अनलिस्टेड का कुछ भी नहीं लिखा है, ये लिखा 20% कम हो जाएगा अनलिस्टेड, तो अनलिस्टेड 1 है तो 20% कमी है तो 0.8 हो गया। फिक्स इंटरेस्ट सिक्योरिटी, मेरी बात समझ रहा, फिक्स इंटरेस्ट सिक्योरिटी वैसे क्या दिख रहा है 4.5, और इसकी करंट रियलाइजेबल वैल्यू कितना दिया है 106.5। मैं यही लेता 106.5, लेकिन दिक्कत क्या 106.5 का यूनिटरी मेथड से मैं कर लेता, लेकिन यहाँ एक सेंटेंस दिया कि लास्ट में अदर फिक्स इंटरेस्ट सिक्योरिटी को आपको कॉस्ट पे लेना है, इसलिए मुझे इसमें क्या लेना पड़ा, इसलिए मुझे इसमें 4.50 लेना पड़ा। मतलब मैंने कॉस्ट उठाकर लिख दिया सीधा की सीधा। बहुत सारे बच्चों का ये कहना कि सर कॉन्सेप्चुअल तो गलत है, गलत हो जाने दो, आपको ये वाला नहीं लेना, आपको वही वाला लेना। इसके अलावा तो कुछ नहीं है, डिविडेंड एक्रूड है, डिविडेंड मिलने वाला, एक्सपेंसेस पेबल, एक्सपेंडिचर, एनएवी निकालिए। तो इसमें एक बात है अदर फिक्स इंटरेस्ट सिक्योरिटी, इस पे फोकस करना आप अच्छे से। ओके, ये मैं बताया भी कि मैं कैसे करता। अब आगे हैं रिटर्न कैलकुलेशन। रिटर्न कैलकुलेशन कुछ है नहीं है, यही वाला आपके काम की चीज़ है अगर देखा जाए तो। सबसे पहले आप होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकालना। होल्डिंग पीरियड रिटर्न में आपको, अ, MUTUAL FUND से क्या-क्या मिलेगा अगर देखा जाए तो। MUTUAL FUND हमको क्या देगा, जो एनएवी है उसमें चेंज होगा, वो बढ़ेगा। साथ में MUTUAL FUND क्या करता है, अ, उसको दूसरी कंपनी जहां उसने इन्वेस्ट किया है वहां से क्या मिलता है, डिविडेंड, और वो डिस्ट्रीब्यूट कर देता है, तो डिविडेंड इनकम मिलती है हमको। इसके अलावा MUTUAL FUND को जो कैपिटल गेन होता है ना यार, कोई एसेट खरीदा था उसको बेचा होगा, जो कैपिटल गेन आता वो भी डिस्ट्रीब्यूट कर देता है। तो मैं एक एज ए यूनिट होल्डर मुझे डिविडेंड की इनकम होगी MUTUAL FUND से, मुझे कैपिटल गेन की इनकम होगी MUTUAL FUND से। मेरी बात समझना, जितना डिविडेंड मिला है उतना डिस्ट्रीब्यूट कर देगा ये जरूरी नहीं है। मिलेगा, हो सकता है कि यार MUTUAL FUND को 10 लाख डिविडेंड मिले और 8 लाख डिस्ट्रीब्यूट कर दे, हो सकता है। तो आप इस चक्कर में मत जाना कि यार नहीं मिला है तो डिस्ट्रीब्यूट ही होगा, क्वेश्चन बताएगा।
और जितना कैपिटल गेन होगा उतना डिस्ट्रीब्यूट करेगा, ये भी जरूरी नहीं है। वो बताएगा क्वेश्चन कि MUTUAL FUND कितना कैपिटल गेन डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है और डिवाइडेड बाय बिगिनिंग एनएवी। तो ये जो निकलता है इसको बोलते हैं होल्डिंग पीरियड रिटर्न, इतने साल तक होल्डिंग पीरियड रिटर्न। पर अक्सर क्वेश्चन में इफेक्टिव एनुअल रिटर्न माँगता है, मतलब पर एनम बेसिस पे माँगता है। सर ये होल्डिंग पीरियड रिटर्न 60 दिन का भी हो सकता है, 3 साल का भी हो सकता है, हमें एनुअलाइज रिटर्न निकालना होता है। तो होल्डिंग पीरियड रिटर्न है 360 दिन या 365 दिन ले लेना और यहाँ पीरियड से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 12 देखते हैं। एक इन्वेस्टर है, उन्होंने सर 300 यूनिट्स खरीदा है, 300 यूनिट्स ऑफ MUTUAL FUND। कितने के हिसाब से सर? बारह रुपये पच्चीस पैसे के हिसाब से। कब खरीदा था? 31 दिसंबर 2019 को, 2009 को। और 31 दिसंबर दो, ठीक एक साल बाद उसको डिविडेंड के रूप में मिला एक रुपया पच्चीस पैसे और एक रुपये मिला कैपिटल गेन के रूप में। और एनएवी का रेट क्या हो गया सर? एनएवी का रेट हो गया 13 रुपए। तो क्या उसका रिटर्न निकाल सकते हो? रिटर्न क्या, या होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकालो, चाहे आप, अ, एनुअलाइज रिटर्न निकालो, एक ही बात है। क्यों? क्योंकि इसने एक साल तक होल्ड किया। तो ये तो सिंपल हो गया सर, बिल्कुल। यस, एनएवी बढ़ गया, यस, और डिविडेंड मिला और कैपिटल गेन मिला, divided by beginning NAV into 100, तो ये आ गया 24.49%। इससे आप रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट बोल सकते हो, जो, जो चाहे वो बोल सकते हो। पॉइंट नंबर 2 अच्छा पार्ट है, दिस इज डिविडेंड रीइन्वेस्टमेंट। सुना ध्यान से, बोले जब आपने यहाँ था तो आपने 300 यूनिट्स खरीदा था और कितने के हिसाब से खरीदा था? बारह रुपये पच्चीस पैसे के हिसाब से। तो आपका पैसा कितना लगा था? 300 इंटू 12.25। सर मेरा पैसा लगा था यहाँ 3675। उसके बाद आपको इनकम हुई किस रूप में? डिविडेंड के रूप में, एक रुपये पच्चीस पैसे, तीन सौ इंटू दो रुपये पच्चीस पैसे कहाँ से? अच्छा ये कैपिटल गेन, ये दोनों मिलाकर तो दो रुपये पच्चीस पैसे की इनकम हुई। तो टोटल इनकम हुई आपकी 675 रुपए। तो 675 का सुनो आपने क्या किया, आपने इन पैसों से घर में नहीं ले गए, इससे बारह रुपए पचास पैसे के हिसाब से उसी MUTUAL FUND की और यूनिट्स खरीद लिया। तो सर यूनिट्स बढ़ गई, 54 हो गई। तो अब हमारे पास 354 यूनिट्स हो गए, 354 इंटू 13, तो हमारे पास पैसा हो गया 4602। तो बताओ, अब बताइए एनुअलाइज रिटर्न, तो इतना लगाया था इतना मिला, सर ये बीच में ये भी तो मिला, अब ये काम का नहीं हो तो आपने री इन्वेस्टमेंट कर दिया। तो बताओ होल्डिंग पीरियड रिटर्न आराम से निकल जाएगा 25.22%। ठीक, ओके सर।
चलो जी क्वेश्चन नंबर टेन देखिए एक बार। <clears throat> ऐसे वाला क्वेश्चन है सिंपल। तो विष्णु फंड है और उन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है शेयर्स में, और शेयर्स बड़े सारे टाइप के अलग-अलग सेक्टर के शेयर्स खरीदा है, साथ में बॉन्ड्स में पैसा लगाया है, लिस्टेड बॉन्ड में बारह करोड़ रुपए। सर रेट कितना है? फोर्टीन परसेंट है। इसके अलावा अनलिस्टेड बॉन्ड में सात करोड़ रुपए है। नंबर ऑफ यूनिट्स दिया हुआ है, नंबर ऑफ यूनिट्स है four point two crore, expenses payable है, कैश एंड कैश दे रखा है, और market expectation on listed bond, तो लिस्टेड बॉन्ड की वैल्यू निकालने में काम आएगा। ओके, और ये बता रहा है कि जब आपने यूनिट्स खरीदा था तो इंडेक्स था ये, और आज जब वैल्यू वैल्यूएशन करना है तो इंडेक्स ये हो गया। ये किस में काम आएगा सर? ये इक्विटी का वैल्यू निकालने में काम आएगा। और ध्यान से देखो निकाला कैसे सर, सेवेंटी नाइन जब खरीदा था दो सौ साठ, सॉरी दो सौ साठ जब खरीदा था दो सौ साठ और अभी वैल्यूएशन चार सौ पैंसठ, उसके हिसाब से इन्होंने हर एक चीज का वैल्यू निकाला। बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, हो जाएगा। लिस्टेड बॉन्ड्स का ध्यान रखना कि ये वाला वैल्यू नहीं ना, बारह करोड़ पर इंटरेस्ट कितना है, फोर्टीन परसेंट। ओके सर, बारह करोड़ का फोर्टीन परसेंट इंटरेस्ट, और हम परपेचुअल मान के उसको डिस्काउंटिंग कर रहे हैं eight point eight four two percent से, तो लिस्टेड बॉन्ड का वैल्यू आ गया है नाइनटीन करोड़। और अनलिस्टेड के विषय में कुछ नहीं बोला है, तो सीधा सीधा मैंने कितना ले लिया, सेवन ले लिया। सर कैश वन पॉइंट फाइव जीरो और सर एक्सपेंसेस पेबल दिया हुआ है थ्री पॉइंट फाइव करोड़ और वो माइनस हो जाएगा। अब कुछ बच्चों का सवाल ये है कि सर ये जो एक्सपेंसेस दे रखे ये क्यों दे रखे, और मैंने पहले भी बताया था ये जो कैश है इसमें से माइनस नहीं होगा क्योंकि ये जो कैश है ये क्लोजिंग कैश है, और ये एक्सपेंसेस पेबल नहीं है क्योंकि एक्सपेंसेस पेबल मैंने माइनस कर रखा है। तो ये एक्सपेंसेस क्यों दे रखे, ये एक, एक टॉपिक आएगा इसमें आगे, एक्सपेंसेस रेशियो निकालना होता उसके लिए दिया होगा, ठीक है, ठीक है। तो अभी तो इसमें कुछ करना नहीं था और इसमें हमें नंबर ऑफ यूनिट्स निकालना था और आराम से आपने नंबर ऑफ यूनिट्स निकाल लिया होगा। ये आया था नेट एसेट, ये नेट एसेट निकालना हमने सबसे पहले, ये नेट एसेट निकाल दिया, divided by number of units किया तो ये आ गया एन ए, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, ठीक है सर। तो अगर देखा जाए तो पॉइंट नंबर वन और टू हो गया। थ्री में बोल रहा है if the period of consideration is two years, ठीक है भाई, और फंड ने डिस्ट्रीब्यूट किया है तीन रुपये पर यूनिट as cash dividend, ये अलग पार्ट है, कैश जो हो गया हो गया, बोले उसके बाद मान लो बोले दो साल है पीरियड, दो साल है, और MUTUAL FUND ने डिस्ट्रीब्यूट किया तीन रुपए पर यूनिट कैश डिविडेंड, तो क्या नेट रिटर्न निकाल सकते हो? सिंपल है, मैं अगर यूनिट होल्डर हूँ तो क्या हुआ होगा, तो change in NAV plus, uh, dividend income plus capital, capital gain income के विषय में तो बताया नहीं, पर तीन रुपए पर यूनिट डिविडेंड इनकम के विषय में बताया। सवाल यह है क्या हमें आज का एनएवी पता लग गया? यस सर, मैं आज का एनएवी पता है क्या? यस सर पता है, ये 98.97। पर हमें दो साल पहले का एनएवी क्या होगा? तो सर दो साल पहले इन्होंने यही तो इन्वेस्टमेंट किया होगा ना यार। सर इन सबको जोड़ देते हैं और कैश तो था ही नहीं मान के चलेंगे, और कुछ लोग बैक कैलकुलेशन से कैश निकाल सकते हैं बेटे, अभी ये सब दिमाग चलाने का टाइम नहीं है। इन सबको जोड़ देते हैं, divided by number of units कर लेते तो ओपनिंग एनएवी निकल जाएगा। सबको जोड़ लिया डिवाइड, तो ये ओपनिंग एनएवी आएगा। तो चेंज इन एनएवी और तीन रुपये एक साल का डिविडेंड है तो दो साल का कितना, छः रुपये डिवाइडेड बाय बिगिनिंग, तो ये आ गया 92.53%। This is holding period return, मतलब कितने साल का रिटर्न, दो साल का। और हमें कितने साल का चाहिए, एक साल का return. This is annualise return 46.265%। ठीक, ओके सर। एक्सपेंसेस रेशियो निकालना, एक्सपेंसेस रेशियो क्यों निकाला जाता है? एक्सपेंसेस रेशियो बेसिकली हम ये देखते हैं कि यार MUTUAL FUND जो है ना, जहाँ हम पैसा लगा रहे हैं उनका खर्चा कितना है भैया, बहुत ज्यादा खर्च तो नहीं कर रहे, एक यूनिट के पीछे खर्च कितना करते, इसलिए एक्सपेंसेस रेशियो, इसी वजह से ये एक्सपेंसेस दिया है। तो क्या आप एक्सपेंसेस पर यूनिट निकाल सकते हो? निकल सकता है सर एक्सपेंसेस पर यूनिट। मैंने सबको जोड़ दिया, ये लैक्स में है, तो ये आया expenses per unit divided by NAV कर दूँगा, पर एनएवी कौन सा करूँ, इसलिए हमने एनएवी का क्या कर दिया, एवरेज। तो भाई इतना खर्चा है इतने एनएवी पे, तो आंसर आ गया 2.072% खर्च है। पर ये खर्च कितने साल का है, दो साल का, हालाँकि परसेंटेज में दो साल का नहीं होना चाहिए, डिवाइडेड बाय टू कर दिया तो आंसर आ गया 1.035। ये खर्च दो साल का मिलाकर है भाई, 1.590 पर एनम नहीं है। या फिर आप इसी को डिवाइडेड बाय टू कर सकते थे, मैं फिर से बोल रहा हूँ डिवाइडेड बाय ये एक साल का, तो मुझे एनुअल चाहिए था एक्सपेंसेस रेशियो, वो एनुअल ऐसे निकला। ठीक है जी। तो इस क्वेश्चन में क्या खास बात थी, एक्सपेंसेस रेशियो याद रखना। Question number 14।
अ, इसमें क्या क्वेश्चन है, इसमें एनएवी दे रखा है बिगिनिंग का, ओपनिंग एनएवी दे रखा है, एनुअलाइज रिटर्न है पंद्रह परसेंट, माइनस पंद्रह परसेंट नहीं है, पंद्रह परसेंट एनुअलाइज रिटर्न, ठीक है। और डिविडेंड के रूप में और कैपिटल गेन के रूप में ये है। तो मंथ एंड एनएवी, ये मंथ एंड का है क्या? यस, मंथ एंड एनएवी, अच्छा ये बिगिनिंग ऑफ मंथ था तो मंथ एंड, तो ठीक है, हमें ये मालूम है, ये दोनों मिलाकर मैंने टोटल मार दी, हमको ये भी मालूम है, हमें ये, ये, ये होल्डिंग पीरियड रिटर्न का फॉर्मूला याद रखना। तो सर आप बताओ पंद्रह परसेंट पर एनम है तो एक महीने का आ गया one point two five percent, उसको हम ऐसे लिख सकते हैं, इंटू हंड्रेड नहीं लगा रहा है यहाँ, ठीक है। उसके हिसाब से एक्स कितना आ गया वापस sixty five point seven eight, और पहले भी कितना था sixty five point seven eight. तो बताओ कमेंट करना एनएवी में, भाई नो चेंज इन एनएवी, ऐसा क्वेश्चन आएगा कि सर देखते हैं, हमारा काम है हम एक तरफ से ख़त्म करते जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, अ, अच्छा क्वेश्चन है, करने का बनता है। Mister A has invested in three mutual fund scheme as per detailed, mutual fund A, mutual fund B, mutual fund C. याद रखना डेट ऑफ इन्वेस्टमेंट एक दिसंबर दो हज़ार उन्नीस, एक एक दो हज़ार दस और एक मार्च दो हज़ार दस। अमाउंट ऑफ इन्वेस्टमेंट दे रखा है। जब आपने एंट्री लिया था दस रुपया पचास पैसे, दस ठीक है, डिविडेंड रिसीव्ड हुआ नौ सौ पचास और एनएवी है दस रुपये चालीस पैसे। और हम यहाँ डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट मान के ही चलेंगे, नहीं डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट के विषय में कुछ बोला नहीं है, तो फिर ये सिंपल है। अब यार आपने जब हमें निकालना क्या सर, आपको निकालना इफेक्टिव यील्ड पर एनम, मतलब पहले निकाल रहे हैं हम होल्डिंग पीरियड रिटर्न और फिर निकाल लेते हैं हम इफेक्टिव यील्ड, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। अब होल्डिंग पीरियड रिटर्न के लिए हमको चाहिए चेंज इन एनएवी, वो तो ठीक है सर, पर दिक्कत क्या है मालूम है? यस, ये नौ सौ पचास पर यूनिट नहीं है, ये तो टोटल में है। अब कैसे करेंगे सर, या तो यूनिट से निकाल लो या तो इसको पर यूनिट, दोनों तरीके से कर सकते हैं। मैं ऐसे कर सकता हूँ भाई, पचास हजार डिवाइडेड बाय दस रुपये पचास पैसे, पचास हजार डिवाइडेड बाय दस रुपये पचास पैसे, तो यूनिट्स कितना था सर, फोर सेवन सिक्स वन, यहाँ किया होगा पचास हजार डिवाइडेड बाय दस, तो यूनिट्स इतना था four seven six one point nine zero five units. Dividend कितना मिला नौ सौ पचास, और क्लोजिंग एनएवी कितना है दस रुपये चालीस पैसे, तो इस यूनिट से दस रुपये चालीस पैसे से तो मेरा इन्वेस्टमेंट वैल्यू आ गया कब का, इकतीस मार्च का। इकतीस मार्च है क्या? हाँ सर, इकतीस मार्च का वैल्यू आ गया। इट मीन्स मैं कह रहा हूँ कि टोटल कितना पैसा लगाया था पचास हजार, लास्ट में कितना हो गया फोर नाइन फाइव टू फोर, और डिविडेंड कितना मिला नौ सौ पचास। तो क्या होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकाल सकते हैं? यस। तो ये जो निकला दिस, दिस नौ सौ पचास ये निकला, इसको बोलते हैं होल्डिंग पीरियड रिटर्न।
अब यार उसने आपसे क्या मांगा है, उसने आपसे मांगा इफेक्टिव रिटर्न या इफेक्टिव यील्ड। तो अब बात को समझना ध्यान से, होल्डिंग पीरियड नहीं कितने दिन का है सर, दिसंबर से मार्च तक का गिन लेते हैं। दिसंबर पूरा मतलब दिसंबर का 31 और जनवरी का 31, फेब का 28 ले लेते हैं और मार्च का 31, टोटल 121 डेज हो रहा है। तो ये जो होल्डिंग पीरियड रिटर्न है ये 121 डेज का है, तो 365 डेज का कितना, दिस इज इफेक्टिव रिटर्न। ऐसे ही MUTUAL FUND बी और सी का भी हो जाएगा, ठीक है सर। डेज में कुछ गड़बड़ हो सकता है कि 120, अब वो यार आईसीआई कभी लेता कभी नहीं लेता, आप देख लेना कि हमको एक तारीख लेना है कि नहीं लेना, वैसे इंक्लूड। अच्छा क्वेश्चन है। और सिमिलर ये वाला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 18, और ये एमसीक्यूज में भी डाल रखा है इंस्टीट्यूट ने, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में भी ये क्वेश्चन डाला हुआ है। ठीक है, कैसा लिखा, Mister Y has invested in 3 MUTUAL FUND as per the following details. Amount of investment दे रखा है, NAV at the time of purchase दे रखा है। सर वैसे ही यूनिट्स निकाल लेंगे, नंबर ऑफ यूनिट्स बिल्कुल सही तीनों का। डिविडेंड रिसीव टोटल में दे रखा है, ये 50,000 नहीं ये 5,000 है शायद, है ना, देख लेना भाई, ठीक, ये 50,000 नहीं है, ये 5,000, 5,000, ठीक है। डिविडेंड रिसीव्ड दिया है और एनएवी दे रखा है 31 मार्च 2008 को, ठीक है। क्लोजिंग वैल्यू भी निकाल लेंगे हम इन्वेस्टमेंट की। खास बात है यहाँ इफेक्टिव यील्ड दे रखा है, इफेक्टिव यील्ड एक साल में 365 दिन लेना है। Mister Y has misplaced the documents of his investment, help him, help him in finding the date of his original investment after the, ठीक है, जो होगा देखेंगे, पहले मांगो तो क्या मांग रहा है, बोल रहे नंबर ऑफ यूनिट्स निकालिए, निकाल लेंगे, इन सबको डिवाइड कर देंगे तो नंबर ऑफ यूनिट्स निकल गया, ठीक है। अब बोल रहे टोटल एनएवी निकालो। सर टोटल एनएवी कैसे निकालेंगे? एक्चुअली वो कह रहा है कि जो नंबर ऑफ यूनिट्स है ना उसको मल्टीप्लाई कर दो इनसे, ये किया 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 और इन सब का टोटल करो, this is investment value last का, इसको बोल रहा है टोटल एनएवी, ठीक है सर। सर मतलब यार अगर तीन स्कीम में पैसा लगाया तो 2 और 4 6 और 2 8 लाख रुपया आपने लगाया था, यस, और वैल्यू हो गई ये, ये एक प्रकार का लॉस है, लेकिन बीच में डिविडेंड मिला है 6000 और 5000। यील्ड भी पूछ रहा है, टोटल निकाल ले, टोटल यील्ड मतलब तीनों स्कीम का मिलाकर, तो लग इतना ये हो गया 11,000 रुपये डिविडेंड के रूप में मिला, 8 lakh into hundred one point two six.
1.26 percentage. This is holding period return है ये, वैसे देखा जाए तो पूरे स्कीम का, या आप इसको टोटल यील्ड भी बोल सकते हो। सबसे इंपॉर्टेंट है लास्ट वाला point, number of days of investment held, ये वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है। अब सुनो मेरी बात को, सबसे पहला काम ये है कि आप MUTUAL FUND X का क्या होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकाल सकते हो? निकल सकता है सर, कितने डेज का वो नहीं मालूम, पर होल्डिंग पीरियड रिटर्न तो निकल सकता है। आ, सर बीस हजार, मतलब इतना यूनिट्स था शुरू में, मतलब 2 लाख रुपए शुरू में लगाया सर, और लास्ट में आया ये, और 6000 रुपये होल्डिंग पीरियड रिटर्न तो निकल गया सर। ठीक है, ये होल्डिंग पीरियड निकल, रिटर्न निकला कितना, 2.5145 परसेंट। अब सवाल ये है क्या हमें एनुअलाइज रिटर्न दिया है 9.66%, तो 9.66 ये होल्डिंग पीरियड इसको हम ईयर में कन्वर्ट करते हैं, यहाँ कितने दिनों के लिए होल्ड कर किया है वो नहीं मालूम, तो वो निकल जाएगा कि नंबर ऑफ डेज कितना होल्ड किया है। यस, उसको एक्स ले लिया तो कितना आ गया 95 डेज। ठीक है, अच्छा ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट अच्छा है, अच्छे से देख लेना इसको। ओके सर, अब यार इसका मतलब है 95 डेज के लिए होल्ड किया था। अब सवाल है कि ये जो कैलकुलेशन हो रहा है ये हो रहा है थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार आठ अठारह को, सिर्फ 95 डेज पहले का गिन लो आप, मतलब मार्च का 31, फेब का 28 और जनवरी का 31, 90 डेज, जनवरी, मार्च, फेब, जनवरी, 90 तो ये हो गया, और दि-, दिसंबर का 5 दिन कम करो तो मतलब 26 दिसंबर के आसपास आएगा, 26 दिन बैक कैलकुलेशन से निकलेगा। तो भाई साहब ये वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है, ये वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी मेरे ख्याल से आप बी स्कीम वाई और जेड का एक ही समझ लो, अब क्या करना है इसका, चाहो तो कैलकुलेटर से कर लेना पर जरूरत नहीं है, ठीक है। चले आगे, चलो जी एक क्वेश्चन देखते हैं, अच्छा क्वेश्चन है एक्चुअली और नया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 20 आपको दिखाई दे रहा है, एक सेकेंड भाई, क्वेश्चन नंबर 20 अच्छा क्वेश्चन है, पढ़ोगे, और ये आया हुआ है एग्जाम में 2022 में, तो ये क्वेश्चन पक्का पक्का देखना जरूरी है हमारे लिए। एक बार देखें, यस, MUTUAL FUND A है, बी है, सी है, अमाउंट ऑफ इन्वेस्टमेंट दिया हुआ है, एनएवी जब इन्वेस्टमेंट किया था तब का एनएवी दिया हुआ है, डिविडेंड यील्ड दिया हुआ है 3%, डिविडेंड का अमाउंट निकाल लेंगे, डिविडेंड यील्ड दिया है तो। इसके अलावा एनएवी क्लोजिंग एनएवी दिया है और एनुअलाइज यील्ड दिया हुआ है 9.733%, ठीक है।
अभी क्या करना है, अब बोल रहा है 1 ईयर इज इक्वल टू 365 दिन, ठीक है। Mister D limited, D was misplace the document और you are required to help करना है कि आपको नंबर ऑफ यूनिट्स निकालना। नंबर ऑफ यूनिट्स निकालोगे दिस डिवाइडेड बाय 10 करके या दिस डिवाइडेड बाय ये करके नंबर ऑफ यूनिट्स निकल जाएगा। Value of his investment on thirty first March 2012 को वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट भी निकल जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। होल्डिंग पीरियड रिटर्न भी निकल जाएगा और डेट ऑफ ओरिजिनल इन्वेस्टमेंट ये भी निकल जाएगा, ऑलरेडी निकाला हुआ है। पिछले जैसा क्वेश्चन जैसा है वो मैं नहीं करवा रहा हूँ। और टोटल रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट ये भी निकल जाएगा। लेकिन जो मुद्दे की बात है वो है पॉइंट नंबर 6 और पॉइंट नंबर 7, वो मुझे करवाना है। ठीक है, देखिए, हाँ बोलो ना यार। हाँ अब यार पास्ट परफॉर्मेंस इसका एनुअलाइज यील्ड है 9.733%, अच्छा कमा रहा है। MUTUAL FUND बी तो बर्बादी है, बर्बादी, क्योंकि MUTUAL FUND बी जो कमा रहा है वो minus eleven point one eight five percent कमा रहा है। और सर MUTUAL FUND सी ये जबरदस्त कमा रहा है भाई साहब, ये तो 15% कमा रहा है, 15%, 15%। अगर कोई मुझे बोले कि कहीं से आपको पैसा निकाल देना है और कहीं इन्वेस्टमेंट करना, तो सीधी सी बात है मुझे MUTUAL FUND सी में पैसा लगा देना चाहिए, MUTUAL FUND ए भी बेच देना चाहिए, MUTUAL FUND बी तो वैसे भी बेचना चाहिए क्योंकि माइनस में रिटर्न है, सीधा सी में लगाना चाहिए। तो वही उसने पूछा था, assuming past performance of all three scheme will continue for next 1 year, तो बताइए इन्वेस्टर को क्या करना चाहिए और उससे एक्सपेक्टेड रिटर्न क्या आएगा। तो इन्वेस्टर को ए, MUTUAL FUND ए और बी को बेच देना चाहिए, सी में पैसा लगाना चाहिए और 15% का रिटर्न मिलेगा। यहाँ तक ठीक है। ये वाला लास्ट वाला पॉइंट में फंसाया है एक्चुअल में। Will your answer as above point number 6, जो पॉइंट नंबर 6 में आप क्या बोल रहे थे कि आपको ए और बी को बेच देना चाहिए, सी में पैसा लगाना चाहिए, तो बोले क्या ये वाकई, अ, सही है या फिर आप चेंज करोगे? अगर, अगर आप सी में पैसा लगाते तो भाई आपको ए और बी से हटाना पड़ेगा, तो एग्जिट लोन लगेगा 5%, लगा लो, बेचोगे तो 5% का खर्चा है। अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो एक साल के अंदर अंदर, अभी एक साल बाकी है, अगर आप एक साल के अंदर अंदर इन्वेस्टमेंट कर देते हो, रिडीम्ड कर देते हो, तो आपको 5% का लगेगा एग्जिट लोड। आप बताइए कि कौन सा एक्शन हमें लेना चाहिए। अब ध्यान से समझना, ये वाला क्वेश्चन है, इसको थोड़ा बड़ा कर दूं क्या? हाँ सर।
अब यार MUTUAL FUND B की अगर मैं बात करूँ, बी, यस सर, अब देखना ध्यान से सर, टोटल मिलाकर 124 दिन हो चुके हैं, 124 दिन उसका होल्डिंग पीरियड निकल जाएगा, 124 डे हो चुके हैं। तो सर बचा कितना है, MUTUAL FUND B की बात कर रहा हूँ, बी का तो माइनस में रिटर्न है सर, बचा है अभी 241 डेज। अगर मैं MUTUAL FUND B में जिसमें माइनस में रिटर्न आ रहा था 11.185% उसको बेचकर मैं 17.29 कमाता हूँ, तो बताओ एक्स्ट्रा कितना कमा रहा हूँ। एक तो माइनस में है, माइनस से जीरो और जीरो से प्लस हो रहा है, तो प्लस करना 17.29 प्लस 11.185, तो टोटल हम सर 28.475 कमा रहा है, वो आप देख लोगे 28.475। पर एक्स्ट्रा लग भी तो रहा है, यस, कितना परसेंट लग रहा है, 5%। यहाँ आप देख लोगे, हो सकता है कैलकुलेशन इन दोनों के बीच का मुझे डिफरेंस निकालना, नहीं इन दोनों के बीच का नहीं भाई, ये 17 थोड़ी नहीं यार, गड़बड़ हो गया, 15% है ना, हाँ मैं 15% कमा रहा हूँ, 15% दिख रहा है, 15%। अगर मैं बी को बेच देता हूँ, सी में पैसा लगाता हूँ तो 15% कमाऊँगा, तो एक्स्ट्रा कितना, माइनस भी हट जाएगा, minus eleven point one eight five plus fifteen, sir twenty six point one eight five percent कमाओगे, ये तो साल भर में कमाएँगे। मैं कहता हूँ यार 241 दिन में कितना कमाएँगे, 17.29% कमाएँगे। एक्स्ट्रा मिल रहा है 17.29, जबकि एक्स्ट्रा खर्चा कितना लग रहा है, 5%। शिफ्ट करो, अभी शिफ्ट करो यार, 5% खर्च होता है तो हो जाए, पर हम तो 17.29% कमा रहा है। और अगर ए की बात करो तो ए में क्या है, ए में अभी कितना कमा रहा है सर, 9.733, और सी में जाते तो सर 15%, तो डिफरेंस, डिफरेंस 5.276267%। कितने दिन सर, 65 दिन अभी बाकी है, तो उसके हिसाब से एक्स्ट्रा कितना कमाओगे, 0.9380%, जबकि यार हमको एक्स्ट्रा चार्ज कितना लग रहा है, 5%। तो प्लीज़ अभी रिडीम्ड मत कीजिए, आप 365 दिन तक थोड़ा रुक जाइए, और एक जैसी साल खत्म हो जाएगा आप 65 दिन और रुक जाइए, 300 दिन हो गया ना, और 65 दिन रुक जाइए, जैसी साल खत्म होगा फिर एग्जिट लोड नहीं लगेगा, तो आप शिफ्ट कर लीजिएगा। इंस्टीट्यूट ने कुछ ये सब कैलकुलेशन नहीं दिखा रखा, ये तो मैंने दिखा रखा, आईसीएआई ने सीधा सीधा आंसर लिखा है, सीधा सीधा पढ़ोगे तो अच्छा है। सर आपने 6 मिनट इसमें बर्बाद कर दिया, क्वेश्चन अच्छा था। MUTUAL FUND अगर 5% चार्ज करता है तो यूनिट जो बी है उसको अभी रिडीम्ड करना चाहिए, और जो ए है, ए की यूनिट से उसको 65 डेज बाद रिडीम्ड करना चाहिए। मजाक है।
ठीक है सर, ये वाला क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट है, आपके एमटीपी में डला हुआ है। पढ़ते हैं सर। लिखा है Sun Moon mutual fund sponsored open ended equity oriented, ठीक है, कहानी है भाई। तीन टाइप के प्लान है, डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट प्लान है, बोनस प्लान है और ग्रोथ प्लान है। लिखा है at the time of initial offer, कितना सर इनिशियल ऑफर जब किया था तो एक लाख रुपए इन्वेस्टमेंट कर रहे थे। नाम कौन-कौन से प्लान में, एबीसी में पढ़ रहा हूँ, ठीक है। एक लाख रुपए इन्वेस्टमेंट कर रहे थे और सर यूनिट कितने का है, तो यहाँ इनिशियल पब्लिक ऑफर लिखा और कुछ लिखा नहीं है, तो मैं मान के चल रहा हूँ कि फेस वैल्यू है, और फेस वैल्यू कितना है दस। इट मीन्स कितना यूनिट्स खरीद रहा है सर, दस हज़ार यूनिट्स खरीदी जा रही है, दस हज़ार यूनिट, ठीक है। अब इसमें कौन-कौन से प्लान है, एक तो है डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट प्लान है, दूसरा बोनस प्लान है और तीसरा ग्रोथ प्लान है। फेस वैल्यू दिया है दस, मैं बेकार में एज्यूम कर रहा था। तो वो पूछ रहा है इफेक्टिव यील्ड थर्टी फर्स्ट जुलाई को सारी की सारी यूनिट्स रिडीम्ड हो जाएगी, आप एनुअल रिटर्न निकाल सकते। हमें देखना हमने शुरू में कितना लगाया था और हमें ये देखना लास्ट में कितना मिलेगा। पहले डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट प्लान की बात करें कि तो डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट प्लान सबसे फर्स्ट कब लगाया था पैसे सर, एक अप्रैल को लगाया था, एक अप्रैल को पैसा लगाया था। कितना यूनिट्स खरीदा, दस हज़ार, दस हज़ार कैसे निकला वो आपको पता है। फिर ट्वेंटी परसेंट डिविडेंड मिला तो ट्वेंटी परसेंट कैसे निकालोगे सर, दस हज़ार इंटू फेस वैल्यू कितना है दस इंटू ट्वेंटी परसेंट सर बीस हज़ार रुपया डिविडेंड मिला। तो यार उसको हम री इन्वेस्टमेंट करेंगे ना, कितने पे, तीस रुपये सत्तर पैसे पे, तीस रुपये सत्तर पैसे पे हमने री इन्वेस्टमेंट किया तो इतना यूनिट से बढ़ गया, ये आ गया। अब अगली बार डिविडेंड कैसे आएगा, दस हज़ार छः सौ इक्यावन इंटू फेस वैल्यू हो गया दस into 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 seventy percent, तो ये डिविडेंड का अमाउंट आ जाएगा। और उस समय एनएवी का रेट क्या था चल रहा था भाई साहब सर fifty eight point four two, तो fifty eight point four two से डिवाइड करोगे तो नंबर ऑफ यूनिट्स आ जाएगा। इस तरह से हम हर बार काम करते रहे और टोटल यूनिट्स आ गए चौदह हज़ार नौ सौ छः, कब तक की, चौबीस मार्च दो हज़ार नौ तक। और सारी यूनिट्स कब बेची जा रही है, थर्टी फर्स्ट जुलाई दो हज़ार नौ को रिडीम्ड कर रहा है। अल्टीमेटली हमें क्या करना है, अल्टीमेटली हमें देखना भैया पैसा कितना मिलेगा, सब काट कुट के। तो सर इतना यूनिट्स बेचेंगे, किस रेट पर बेचेंगे, थर्टी फर्स्ट जुलाई का रेट है fifty three point seven five पर बेचेंगे, लेकिन सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स है नहीं, शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन नहीं, सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स है पॉइंट टू परसेंट। तो चलो एक काम करते हैं, पहले बेच के देखते हैं। चौदह हज़ार नौ सौ छः यूनिट से बेचा 53.75 के हिसाब से तो इतना रुपया मिला, एसटीटी कट गया 1602, तो नेट में हमको इतना रुपया मिला। अब यार शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है और शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन में कौन फंसेगा सर? जो एक साल के अंदर अंदर खरीद कर बेच रहा है, मतलब यही फंसेगा। मतलब कितना यूनिट्स सर? 1114.43 यूनिट्स। इतनी जो यूनिट्स है वो, वो आप बेच रहे हो, ठीक है। तो 1114.43 यूनिट्स कितने में बेच रहे हैं? 53.75। हालांकि ये एक्सपेंसेस ट्रीट नहीं करते हैं, आप माइनस नहीं भी करोगे तो बहुत अच्छा है। तो सर 53.75 माइनस 2% इतने में बेचा और ख़रीदा था 48.10 में, तो सर ये आ गया मेरा शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन, और इस शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन पे लगेगा tax, short term capital gain tax, तो नेट में हम मुझे इतना पैसा मिलेगा। पैसा लगाया कितना था, 1 लाख मिल रहा है इतना, तो ये निकल गया होल्डिंग पीरियड रिटर्न, इसको बोलते हैं होल्डिंग पीरियड रिटर्न। और एनुअल रिटर्न कैसे निकाला मैंने कि यार ये जो है ये 124 महीने का, तो 12 महीने का कितना, और ये आ गया 67.64%। हालांकि जो MTP डला हुआ है, जो MTP डला, डला हुआ है ना, तो MTP में क्वेश्चन ने एनुअल रिटर्न, एनुअल रिटर्न तो ठीक है, इफेक्टिव यील्ड बोलता तो इफेक्टिव यील्ड ऐसे नहीं निकाल रहा है, वो ऐसे निकाल रहा है। हालांकि वो ट्रायल एंड एरर मेथड से निकाल रहा है। मैं सिंपल सी बात करूंगा, 1 लाख रुपये आज लगा रहे हो किस रेट से, 12 डिवाइडेड बाय 124 पावर में आ जाएगा ही, तो टोटल मिलाकर हमको मिल रहा है 798969। बस इसको सॉल्व कर लेना, सिंपल है। सर एनुअल रिटर्न ऐसे निकालते तो ऐसे निकालो, हालांकि मैंने इसका MTP का सॉल्यूशन बता रखा, ठीक है, ओके। तो दूसरा कौन सा है, bonus plan. Bonus five is to four है, वन इस टू थ्री है, वन इस टू फोर है, तो ठीक है बोनस प्लान में चलते हैं। नंबर ऑफ यूनिट 10,000 थी, 5 के बदले में 4, नहीं 4 के बदले में 5, तो 12,500 बोनस यूनिट्स मिली, तो टोटल हो गया 22,500। फिर 7,500 बोनस यूनिट्स मिला तो हो गया 30,000, और फिर 7,000 तो 37,500 बोनस यूनिट्स मिला। ये टोटल मिल यूनिट्स को आपने बेच दिया 22.98 के हिसाब से, 22.98 आपको ये दिखाई दे रहा होगा, ठीक है सर। 22.98 के हिसाब से बेच दिया, एसटीटी कटने के बाद नेट हमको इतना मिला। अब बोनस यूनिट्स पर कैपिटल गेन टैक्स, तो सर 22.98 का बेचा, ये वाला बोनस यूनिट्स होगा, 7,500 की बात हो रही है। सर खरीदा कितने का, वैसे तो खरीदा जीरो का था सर, पर क्या कर ले मजबूरी है। यहाँ उन्होंने ना उस दिन का एनएवी ले रखा है, उस दिन का एनएवी कितना 19.95 ले रखा है।
ठीक है सर, उस पर दस परसेंट टैक्स काटने के बाद इतना मिला और इसके हिसाब से फिर होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकाल लिया गया और एनुअल, एनुअल रिटर्न निकाल लिया, हो जाएगा। और ग्रोथ प्लान में कुछ है ही नहीं है, दस हज़ार यूनिट एटी टू पॉइंट सेवन और एस टी टी कटा, और ग्रोथ प्लान मतलब बीच में कुछ भी नहीं है। ओके, तो सीधा सीधा ये निकाला और फिर ये सिंपल है, इसमें कुछ है नहीं। जो मुश्किल है वो है डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट प्लान। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, अच्छा क्वेश्चन है। During the year 2017, an investor invested a mutual fund. Capital gain and dividend है तीन रुपये पर यूनिट। ठीक है भाई, तीन रुपये per unit capital gain and dividend, और ये री इन्वेस्टमेंट होता है which were reinvested year end NAV, और कितने पे री इन्वेस्टमेंट हो रहा है twenty three point seven five के हिसाब से। The investor है टोटल यूनिट्स, टोटल यूनिट्स है छब्बीस हजार सात सौ पचास at the end of year. बेटे बात समझना, इसमें बोनस यूनिट्स भी इंक्लूड है, वो मिलाकर लास्ट में का यूनिट्स बता रहा ना, इसका मतलब इसमें बोनस यूनिट्स भी इंक्लूड है। ठीक है, एनएवी एप्रिशिएटेड होगा बोले अठारह पॉइंट सेवन फाइव परसेंट से एप्रिशिएट हो चुका है, मतलब सर ओपनिंग या बिगिनिंग एनएवी निकल सकता है। यस, ये जो आया है ना twenty three point seven five, ये एप्रिशिएट होकर आया है। आगे लिखा during the year entry load है point zero five at the time and the investment was made, the investor loss is record and want to find out the amount of investment निकालना है। सर सबसे पहले क्लोजिंग एनएवी मालूम है जो कि है एक सौ अठारह पॉइंट सेवन फाइव परसेंट। Sir ये कहाँ से आया? ये यहाँ से आया। ये जो है ये बढ़ के आया ना एटीन पॉइंट सेवन फाइव, तो ओपनिंग एनएवी आ गया बीस रुपये। ठीक है, अब समझना, मैं इस इक्वेशन के चक्कर में पढ़ना नहीं चाहता, मैं आपको सिंपल सी बात बता रहा हूँ। ये यूनिट्स जो दिखाई दे रहा है, कौन सा? ये वाला, ये जो यूनिट्स दिखाई दे रहा है छब्बीस हजार सात सौ पचास, क्या इसमें डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट करने के बाद का यूनिट्स है? हाँ सर, ये क्लोजिंग है। It means opening NAV बिना, ओ, यहाँ एनएवी कितना था सर? Twenty three point seven five. अब देखो मैं कैसे कर रहा हूँ, मैं बोनस से या डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट से पहले का यूनिट्स देखो कैसे निकाल रहा हूँ, रटवा रहा हूँ, या एक्स वैक्स के चक्कर में नहीं पड़ रहा हूँ। हालांकि ये इक्वेशन बनाया गया है, मैं इक्वेशन के चक्कर में अभी नहीं हूँ। मैं यहाँ देखो ध्यान से, छब्बीस हजार सात सौ पचास, क्या इसमें इंक्लूड है डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट? यस सर। तो मैंने जो twenty three point seven five था ये एनएवी लिखा और प्लस क्योंकि इसमें इंक्लूड है तो इसमें थ्री कर दिया। मैं एक रेशो बना रहा हूं भाई, रेशो दिख रहा है ना, इसमें डिविडेंड इंक्लूड है, इसमें डिविडेंड इंक्लूड नहीं है। तो ये जो यूनिट्स निकलेगी ये विदाउट डिविडेंड, मतलब डिविडेंड रीइन्वेस्टमेंट से पहले का यूनिट्स निकलेगा। बात समझ में आ रही है? क्योंकि इसमें डिविडेंड जुड़ा हुआ है तो इस एनएवी मैंने डिविडेंड जोड़ दिया और एक रेशियो बना लिया, दैट्स इट। और कुछ याद मत रखो, हालांकि एक इक्वेशन से डिराइव हुआ है रेशियो, पर इक्वेशन से। तो बताओ डिविडेंड से पहले का यूनिट्स कितना था सर? 23,750। और आपने इन्वेस्टमेंट किया है 20 रुपये, तो ये लगा आपका, और पॉइंट जीरो फाइव किस चीज़ का लगा है सर? एंट्री लोड लगा है। तो टोटल मिलाकर आपका इन्वेस्टमेंट इतना हुआ। और बताओ एंट्री लोड कितना है, तो इससे मैंने पॉइंट जीरो फाइव का मल्टीप्लाई किया तो ये एंट्री लोड भी निकल गया। ठीक है, ये क्वेश्चन इतना बारीकी से, ये वाला पहली बात समझ लो, ये वाला फॉर्मूला जो बता रहा हूँ ना ये इंपॉर्टेंट है बस। क्वेश्चन नंबर 28, अच्छा क्वेश्चन है, अभी जो किया भाई काम आएगा। तो लिखा Messrs Corpus and AMC on 1 April 2015 floated to, एक तो है डिविडेंड प्लान और एक तो है bonus plan, dividend bonus. Mister X ने बता रखा है इन्फॉर्मेशन, और यहाँ डिविडेंड का परसेंटेज दिया, यहाँ बोनस का दे रखा, और ये वाला नहीं मालूम हमको। ठीक है सर, इन्वेस्टमेंट कितना हुआ था? अगर मैं इसकी बात करूं डिविडेंड की 9,20,000 इन्वेस्टमेंट हुआ था, बोनस की बात करूं तो 10 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट हुआ था। एवरेज प्रॉफिट हुआ है 27,748 और यहाँ एवरेज यील्ड दे रखा है 6.40। एवरेज यील्ड का मतलब एनुअल रिटर्न। हमें क्या निकालना, हमें ये निकालना, हमें निकालना इश्यू प्राइस। अब एक बात बताओ, आपने पैसा कितना लगाया था? 9,20,000। हर साल कितना कमाया? 27,748 रुपये। कितने साल में कमाया? 2015 से 2020, 5 साल में कमाया। तो मैं आपसे कह रहा हूँ, अब ध्यान से समझना, ये वाला प्रॉफिट है, ठीक है, 5 साल में हर साल कमाया, तो टोटल 5 साल में इतना कमाया बोलो, और 9,20,000 लगाया था आपने, तो इट मीन्स ये बात हुई कि लास्ट में इन्वेस्टमेंट वैल्यू हो गई है ये। बात समझ में आ रही है ना मैं क्या कहना चाहता हूँ? ऐसा। और उस समय एनएवी कितना था? 49, तो उस समय का यूनिट्स निकल गया 21,607। बस यही तो चाहिए था। इट मीन्स जो निकला वो एनएवी यहां का निकल गया सर 21,607। ओके, अब डिविडेंड 15% है तो आपको देखना पड़ेगा कि फेस वैल्यू कितना है। फेस वैल्यू कुछ नहीं दिया, 10 मान लेते हैं, एक रुपये पचास पैसे डिविडेंड, और यहाँ एनएवी कितना है 45, और इसमें, इसमें डिविडेंड जुड़ा हुआ है, ये तो बात सबसे लास्ट का है ना। तो सर डिविडेंड के बिना, मतलब ये डिविडेंड से मिलने का पहले का यूनिट्स कैसे निकालेंगे, ध्यान से देखना मैं कैसे निकाल रहा हूँ। सर 21,607 एक रेशो बना लेते हैं, रेशो 45, इसमें डिविडेंड नहीं है, और 45 प्लस 1.5।
ठीक है सर, वही किया, बस टेबल में किया। तो डिविडेंड इक्कीस हज़ार छः सौ सात, पंद्रह परसेंट डिविडेंड मतलब एक रुपया पचास पैसे, और एनएवी कितना था फोर्टी फाइव, तो एक रेशियो बना लिया। हालांकि यहाँ मैंने एडिशनल यूनिट्स निकाला, आप सीधा बोनस यूनिट्स भी निकाल, सीधा पहले का डिविडेंड भी, पहले का प्री डिविडेंड यूनिट्स भी निकाल सकते थे। इक्कीस हज़ार छः सौ सात ये बोनस और ये दोनों मिलाकर तो सिक्स नाइन्टी सेवन। अब इसमें से सिक्स नाइन्टी सेवन आया तो बीस हज़ार नौ सौ दस, और बीस हज़ार नौ सौ दस मैंने यहाँ लिख दिया। फिर से दस परसेंट डिविडेंड मतलब एक रुपये, और उस समय जब डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट हुआ था तो कितना था, पचास पैसा, सॉरी पचास रुपये था एनएवी, तो वन डिवाइडेड बाई फिफ्टी वन कर लिया। क्यों कर रहा हूँ आपको पता है सर। बीस हज़ार पाँच सौ आ गया, यहाँ बीस हज़ार पाँच सौ लिखा तो यहाँ बीस हज़ार यूनिट्स आ गए। उस समय इन्वेस्टमेंट कितना था, नौ लाख डिवाइडेड बाई बीस हज़ार, तो फोर्टी सिक्स आ गया इश्यू प्राइस। क्वेश्चन बहुत अच्छा है। ओके सर, और सर बोनस six point four zero percent average yield है, तो उसको पर एनम में कन्वर्ट कर देते हैं, जैसे अभी एवरेज प्रॉफिट निकाल लेते हैं। तो सर होल्डिंग पीरियड रिटर्न आ गया थर्टी टू परसेंट, ये हमको मालूम है। ओपनिंग वैल्यू दस लाख है, इन्वेस्टमेंट वैल्यू तो एक्स का निकल गया ये, और it means ये इन्वेस्टमेंट वैल्यू लास्ट का आ गया तीस हज़ार यूनिट्स, यहाँ आ गए सर तीस हज़ार यूनिट्स, ये बोनस है ना तीस हज़ार यूनिट्स, ये बोनस के बाद का है, तो बोनस के पहले का बोनस के पहले का निकल जाएगा आराम से। तीस हज़ार इंक्लूडिंग बोनस है, तो इसको वन बाई सिक्स किया तो ये बोनस यूनिट्स आ गए, वन बाई सिक्स मान लो ये इंक्लूडिंग है ना यार, इसलिए वन बाई सिक्स हो गया, तो सर पच्चीस हज़ार आ गया, पच्चीस हज़ार, और पच्चीस हज़ार इसमें इंक्लूडिंग है बोनस तो वन बाई फाइव आ गया बोनस, तो बीस हज़ार यूनिट्स आ गया, और इश्यू प्राइस आ गया पचास रुपये। ठीक है जी, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू भी अच्छा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में क्या खास बात है, अच्छा क्वेश्चन है देखिए। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू बोल रहा है मिस्टर एक्स ने एक जुलाई दो हज़ार सात को इनिशियल ऑफर के समय MUTUAL FUND में दस हज़ार यूनिट्स खरीदा था, उस समय फेस वैल्यू था एक रुपये। मेरे ख्याल से मैंने डायग्राम बनाया होगा, पक्का बनाया सर, ठीक है, ओके सर। तो भाई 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 मैंने दस हज़ार यूनिट्स खरीदा था एक सात को दस रुपये के हिसाब से, तो इन्वेस्टमेंट कितना किया था मैंने, एक लाख रुपये। इसके बाद उनका ये कहना thirty first March दो हज़ार आठ dividend paid by MUTUAL FUND दस परसेंट डिविडेंड पेड हुआ। कब, थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार आठ को। यहाँ दस परसेंट डिविडेंड मिला है, अगर एक लाख का दस परसेंट मतलब सर दस हज़ार रुपये डिविडेंड के रूप में मिला, ठीक है। आगे क्या लिखा है, और इसके अलावा ए, उस समय एनुअलाइज यील्ड, एनुअलाइज यील्ड थी one fifty three point three three percent, ये तो नाइन मंथ पीरियड है, पर एनुअलाइज यील्ड दिया है one fifty three point three three percentage, ठीक है।
इसके अलावा थर्टी फर्स्ट मार्च, ये थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार नौ को, नौ को ट्वेंटी परसेंट डिविडेंड मिला, ठीक है, यहाँ डिविडेंड है ट्वेंटी परसेंट। इसके अलावा बोले मिस्टर एक्स ने रिडीम्ड कर दिया ग्यारह हज़ार दो सौ छियानवे पॉइंट वन वन यूनिट्स, और ये कब रिडीम्ड किया भाई, उस समय एनुअलाइज यील्ड थी seventy three point five two percent और थर्टी फर्स्ट मार्च को ये ग्यारह हज़ार दो सौ उन्नीस यूनिट्स रिडीम्ड कर दिया, seventy three point five two percent annualise, annualise yield थी। अब यार क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन एनएवी मांग रहा है। एनएवी कहाँ कहाँ का मांग रहा है सर, यहाँ का एनएवी मांग रहा है, यहाँ का एनएवी मांग रहा है, यहाँ का। अब सुनो यार, क्या मुझे यहाँ की इन्वेस्टमेंट वैल्यू पता लग सकती है क्या? तो मैंने क्या किया, <clears throat> क्योंकि मुझे होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकाला, एनुअलाइज रिटर्न मालूम है, तो मैंने इसके हिसाब से होल्डिंग पीरियड निकाला, वो निकला one one five percent. Holding period return का फॉर्मूला जब मैंने यहाँ रखा, ओके, यह दिख रहा है, तो यहाँ एक्सक्लोजिंग वैल्यू निकल गई दो लाख पंद्रह हज़ार। तो सर यहाँ की वैल्यू आ गई दो लाख पंद्रह हज़ार। ध्यान से मेरी बात समझने की कोशिश करना, दो लाख पंद्रह हज़ार। इसमें सर डिविडेंड जो रीइन्वेस्टमेंट हुआ है वो भी जुड़ा हुआ है कि हाँ भाई हाँ। अब क्या करें, चाहो तो रेशियो बना लो, या तो सिंपल है यार, डिविडेंड का पैसा कितना है दस हजार, वो दस हजार रुपये इसमें से एक काम करो अलग कर दो। मैंने अलग कर दिया, मैं सिंपल तरीका बता रहा हूँ। दो लाख पंद्रह हजार में डिविडेंड वाला भी तो पोर्शन जुड़ा हुआ है, तो एक काम करो इसमें से दस हजार तो हटा ही दो, तो बचा कितना दो लाख पाँच हजार। ये हमारे एक लाख यूनिट्स का एनएवी है, तो वही यहाँ किया है। क्या किया है देखोगे ध्यान से, तो दो लाख पंद्रह हजार में से दस हजार हटा दिया तो दो लाख पाँच हजार दिया, तो एनएवी निकल गया बीस रुपये पचास पैसे। इक्वेशन बना के करवा सकता हूँ, ये इक्वेशन बना के उतना टाइम नहीं है, बस मैंने कहा कि इसमें से मैंने हटा दिया दस हजार, और जो दस हजार रुपये है उसका बीस रुपये पचास पैसे के हिसाब से मैंने और यूनिट्स खरीदा four eighty seven point eight zero five. तो यहाँ का एनएवी तो मुझको मिल ही गया, और यहाँ का एनएवी मुझे कितना मिल गया, वो मिल गया मुझे बीस रुपये पचास पैसे। ठीक है जी, ठीक है। और टोटल नंबर ऑफ यूनिट्स कितनी हो गई यहाँ सर, पहले से दस हज़ार तो थी यूनिट्स, दस हज़ार थी फोर एटी, तो टोटल मिलाकर हो गई one zero four eight seven point eight zero five units. Okay, अब ध्यान से समझना सर, यहाँ भी तो डिविडेंड मिला है, तो डिविडेंड का अमाउंट तो हमको मालूम है भाई, डिविडेंड के अमाउंट में तो हमको कोई शक नहीं है। दस हज़ार चार सौ आठ पॉइंट इतना यूनिट्स है, दस रुपये है फेस वैल्यू, ट्वेंटी परसेंट डिविडेंड, तो सर बीस हज़ार नौ सौ पचहत्तर रुपये हमको डिविडेंड का मिला यहाँ, बीस हज़ार नौ सौ पचहत्तर रुपये डिविडेंड का मिला। सवाल है कि मुझे यहाँ का एनएवी पता करना है, और एक बात है कि यहाँ यूनिट्स, नंबर ऑफ यूनिट्स कितना था सर? यहाँ नंबर ऑफ यूनिट्स था हमारा दस हजार चार सौ सत्तासी यूनिट्स, एग्री। और यहाँ हो गए ग्यारह हजार दो सौ छियानवे यूनिट्स। क्या हुआ होगा बीच में सर? डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट हुआ। आखिर आपकी नंबर ऑफ यूनिट्स बढ़ी ना, तो बढ़ी तो कहाँ से, कोई खरीदा थोड़ी ना है, ये जो डिविडेंड मिला है इसी का तो री इन्वेस्टमेंट हुआ होगा, तो वही किया है। ये, ये जो यूनिट्स बढ़ी ना ग्यारह हजार दो सौ छियानवे पॉइंट वन वन माइनस दस हजार चार सौ सत्तासी पॉइंट एट जीरो फाइव, तो अगर देखोगे इतना रुपए डिविडेंड, इतना यूनिट्स बढ़ा, तो एनएवी आ गया twenty five point nine five यहाँ का। क्वेश्चन अच्छा है। और यहाँ का सर लास्ट का देख रहे हैं तो वहाँ का हमको एनुअलाइज यील्ड दिया हुआ है, तो उससे मैं होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकाल रहा हूँ। थर्टी थ्री मंथ्स कहाँ से आ रहा है वो आपको पता है, यहाँ से यहाँ तक थर्टी थ्री मंथ्स है। तो होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकाला तो क्लोजिंग वैल्यू निकल जाएगी, और यहाँ का नंबर ऑफ यूनिट्स मालूम है तो यहाँ का एनएवी निकल जाएगा। ठीक है, ओके सर, अच्छा क्वेश्चन था। ओके, एक छोटा सा टॉपिक है इंडिफरेंस रिटर्न। अगर देखा जाए तो कुछ भी नहीं है, अगर मैं सीधी सी बात बोलूँ तो कुछ है नहीं है, पर पता नहीं सब कर रहे तो ये भी करेंगे। इंडिफरेंस रिटर्न में भाई कुछ खास बात नहीं है। एक पर्सन है राम, अगर वो सौ रुपये डायरेक्ट इक्विटी में लगाता है तो मान लो अठारह परसेंट की कमाई हो। अब यार MUTUAL FUND में लगाते ही दो परसेंट कट जाएगा, तो MUTUAL FUND में एक्चुअल में तो नाइन्टी एट ही लग रहा है यार, और नाइन्टी एट पे हमको अठारह तो कमाना ही कमाना है। अगर MUTUAL FUND से कितना ही परसेंटेज की कमाई कर रहा है तो नाइन्टी एट पे अठारह तो कमाना ही कमाना है, और साथ में रिकरिंग एक्सपेंसेस हर साल का तो वन परसेंट ये भी कमाना, दैट्स इट। तो MUTUAL FUND से कितना कमाई की इसके इंडिफरेंस हो जाए, पहली बात। यहाँ भी अठारह कमाते, यहाँ भी अठारह कमाते तो चल जाता, पर यहाँ अठारह जो है वो नाइन्टी एट पे कमाना पड़ेगा, और ये तो कमाना पड़ेगा, साथ में रिकरिंग एक्सपेंसेस का भी तो कमाना पड़ेगा। सिंपल है, फॉर्मूला लिखना, फॉर्मूले से कर लो, R, R two is equal to R V, ये वो मुझे आता नहीं, मैं सिंपल सी बात कर रहा हूँ, ठीक है। ओके सर, अठारह divided by ninety eight plus one. Question उठा रहे question number thirty three. Question number thirty three एक बार देख ले क्या है। यस सर, बोले मिस्टर एलेक्स, एलेक्स एक प्रैक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट है जो अभी पंद्रह परसेंट की कमाई कर रहा है, वो इक्विटी में डालता है। तो अब आपका मन कर रहा है कि क्यों ना MUTUAL FUND में पैसा लगाए, तो सिक्स परसेंट तो इसका इनिशियल कट जाएगा, मतलब यहाँ नाइन्टी फोर ही लगेगा, है ना, नाइन्टी फोर, और नाइन्टी फोर पे पंद्रह तो कमाना ही कमाना है, और दो परसेंट क्या लगेगा, रिकरिंग एक्सपेंस लगेगा। बस निकाल लो, आंसर आ जाएगा। तब इंटू हंड्रेड तो पंद्रह divided by ninety four into hundred plus two, seventeen point nine six percent कमाना ही पड़ेगा। पॉइंट जीरो टू कैसे आ गया, सोलह कहाँ से आ गया?
पंद्रह होना चाहिए, पता नहीं कहाँ से मैंने कॉपी की है, पंद्रह होना चाहिए। पंद्रह डिवाइडेड बाय नाइन्टी फोर जो भी आएगा इंटू हंड्रेड प्लस टू कर देंगे। पंद्रह divided by ninety four, seventeen point nine six, इसको ठीक कर लेना, मेरे हिसाब से तो seventeen point nine six percent आ रहा है, ठीक है। आगे बढ़ूँ, यस सर। लिखा है एलेक्स का अभी प्रोफे एलेक्स का अभी प्रोफेशनल इनकम है चालीस लाख, ठीक है भैया, सीए है तो चालीस लाख रुपया कमा रहा है, और इसके अलावा पचास लाख का पोर्टफोलियो है और उस पर खर्च करता है, अपना दस परसेंट टाइम बर्बाद कर देता है पोर्टफोलियो पे। और इस पचास लाख पे, क्योंकि खुद इक्विटी में मेंटेन कर रहा ना, तो इस पचास लाख पे भाई साहब कमा कितना रहे हो आप? सर इस पचास लाख पे हम पंद्रह परसेंट कमा रहे हैं, ठीक है। अभी कितना कमा रहे हो? प्रोफेशनल इनकम से चालीस लाख कमा रहे हो और पचास लाख पे दस परसेंट, पचास लाख पे पंद्रह परसेंट, सेवन पॉइंट फाइव लाख, तो अभी टोटल कमा रहे हैं हम forty seven point five zero lakh. आप अपना काम करो ना यार, आप सीए हो तो आप अपना काम करो, तो उसकी वजह से आप चालीस तो कमा रहे थे, दस परसेंट और कमाओगे तो चौवालीस लाख तो ये कमाओगे। और आप MUTUAL FUND में डालो, वो लोग मैनेज करेंगे। उस पचास लाख का जो portfolio MUTUAL FUND को दे दो, वो थर्टीन परसेंट कमा कर देगा, तो उस हिसाब से आपकी प्रोफेशनल इनकम बढ़ जाएगी। तो ज़्यादा अच्छा है कि आप अपने प्रोफेशनल इनकम पर ध्यान दें, ठीक है। Part number three, hedge fund. Hedge fund में कुछ होता नहीं है, बड़े-बड़े सीए साहब होते हैं, यस सर सीए साहब होते हैं, और उनके पास पब्लिक जाती है, पब्लिक मतलब लिमिटेड लोग, और उनसे उनको कहा जाता है सीए लोगों को कि हमारा फंड मैनेज करोगे क्या, तो सीए लोग कहेगा यार फीस तो आपको देना पड़ेगा, जितना भी आपका फंड है उस पर आपको बेसिक फीस तो लगेगा ही लगेगा, साथ में अगर इंसेंटिव भी देना पड़ेगा। और इंसेंटिव कैसा रहेगा, अगर आपका पिछले दिनों में जो भी हाईएस्ट प्राइस रहा होगा फंड का, पोर्टफोलियो का, अगर उससे मैं एक सर्टन लेवल तक बढ़ा दूं, उससे भी बढ़ा दूं, जो हाईएस्ट प्राइस है उससे भी अगर मैं बढ़ा देता हूं तो इस पे जितना बढ़ाया उस पे मुझे इंसेंटिव भी मिलना चाहिए। दिस इज हाईएस्ट। और फीस कैलकुलेशन के लिए भर आता है, तो यही वाला क्वेश्चन है। लिखा A N P hedge fund है और कितना रुपया लगा है सर, बीस करोड़ रुपए का फंड है, और उस पे फंड मैनेजर कितना कमीशन चार्ज करेगा सर, फंड मैनेजर का, का चार्ज करेगा point one zero percent commission. तो बेसिक फीस है वो तो मिलना मिलना, इसके अलावा दो परसेंट मिलेगा इंसेंटिव फीस, और इंसेंटिव जो मिलेगा वो मिलेगा excess of the portfolio maximum value.
सिंस इंसेप्शन, और मैक्सिमम वैल्यू दे रखा है 21 करोड़। 21 करोड़ से अगर ऊपर चला जाता है पोर्टफोलियो का वैल्यू तो इंसेंटिव भी मिलेगा कितना, 2%। तो हम पूछ रहा है कि बताइए सीए साहब की फीस बताइए, अगर, अ, पोर्टफोलियो 29% से बढ़ता, 4.5% से बढ़ता या डाउन होता। भाई ये डाउन होगा तो भी 2 लाख रुपए बेसिक फीस तो मिलेगा, इंसेंटिव नहीं मिलेगा। 29% से बढ़ता है मतलब अभी 20 करोड़ है तो ये 20 करोड़ ये तो मिलेगा ही, बेसिक फीस सब में मिलेगा। सर 20 करोड़ का 1.29 बढ़ा, 20 इंटू 1.29, यस 25.80 हो गया सर। क्या ये 21 से बढ़ गया? यस, तो इनके डिफरेंस पर इंसेंटिव मिलेगा जो कि कितना मिलेगा, 2%। ऐसे ये देखोगे तो सर यहाँ भी 4.5% से बढ़ा, 20 प्लस 4.5% सर 20.90, पर ये तो 21 से नहीं बढ़ा ना, तो आपको इंसेंटिव नहीं मिलेगा। That's it. Okay sir. Part 4 performance evaluation of a mutual fund, कुछ नहीं है। अ, यार देखो MUTUAL FUND में प्रॉब्लम क्या है मालूम है? प्रॉब्लम ये है कि, अ, पहले शेयर में पैसा लगाते थे, आजकल हम MUTUAL FUND को पैसे दे रहे हैं। अब MUTUAL FUND का भी कौन सा पोर्टफोलियो मैनेजर या MUTUAL FUND manager अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है, कौन हमको ज़्यादा कमा कर दे रहा है, ये कैसे पता लगेगा? हमें किस फंड में पैसा लगाना चाहिए? बड़े सारे MUTUAL FUND है, तो उसके लिए बोले आप परफॉर्मेंस चेक कर लो, उसके हिसाब से आप पैसे लगा लेना। तो परफॉर्मेंस चेक करने के तीन तरीके, या तो शार्प रेशो पढ़ाया हूँ, या तो ट्रेनर रेशो, या तो जेंसन अल्फा। मैं ज़्यादा डिस्कशन नहीं करूँगा। आ, जैसे, आ, आरपी और देखो आरपी कितना परसेंट कमाया 15, और रिस्क फ्री पे कितना 7, तो सर एक्स्ट्रा कितना कमाया? सर एक्स्ट्रा कमाया 8%। कितने रिस्क के पीछे? शार्प बोलता है कि नीचे ले लेना स्टैंडर्ड डेविएशन, और ट्रेनर बोलता है कि नीचे ले लोगे आप बीटा, और रेशियो निकालोगे यार हाईएस्ट जो भी आएगा उसको हम करेंगे, और अल्फा तो अल्फा ही है, तो वही मैंने किया है। याद रखना नीचे शार्प रेशियो में स्टैंडर्ड डेविएशन आएगा, यहाँ आ जाएगा बीटा, और रैंक दे देंगे, रैंक के हिसाब से ये अच्छा है, और सिस्टमेटिक रिस्क के हिसाब से ये वाला ज़्यादा अच्छा है, और अल्फा तो हमको निकलना आता है, तो विशेष क्वेश्चन नहीं है, ठीक है, ठीक है। बस मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा था, एग्जाम में एक बार क्या हुआ था, जैसे ये ना, ये वाला ध्यान से देखो इसको, 16 माइनस सेवन डिवाइडेड बाय 1.5 ट्रेनर रेशो। अब यार 16 परसेंटेज है ना भाई, तो आईसीएआई ने लिखा 0.16 माइनस 0.07 डिवाइडेड बाय 1.15, तो ट्रेनर रेशो आ गया 0.0581।
5.81 और 0.0581 में सर फर्क क्या पड़ रहा है? अगर आप रैंक दोगे तो फिर तो दोनों के लिए एक साथ कंपैरिजन करना है तो इसको भी वैसे करोगे बेटे, समस्या वो नहीं है। अब क्वेश्चन ये आ गया, स्टैंडर्ड डेविएशन दे रखा है 6.5, ठीक है सर 6.5 ये दे रखा है, और सर बीटा दिया 1.5, ठीक है सर बीटा है ये है 1.55, और ट्रेनर रेशो दिया है 0.0581, ये जो है ट्रेनर रेशो। अब यार मुझे ये मालूम है, मुझे ये मालूम है, तो क्या आरपी माइनस आरएफ निकल सकता है? यस। अब देखो ध्यान से, ट्रेनर रेशो मालूम है क्या? यस, आरपी माइनस आरएफ, और ये मुझको मालूम है, तो इसकी मदद से ये निकला 0.0900 आरपी माइनस आरएफ। बस याद रखना, नीचे शार्प रेशो के लिए नीचे आपको स्टैंडर्ड डेविएशन, स्टैंडर्ड डेविएशन में आप 6.5 मत कर देना, मुझे ये करना पड़ेगा 0.065। सर पता कैसे लगेगा बेटे, ट्रेनर रेशो कभी इतना फ्रैक्शन में नहीं आता 0.05, ठीक है। ये क्वेश्चन देख लेना। Okay sir, time question number 38। बोले दो MUTUAL FUND है, डी MUTUAL FUND और के MUTUAL FUND, ठीक है, और each having close ended equity scheme. D MUTUAL FUND का जो एनएवी है वो है सत्तर रुपये इकहत्तर पैसे, जिसमें 99% इक्विटी है, और के MUTUAL FUND में का एनएवी है 62.50, जिसमें 96% इक्विटी, ठीक है भाई। पहले मैंने काम क्या किया, अलग-अलग कर लेता हूँ, क्यों कर रहा हूँ बाद में समझेंगे। एनएवी है, एनएवी दिया है, इक्विटी अलग कर दिया, इक्विटी पर यूनिट निकाल लिया और कैश निकाल लिया और बचा हुआ कैश है, ठीक है। आगे सर शार्प रेशो दिया हुआ है, ट्रेनर रेशो दिया है, स्टैंडर्ड डेविएशन दिया है, क्यों दिया भाई? No change in portfolio during the next month and annual average cost 3 रुपया पर यूनिट, हर साल का खर्चा है 3 रुपया पर यूनिट, ठीक है। <clears throat> अगर शेयर मार्केट 5% से कम हो जाता है एक महीने में, तो बताइए कि एनएवी क्या आएगा दोनों का। तो शेयर मार्केट गिरेगा, यस। शेयर मार्केट गिरेगा तो क्या एनएवी पे भी फर्क पड़ेगा? यस। तो कितना फर्क पड़ेगा? 5% से मार्केट गिरेगा तो एनएवी में फर्क पड़ेगा, कितना फर्क पड़ेगा सवाल है। उसके लिए हमको लगेगा बीटा।
और बीटा कैसे निकाले, तो भाई यहाँ देखो स्टैंडर्ड डेविएशन और शार्प रेशो दिया है, तो इसकी मदद से हम, हमने शार्प रेशो यहाँ लिखा और यहाँ स्टैंडर्ड डेविएशन, इसकी मदद से मैंने R P minus R F निकाल लिया और R P minus R F को यहाँ लिखा, ट्रेनर रेशो दिया है, तो इसकी मदद से बीटा निकल गया। ऐसे इसका भी बीटा निकल जाएगा, ठीक है। ओके, इसका मतलब अगर मार्केट पाँच परसेंट से गिरेगा तो ये पाँच इंटू वन पॉइंट फाइव, पाँच इंटू वन पॉइंट फाइव, साढ़े सात परसेंट से गिरेगा। तो ओपनिंग कैश हमको मालूम था। अब यहाँ खर्च देखो, खर्च भी है, कैश में भी तो फर्क पड़ गया, तीन रुपये है पर ये एनुअल है, तो सर तीन डिवाइडेड बाय बारह, बारह मैंने कहा point two five, point two five मैंने कम कर दिया होगा, माइनस कर दिया होगा, तो ये कैश निकल गया। ये इक्विटी था और साढ़े सात परसेंट से डाउन हो जाएगा तो sixty four point seven five आ गया और इसको इसके साथ ऐड कर दिया तो ये एन ए वी आ गया। वाह सर, क्वेश्चन नंबर फोर्टी में कुछ बात है कि क्वेश्चन नंबर फोर्टी में देखा जाए तो कोई बात नहीं। हमसे क्या मांगा है, शार्प रेशियो, और क्या मांगा है, ट्रेनर रेशियो, पर आरपी नहीं दिया है, आरएफ दे दिया है। तो सर आरपी कैसे निकालेंगे बेटे, तीन साल का दिया तो एवरेज करेंगे तो आरपी निकल जाएगा। और शार्प रेशियो के लिए स्टैंडर्ड डेविएशन चाहिए तो यार टेबल बनाना पड़ेगा, तो स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो भी निकल जाएगा। अब आरपी माइनस आरएफ और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो। और ट्रेनर के लिए नीचे चाहिए बीटा, तो कोवेरियंस दे रखा और कोवेरियंस दिया और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट ये दिया है, ये दिख रहा है। तो सर इसकी मदद से क्या मिल जाएगा, इसकी मदद से बीटा निकल जाएगा और फिर बीटा को पुट कर लेंगे। सिंपल क्वेश्चन था। ओके, ये वाला क्वेश्चन है, बहुत बड़ा है, बहुत ध्यान से करना हम लोग। हाँ, तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, और इस क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री एक्चुअली बहुत बड़ा क्वेश्चन है, तो चांसेस क्या लगता है कम है, पर ऐसा नहीं है कि आया नहीं है, कई बार आया हुआ है। तो भाई इंपॉर्टेंट है, एक बार हल्का से रिवाइज करते हैं, ऐसा तो है नहीं कि आपने देखा नहीं होगा क्वेश्चन। तो लिखा first April open ended scheme of mutual fund कितना दिया हुआ है सर, तीन सौ लाख यूनिट्स है विथ नेट एसेट एनएवी दिया हुआ और एनएवी कितना दिया है अठारह रुपये पचहत्तर पैसे। तीन सौ लाख यूनिट्स है और अठारह रुपये पचहत्तर पैसे, तो तीन सौ इंटू अठारह पॉइंट सेवन फाइव, तो total five six two five, five six two five का इन्वेस्टमेंट है। ठीक है, कब की बात है ये, फर्स्ट अप्रैल की। At the end of April, April end में छह लाख और यूनिट इश्यू किया, छह लाख यूनिट्स इश्यू किया। पहले से तीन सौ लाख यूनिट्स था, छह लाख और यूनिट इश्यू किया।
कितने में यूनिट्स इश्यू किया, तो उन्होंने लिखा है कि जो ओपनिंग एनएवी है प्लस 2% लोड। आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ, जब आप यहाँ यूनिट्स इश्यू कर रहे हो तो आप यहाँ की एनएवी पर इश्यू करोगे ना, आप यहाँ की एनएवी पे कैसे इश्यू कर सकते हो? बोले नहीं, हम ये वाला एनएवी प्लस लोड और यहाँ जो भी प्रॉफिट कमाया है ना वो भी हम सामने वाले से वसूल करेंगे। This is dividend adjustment. अब इसको मैं बहुत स्पीड से करवाऊंगा क्योंकि बस ये क्लिक करवाना था बस, और कुछ नहीं। अब सुना क्या बोला। इसके बाद उन्होंने यहाँ इनकम दे रखा है अप्रैल का, मई का, जून का, और आपसे मांगा है इनकम अवेलेबल फॉर डिस्ट्रीब्यूशन। तो ये अप्रैल का इनकम है, ये मई का इनकम है, ये जून का इनकम है, और एक स्टेटमेंट बना रहे हैं हम income available for distribution. Total कितना कमाया अप्रैल में, 22.95, कितना यूनिट्स 300, तो एक यूनिट पे आ गया 0.0765। जब आप 6 लाख यूनिट्स इश्यू करोगे ना तो सामने वाले से एनएवी का पैसा तो बुलवाओगे, साथ में, साथ में ये वाला जो प्रॉफिट है ना वो भी बुलवाओगे। सर क्यों? क्योंकि इस प्रॉफिट पे हक नहीं बनता इन लोगों का। जब 306 लोगों को जब मैं डिविडेंड बांटूंगा तो ये वाला प्रॉफिट इनको भी तो बढ़ जाएगा। मैंने कॉन्सेप्ट समझाया हूं, अच्छे से समझाया हूं। इसलिए जैसे पार्टनरशिप पढ़ा है ना यार, पार्टनर से ओल्ड न्यू पार्टनर जो आता है उससे गुडविल का पैसा बुलाया जाता है, और फिर जब बांटना होता तो सबको एक बराबर बांट देते हैं। ठीक है, मेरी बात समझ, वही सेम कॉन्सेप्ट है यहाँ, इसलिए इनसे प्रॉफिट के रूप में पैसा बुलवाया गया। तो अब हमने कहा यार अब हमारे पास प्रॉफिट 22.95 नहीं है, अब हमारे पास प्रॉफिट हो गया 23.409, और अब इस प्रॉफिट पे इस 306 लाख यूनिट्स वालों का अधिकार है, है ना यार। ठीक है, मई में कितना इनकम हुआ सर? 34.425, 34.425। तो और ये कितने लोगों में बटना है? 306, तो पर यूनिट हो गए सर 0.1125। तो टोटल मिलाकर अब ये वाला भी प्रॉफिट और ये वाला भी प्रॉफिट, टोटल प्रॉफिट हो गया ये, या टोटल इनकम हो गया, और 306 पे तो एक यूनिट पर इतना बटे। अब हो क्या रहा है मई में, बोले कुछ लोग यूनिट्स वापस लेना चाहते, रिडीम्ड करना चाहते, बोलते सर हमको हमारा पैसा दे दो। कितने लोग सर? 3 लाख। तो जो 3 लाख यूनिट्स पे जो पैसा देना है देंगे, लेकिन साथ में ये जो प्रॉफिट है इस पे भी उनका अधिकार है। जाते जाते ओल्ड पार्टनर जाएगा तो अपना गुडविल का भी पैसा ले जाएगा, तो ये वाला पैसा उनको चला जाएगा। ओके सर, तो लास्ट में 303 यूनिट्स बचा है और इतना प्रॉफिट अभी अवेलेबल है। जून में भी कमाया तो 303 पर इतना प्रॉफिट बचा, और जून में लिखा हुआ है कहीं कि 70% डिविडेंड दे दिया तो 70% डिविडेंड दे दिया, उसके बाद इनकम अभी इतना बचा हुआ है distribution for distribution, income available for distribution. Question बहुत अच्छा है, टाइम चाहिए यार ये सब समझाने के लिए, रिवीजन में ये होना पॉसिबल नहीं, ठीक है। तो इसके बाद क्या पूछा, इश्यू प्राइस। इश्यू प्राइस मतलब सामने वाले को यूनिट से बेच रहे हो तो साफ साफ लिखा ओपनिंग एनएवी ले लेना। तो ओपनिंग एनएवी कहाँ दिया हुआ है, यहीं कहीं दिया होगा ना ओपनिंग एनएवी। बोले ओपनिंग एनएवी ले लेना प्लस उसमें लोड जोड़ देना 2%, बेचेंगे तो और महंगे में, ठीक है, ये देखो। और साथ में उनसे किस किस चीज़ का पैसा बुलवाया जाएगा, ओ ये, ये और साथ में ये प्रॉफिट का भी पैसा बुलवाया जाएगा, तो इतना मिलेगा। This is issue price April end करने के लिए। ऐसी रिडेम्पशन प्राइस है तो ओपनिंग एनएवी माइनस क्या करोगे, लोट। हम सामने वाले को पैसे दे रहे हैं ना यार वापस, तो अठारह रुपये पचहत्तर पैसे में से काट कर देंगे, लेकिन उनके प्रॉफिट का पैसा तो उनको देना पड़ेगा, मतलब point one eight nine zero ये ऐड हो जाएगा। और सर इसके बाद क्या बचा, एनएवी निकालना, तो एनएवी में देखो ये था 5625 ओपनिंग, ठीक है सर 5625। इसके अलावा ये इनकम हुई 3 साल 3 मंथ की, साथ में पोर्टफोलियो का वैल्यू का एप्रिसिएशन भी हुआ, ये दिख रहा है आपको एप्रिसिएशन। और आपने यूनिट्स इश्यू किया उससे भी तो पैसा आएगा, 6 लाख यूनिट्स इश्यू किया 19.2015 के हिसाब से, और 3 लाख ये पैसा गया, और डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है, याद करो ये वाला, तो ये माइनस करने के बाद नेट एसेट्स इतना बचा divided by number of units, तो ये आ गया एनएवी। क्वेश्चन बहुत अच्छा है, ये क्वेश्चन बनाने का बनता पर टाइम है कहाँ हमारे पास, ठीक है। ये क्वेश्चन सिंपल है, एक बार देख लेते हैं। देखे, यस सर, 1 अप्रैल 2012 को एबीसी MUTUAL FUND ने इश्यू किया 20 लाख यूनिट्स 10 रुपए के हिसाब से, तो सर टोटल मिलाकर 200 लाख रुपया आया हमारे पास।
इनिशियल एक्सपेंसेस हो गए 12 लाख, खर्च कर दिए, और इसके अलावा 185 लाख आपने पोर्टफोलियो में लगा दिया। It means वो 1 अप्रैल की इंफॉर्मेशन दे रहा, मतलब हमको कैश निकालना पड़ेगा। तो सर बा-, 200 लाख आया था, 12 लाख रुपए का खर्च, 185 लगा दिया, तो 3 लाख रुपए कैश का बचा ओपनिंग में। बोले अप्रैल में भाई ऐसा किया कि हमने एक, अ, स-, जो 60 लाख का इंस्ट्रूमेंट था हमने 63 लाख का बेच दिया, तो ये हमारे पास कैश आ गया। उसमें से 56 लाख का परचेस किया दूसरी सिक्योरिटी, तो कैश चला गया। 8 लाख रुपए का जो एक्सपेंसेस था उसमें से 10% अभी देना बाकी है, मतलब साढ़े सात, सात लाख बीस हजार रुपए का एक्सपेंसेस पेड भी किया। इसके अलावा डिविडेंड की कमाई हुई 2 लाख की, ये 2 लाख की कमाई। और बोले 80% ऑफ रियलाइज अर्निंग हमने बांट दिया, तो अर्निंग रियलाइज कितना हुआ, एक तो 3 लाख रुपए ये आपकी कैपिटल गेन का इनकम था और 2 लाख रुपए डिविडेंड था, इसका 80% आपने बांट दिया, तो क्लोजिंग कैश बचा 0.80 और 0.80 मैंने यहाँ लिख दिया। साथ में पोर्टफोलियो का वैल्यू एनएवी मांग रहा है, पोर्टफोलियो वैल्यू एप्रिसिएशन हुआ कहाँ लिखा है, 198 हो गया, तो ये पोर्टफोलियो का वैल्यू 190। आउटस्टैंडिंग मैनेजमेंट एक्सपेंसेस 0.8, तो सर ये नेट एसेट आया, नंबर ऑफ यूनिट से डिवाइड किया तो ये एनएवी आ गया, ठीक। और एनुअल रिटर्न मांगा है तो capital gain per unit check करो, capital gain per unit sir 1.6 है, कहाँ से मिला सर ये 1.6 डिवाइडेड बाय कितना यूनिट्स है सर 20 लाख यूनिट्स है, तो कैपिटल गेन पर यूनिट और डिविडेंड पर यूनिट आपको दिखाई दे रहा है। तो चेंज इन एनएवी और ये डिवाइडेड बाय 10, तो 1% निकला 1 मंथ का, तो 12 महीने का 12%। अ, ये क्वेश्चन भी एक बार देख लेना। इसके अलावा फार्मा नेट सेलेक्टिविटी मॉडल में नहीं करवा रहा हूँ, रिवीजन में इतना ट्रैकिंग एरर का कोई क्वेश्चन आया नहीं तो क्यों करवाए, अगर आपके पास टाइम है तो आप देख सकते हैं, ठीक है जी, हो गया। अभी ऐसा है कि मेरे ख्याल से अगर हो गया होगा आपका, अगर आपको सोना है तो आप सो सकते हो। अ, 4 घंटे का टारगेट था, 4 घंटे हो गए हैं मुझे ऐसा लग रहा है। और अगर आपके पास टाइम है तो कल के लिए जो लेक्चर अपलोड किया है वो भी देख सकते हो। आप स्टार्ट कर दीजिए डेरिवेटिव, कम से कम डेरिवेटिव 2 घंटे का उसको ख़त्म कर लो, टाइम बच जाएगा रिवीजन के लिए। और thank you so much, bye bye, good night, कल मिलते हैं सुबह।